ओके तो गुद्वार्निंग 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 चले क्लास शुरू करते हैं बेटा क्लास शुरू करने से पहले आपको बता दू के भी हम क्लास 12 का केमेश्ट्री का आज हम चौथा चैप्टर शुरू करने वाले हैं चैप्टर का नाम है बेटा केमिकल कानेटिक्स यानिकि ना भी रसाइनिक बलकति कि इसके पहले ऐंगे पिछले आप्यक्टर क्विट्थ क्लास में और आज क्लास में आज बहुती क्लास में बहुत रसायन का यानुकी फिजिकल केमेश्ट्री का एक अगला चैप्टर हम पड़ने जा रहे हैं यह चैप्टर है इस चैप्टर के नाम है chemical kinetics और इस पूरे चैप्टर में आप kinetics के बारे में पढ़ेंगे कारेंटिक्स का मतला बता है इस speed के बारे में हम काफी समय से chemistry पढ़ते हैं class 9 से 10 से 11 से chemistry पढ़ते रहे हैं हम हमें साथ chemistry में किस बारे में बात करते हैं कि कोई भी अभी क्रिया कैसे होगा कोई भी reaction कैसे होगा उस reaction को चलाने के लिए क्या करना पड़ेगा कौन किसके साथ क्रिया करेगा कौन किसके साथ bond बनाएगा हम बस यह सब बारे में सोचते आ रहे थे पर आज तक हम लो मतलब अभी तक हम लोगोंने reaction के speed याने कि उसके दर के बारे में नहीं पढ़ा है। सिबम बात करते थे लिए reminds doesn hold the Krist gonna bougka कौन किसकी सत्झ करेगा कुस तरह करेगा क्रिया करते वक्त कीन बातों का ध्यान रखा जा पर हमने कभी भी इस बारे भी नहीं सोचा कि जब भी कोई reaction होता है अभिक्रिया होता है तो उसका दर कैसा होता होगा यानि कि वो slow reaction है कि fast reaction है तो इस पूरे chapter में हम यही सीखेंगे कि reaction का जो speed होता है उसका मतलब क्या है? reaction का speed क्या होता है? और हम कैसे तै करेंगे कि कौन सा reaction ज़्यादा fast होगा, कौन सा reaction slow होगा और reaction की speed को कौन कौन से कारक कंट्रोल करते हैं तो तयार हो जाएए इस पूरे chapter में हम reaction की speed के बारे में पढ़ेंगे, क्रिया के दर के बारे में पढ़ेंगे चलिए तो class शुरू करते ह सब मैंने कहा chapter का यहाँ पर नाम है बेटा chemical kinetics यहाँ पर chapter का नाम है chemical kinetics यानिकी यानिकी रसायनिक बलगत की जहाँ पर काइनेटिक्स का मतलब होता है जहाँ पर काइनेटिक्स का का मतलब होता है speed या फिर rate या फिर इसी को बोलते है बेटा दर इसी को बोलते है दर तो इस पूरे chapter में हम reaction की की speed के बारे में reaction के rate के बारे में या तक ना rate का मतलब speed होता है rate का मतलब speed होता है rate का मतलब दर होता है तो इस पूरे chapter में हम किसी भी क्रिया के दर के बारे में बात करेंगे यह देखेंगे कि कोई कोई भी reaction कब fast होगा, कोई भी reaction कब slow होगा और कौन कोई से कारक reaction की speed को याने की दर को प्रभावित करते हैं तो बेटा किसी भी reaction को देखने के बाद ये कैसे पता चलता है कि reaction fast हो रहा है कि reaction slow हो रहा है तो शुरुवात करेंगे reaction के speed के परिभाशा से, कोई आपसे बोलेगा चलो reaction के दर को परिभाशित करो, reaction के speed को परिभाशित करो कोई आप से पुछेगा reaction fast हो रहा है कि slow हो रहा है कैसे पता चलेगा उसकी परिभाशा क्या है इस speed की परिभाशा क्या है दर की परिभाशा क्या है तो अब यह बताओ सिर्फ speed की परिभाशा क्या होती है आप कहते हैं कि जब भी कोई वस्तू जब भी कोई वस्तू एक जगे स दूसरे जगे तक मूव करता है तो आप कहते हैं कोई भी वस्तु दिये गए समय में कितनी दूरी तय करेगा यह उसका वेग है यही कहते हैं कोई भी वस्तू दिये गए समय में कितनी दूरी तै करेगा ये उसका दर है और आप कहते हैं जितनी जादा दूरी तै की जाएगी हम कहेंगे घटना या प्रोसेस फास्ट रहा होगा और कोई भी चीज अगर दिये गए समय में कम दूरी तै करेगा तो आप कहेंगे प्रोसेस स्लो है तो कोई भी process slow है की fast है कैसे पता करते हैं बेटा तो कोई भी वस्तु दिये गए समय में कितनी दूरी तै करेगा यह उसका speed है अगर दूरी ज्यादा तै करेगा तो आप बोलेंगे process fast रहा होगा और अगर दूरी कम तै करेगा तो आप कहेंगे process slow रहा होगा लेकिन से देखिएगा मालो मेरे पास एक अभी करमक है एक मेरे पास एक reactant है और यह उत्पात बन रहा है प्रोड़क्ट बन रहा है प्रोड़क्ट बन रहा है प्रोड़क्ट बन रहा है एक एक रियक्टेंट है जो प्रोड़क्ट बन रहा है एक और रियक्टेंट है यह भी प्र लगाना है कि यह वाला रियक्षन फास्ट होगा कि यह वाला रियक्षन फास्ट होगा कैसे चेक करेंगे तो अभी सुना ध्यां से मान लो कि अभी रियक्षन शुरू नहीं हुआ है मान लो अभी रियक्षन शुरू नहीं हुआ है यानिकि समय का मान शुन्य है समय का मान शु है हन्ट्रेड मौल अब तो मुझे एक बाद बताओ अभी अन शूरू नहीं हुआ है तो सभाव सी बात बेटा उतॉच्पात बना नहीं होगा प्रड़ेट नहीं बना होगा अभी है शूरू होगा तो रिएशन शुरू होने से पहले एक मैंने कितना quantity लिया है 100 mole B का कितना quantity लिया है 100 mole लेकिन अब देखना क्या होता है अब मैं दोनों reaction को एक साथ शुरू करूँगा और दोनों reaction को चलाऊंगा कम से कम 5 मिनार तक मैं 5 मिनार तक दोनों reaction को चलाऊंगा तो मैंने क्या देखा अच्छा यह तो आपको पता है ना कि जब reaction चलना शुरू होता है जब कोई भी यह वी क्लिया शुरू होता है तो बैटाय जो reactant होता है इसका quantity कम होता जाएगा इसका जो आपने मातरा लिया है वो कम होता जाएगा और जो उत्पाद होता है इसका मात्रा बढ़ता है ये बात हर को जानता है ये बात हर को जानता है कि जैसे जैसे समय आगे बढ़ेगा रियक्शन आगे बढ़ेगा तो रियक्टिंट जो होता है इसकी मात्रा कम होते जाएगी और जो प्रोड़क्ट है इसकी मात्रा तो मैंने क्या किया इस reaction को मैंने 5 मिनट तक चलाया इस reaction को मैंने 5 मिनट तक चलाया तो मैं क्या देखता हूं 5 मिनट के बाद अचानक एक जो मात्रा है वो 100 मोल से घटके 60 मोल हो गया 100 मोल से घटके 60 मोल हो गया तो अब प्रस्ट ये उड़ता है 40 mol कहां गए तो बेटा 40 mol reactant product बन चुका है यान कि 5 मिनट के बाद आपको जो product है वो 40 mol बन चुका होगा 40 mol बन चुका होगा अच्छा जी लेकिन अब इस reaction को भी मैंने 5 मिनट तक चलाया इस reaction को भी मैंने 5 मिनट तक चलाया पर मैंने क्या देखा कि ये वाला reaction जो था 5 मिनट के बाद एका जो मातरा है वो घट के 100 mol से 60 mol होगा लेगिन इस case में मैंने क्या देखा रियक्टेंट के जो मातरा है वो 100 mol से घट के 100 mol से घट के 20 mol हो गया अरे भई 80 mol रियक्टेंट कहा गया तो बिटा वो बन गया उत्पात ये बन गया है 80 mol ये बन गया 80 mol अब प्रस्ण ये उड़ता है कि दोनों reaction को मैंने एक साथ चूरू किया यह जो reaction है और यह जो reaction दोनों के मैंने दोनों reaction को मैंने 5 मिनट तक चलाया पर मैं यहां का देखता हूं सा अभी क्रिया यानि कौन सा रियक्षिन फास्ट हुआ होगा इसमें से कौन सा रियक्षिन फास्ट हुआ बताएंगे मेरे को एक दम सही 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 यह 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 फास्ट हुआ और यह वाला स्लो हुआ तो कैसे पता चला आपको कैसे पता चला कि इस रियक्शन का दर यानि की स्पीड कम है और कैसे पता चला कि इस रियक्शन का स्पीड यानि की दर ज्यादा है कैसे पता चल रहा दर बेटा कैसे पता चल रहा है तो आपने बोला कि सर इस वाले में रियक्टेंट और प्रोड़क्ट के मात्रा में कम बदलाव आया है बदलाव कम आया और इस वाले में बदलाव ज्य ज्यादा आया इस वाले में दिख रहा है साब साब कि 5 मिनट में यहां रियक्टेंट में कम बदलाव आया और इस वाले में ज्यादा बदलाव तो कहानी यह है कहानी यह है की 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 दिये गया समय में दिये गया समय में रियक्टेंट या फिर प्रोडक्ट के मात्रा में आने व वाला बदलाओं ही दर कहलाता है अगर बदलाओं कम हुआ लिएकान के आने वाले बदलाओं कम हुआ तो आप गर चरेंगे दर कम था अगर 110डा हुआ तो अगली यली होरा है तो आप बड़ा reaction fast हो रहा थी इस प्रकार से क्रिया के दर को हम देख पाते हैं जज़ कर पाते इसक्रीन शॉट लीजिए फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग इसकी शॉट लेंगे बटा इसका तो मैंने कहा कि दर को आप कैसे परिभाशित करेंगे बटा दर को परिभाशित करेंगे मातरा में आने वाला बदलाव समय काल के साथ समय के साथ साथ reactant और product के मातरा में जो बदलावाता है उसी को हम क्या बोलते हैं बड़ दर बोलते हैं तो अगर आप इसका formula लिखने की बात करें अगर आप इसका formula लिखेंगे तो बेटा यह ऐसा होगा अगर आपको की पूछेगा क्रिया के का दर कैसे परिभाचित होगा बेटा तो आप इसको कहेंगे इसको कहेंगे सांधरता सांधरता में परिवर्तन बटे समयकार समयकार यानि की टाइम के साथ साथ टाइम के साथ साथ समय के साथ सांधरता में जब परिवर्ता नागा उसी ज्टार कहेंगो यह रट of reaction rate of reaction कि सीरी पनी कर आप यह कित सबंटरेशन चेंगे साथ सेalt кण संक्तरेशन विद्रेट टू टाइम with respect to time so और समय के साथ साथ सांधरता में जो परिवर्तन आएगा उसी को आप क्या बोलते हैं वेटा क्रिया का दर कहते हैं और सिंपरसी कहानी है समय के साथ साथ अगर सांधरता में समय के साथ सांधरता में परिवर्तन अगर जादा आया तो बोलेंगे दर जादा था और समय के साथ स को परिभाशित कर सकते समय के साथ साथ जो भी परिवर्तन आएगा उसी को क्रिया का दर कहते है बेटा और अगर परिवर्तन ज्यादा आ रहा है तो बहुत क्रिया का दर ज्यादा था यानि की रिएक्शन फास्ट था और अगर परिवर्तन कम आएगा तो बहुत के रियक्शन दर की इकाई क्या होती है दर की काई उपर आप क्या लिखे हो उपर लिखे हो बिटा सांध्रता उपर आप लिखे हैं सांध्रता और नीचे क्या लिखे हो टाइम यानि कि समय है तो बेटा सांधरता काई काई क्या होता है सांधरता की काई होता है मोल प्रती लीटर और समय काई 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 होता सेकेंड तो क्याई काई बनके बेटा इसको मोल प्रती लीटर प्रती सेकेंड तो आपको याद रखना है दर की काई दर की काई क्या पाई जाएगी बेटा मो प्रती सेकेंड प्लीज इसका भी स्कीन्शॉट ले लो तो द्याद ना दर की काई होगी मोल प्रती लिटर प्रती सेकेंड ठीक है तो अब को यह तो पत चाल गया कि दृट प्रिवाशित कैसे करेंगे एक बार मैं फिर से आपको रिपीट करता हूं मैंने कहा समय के सांसाथ रियक्टेंट में या प्रोड़क्ट में जो भी बदलाव आएगा जो अभी करमक है और जो उत्पात है उसमें जो भी बदलाव आएगा सांथरता में उसी को रियाशन का स्पीड कहेंगे अगर अगर बदलाव परिवर्तन ज्यादा आएगा समय के सांसत अगर बदलाव ज्यादा आएगा तो आप तो आप बोलेंगे दर ज्यादा है और अग्वड़ाव कम आया तो बिलेंगे दर का मैं चले ठीक है तो आप में जान गया कि क्लिया का दर क्या होता है अब देखे गार कि दर कितने प्रकार के होते हैं यह मैं अभी जो परिभाशा बतार था यह वह बेटा अई मैंने क्या बत पाद की सांध्रता परिवर्तन परिवर्तन बटे समयकाल समयकाल मैं आपको क्रिया कदर कैसे परिभाचित होगा तो आप कहेंगे कि अभिकारत याने की रियक्टेंट और उत्पाद याने की प्रोडक्ट कि के अंदर जो भी बदलाव आएगा उसी को समय के सासा जो बदलाव आएगा उसी को हम क्रिया का दर बोलते हैं इसका इसका भी स्कृश्ट ले लेंगे ठीक है अब मैं यह तो समझ गया कि अभी क्रिया के दर को हम कैसे परिभाशित करेंगे डिफाइन करेंगे अब देखते ने सबसाइब आपुक्रिया ये कितने प्रकार का होता है तो अबक्रिया का दर सब्सक्राइब खुब पहले आप इसका screenshot लीजिए फिर मैं इसको explain करूँगा लीजिए तो क्रिया का जो दर है इसको दो प्रकार से परिभाशित करते हैं दो तरीकों से देखते हैं क्रिया का दर दो प्रकार का होता है एक आउसत दर बोलते हैं और एको ताक्षडिक दर बोलते हैं एक होता है बेट तो पहले बात करते हैं यहां पर दो प्रकार के थे इसी के बारे मां बात करेंगे न चलिए तो देखते हैं जो आउसत दर होता है इसका क्या मतलब होता आउसत दर क्या होता है एकडम गौर सुनेंगे ओसत दर याने की एवरेज दर याने की हम इसको बोलते हैं आव बताओ डिट कैसे निकालते हैं average speed कैसे निकालते हैं माल लो एक गाड़ी है यह देखो एक कार है धान दीजे माल लो की एक कार है एक कार है वो इस पॉइंट पर खड़ा है इस पॉइंट पर खड़ा है अब वो इस पॉइंट से इस पॉइंट तक जाना चाहता है इस पॉइंट से इस किलो मेटर दूरी है पचास किलो मेटर अब अभी गाड़ी शुरू नहीं हुआ है यह कार शुरू नहीं हुआ है याने समय का मान है शूनिया समय का मान है शूनिया अभी मालो गाड़ी शुरू नहीं हुआ है अब गाड़ी श्टाठ होगा गाड़ी श्टाठ होगा अब माल जो है वो यहां से यहां पहुंच गया और जब गाड़ी वहां पहुंचा तो समय का मान हुआ था 6 p.m. तो आप देखो यह गाड़ी 5 बजे इस पॉइंट से निकला और 6 बजे इस पॉइंट पे पहुंच गया और दूरी थी 50 km की तो अब तुम बताओ इस गाड़ी की स्पी स्पीड यानि की दर क्या रही होगी तो तुम कहोगे सर क्योंकि यह गाड़ी 50 km एक घंटे पहुंच गया पांच बजे से 6 बजे एक घंटे के समय है ने बिटा तो यह गाड़ी एक घंटे में 50 km पार कर गया यानि इस गाड़ी की स्पीड रही होगी 5 km पर आर यानि की 5 km प्रति घंटाल तो इस गाड इन के क्या रही होगा आप आप इसस्पीर बता रहें हो मैंने पुछा हो इस गारी की स्पीर हिगा था तुम ने बोला कि यह गाड़ी यह घंट에 में 50熊 किरमटर तैय कर चुका है तो इस गारी की स्पीड रही होगी बेटा पचास माफ कीजिए पचास हां पचास किलम्टर प्रती घंटा पर तुम बताओ जब गाड़ी शुरू हुआ और जब पहुंचा अपने इस्थान पर तो क्या पूरे रास्ते के दवरान पूरे रास्ते के दवरान थहीं होगी कि को पूरे रास्ते के दाणा इस पीड़ रही होगी न हो सकता होगा अब बेटा हमने इस बात को neglect कर दिया कि गारी कहां पर slow हुआ कहां पर fast हुआ हम ने सीधा क्या देखा कि यहां से ले करके यहां पहुचने में कित्ता time लगा और सीधा हमने क्या बोला उत्रे टायम में इत्ता distance cover हुआ इसको बोलते हैं बेटा आउसब्दर मतलब कि आपने आपने दो बड़े बड़े समय के अंतराल के बीच में आने वाले परिवर्तन को देखा है तो जब भी जब भी दो बड़े समय के अंतराल में आने वाले बदलाओं को देखते हैं तो बेटा इसको आउसब्दर बोलते है इसको average speed बोलते है आप देखे एक घंटा बहुत बड़ा gap होता है अपने बहुत बड़ा समय का अंतराल लिया है तो जब समय का अंतराल बहुत जादा होता है उस बीच में आने वाले बदलाव को देखते हो तो वह average speed कहलाता है वह अवसत दर कहलाता है लेकिन सुनना लेकिन स को अचानक समय हुआ पांच बज़ के 20 मिनट ऑन आप से पूस दिया चलो हमने गाड़ी में माईलो मृटर में देखके बताओ अभी सेह हो रहा है पांच बच के 20 मिनट अभी आपका स्पीड क्या है अभी आपका स्पीड क्या है तुमने क्या देखा कि पांच बच्किए 20 मिनट में एक्गजैक्ट काशच बच्च के 20 मिनट में जब मैं निए होगे किसी विशेज समय पर किसी फिक्स टाइम पर जब आप इस चीज का इस पीड देखते हो तो यह कहलाता है बैटा इस्टेंटेनियस इस पीड याने के ताक्षडिक दर इसको बहुते ताक्षडिक लिख्यों ने आपर एक क्या था और बैटा ताक्षडिक दर तो यह क्या है बेटा instantaneous rate याने की ताक्षनिक दर तो दर दो प्रकार के होते हैं एक बड़े अंतराल में निकाला गया बदलाओ और दूसरा छोटे अंतराल में निकाला गया बदलाओ यह बताओ जब मैं तुमसे कहूंगा कि मेरे घड़ी में 5 बच के 20 मिनट हुआ है अब बताओ इस पीड क्या है तो जीतने देर में स्पीड बताओगे क्या समय रुका रहेगा नहीं क्या गाड़ी रुकी रहेगी नहीं तो गारी चल रही है समय भी आगे बढ़ रहा है तो पांच बच के 20 मिनट में जब तुमने देखा तो कम से कम आपको 15 बीस सेकेंड लगा देखने 10 seconds चोटे बदलाव के लिए जब आप स्पीड को एक्सप्रेस करते हो तो और बड़े बड़ाव को बड़े बड़ाव को देखते हो तो कहलाता है एवरेज स्पीड प्रीजी स्क्रीन शॉत लीजिए फिर इसको अभी करिया में अप्लाई करेंगे तो चलिये एक-एक करके हम समझते हैं भीटा और ताख्षड़िक दर को ए तो कार का इंजाम्पल था अब हम अभी क्रिया का लेंगे न भई तो अब मैं आपको दिखाता हूँ भीटा और ताख्षड़िक दर को कैसे हम समझ सकते हैं एक मिनट हाँ चलिए तो सबसे पहले हम आ रहे हैं और सत दर पे जड़ा गौर से सुनिएगा समझते हैं बेटा यह को समझने के लिए मैं आपको एक ग्राफ का आपके सामने ग्राफ बनाऊंगा और इसकी मदद लूँगा ध्यां सुनना मैं लीजे मेरे पास एक रियेक्शन है यह जो उत्पाद ने बदल रहा है उत्पाद बदल रहा है जा सुनना मेरे पास एक एक अभी अभीकारक है जो पाद बदल रहा है मैं रियेक्शन का जो स्पीड है अच्छा एक बात और मुझे बताएंगे कि बिटा रियक्षन का जो स्पीड होता है रियक्षन का जो स्पीड है दर रियक्षन का जो स्पीड है दर वो किसके मातरा में आने वाले बदलाव को देख के बताते हो तुम मुझे बताओ तुमने एक मातरा में जो बदलाव आया उसको देख के बताया रियेशन का स्पीड कम है कि उत्पाद में आने वाले बदलाओं को देखे बताया कि रियेशन की स्पीड कम है तुम मुझे बताओ मैं तुम्हें पूछ रहा हूं तुमने अभी कारक के सांधरता में आने वाले बदलाओं को देखे बताया कि स्पीड फास्ट है कि उत्पाद के मातरा में आने वाले बदलाव को देखे बताया कि स्पीड फास्ट है मेरे कहने मतलब है प्रोसेस स्लो चल रहा है कि फास्ट चल रहा है वो किसको देखके बताते हैं रियक्टेंट को की प्रोड़क्ट को बताईए रियक्शन का स्पीड फास्ट है कि स्लो है यह सही सही पत एज़ी को भी देख के बताओ आज अबका सही आएगा अंसर ही आएगा ज़र मैं सम्झाता हुँ आ सहाता हूं आप को साखर हुँ अीजर वोच आया ऐसा लिzna फीलम में अब्र में दपढ़ हो ऐसा इसके अंदर रेत रहता है इसके अंदर रेत रहता है रेत ऊपर से नीचे गिरता है यह देखो यह सेंड वाच है उपर से रेत जो है वो नीचे गिर रहा है उपर से रेत जो है वो नीचे गिर रहा है अब आप बताओ यह रेत जल्दी जल्दी गिर रहा है या धीरे धी से देखा होगा जो आप देख पा रहे हैं उपर में रेत भरी हुई है वो नीचे गिर रहा है अब आपको बताना है कि यह रेत ऊपर से नीचे गिर रहा है तो जल्दी जल्दी गिर रहा है कि धीमे धीमे गिर रहा है कैसे पता चलेगा उपर वाले डिब्बे को देखे कि नी और नीचे जल्दी गिर रहे है किस लो ऐनेक मेप अब आगर मैं इंपने में उपर जल्दी खाली हो रहा है तो प्रोसे खाली हो रहा है और उपर अगर धीरे-धीरे खाली हो रहा है तो प्रोसेस फास्ट है और अगर धीरे-धीरे खाली हो रहा है तो मेरे कहने का यह मतलब है कि रियेक्शन का जी स्पीड होता है उसको बेटा आप रियेक्टेंट और प्रोडक्ट याने की अभी कर्मक, अभी कारक और उत्पाद दोनों में से किसी को भी देख के बता सकते हो, याद रखना, reaction को ज़से front HP होता है, проход फरक है कि रइक्टेंट में बदलाओ, किया आता है, ये कम होता जाता है, और जो product है, वो बरते जाता है, बस बदलाओ, ध्यान देना, बदलाव रियक्टेंट में भी आएगा जो बदलाव है वो अभी कारक में भी आएगा और उत्पाद में भी आएगा पर बस फरक यह है कि अभी कारक जो है समय के सासाथ इसकी मात्रा कम होती है और जो उत्पाद है इसकी मात्रा समय के सासाथ बरती है पर बदलाव दोनों में आएगा और बराबर आएगा एक जैसा बतलाव आएगा बस डारेक्शन अपोजिट रहेगा तो मैं आपको यह बता रहा था कि अगर मैं रियक्शन की स्पीड को अगर मैं आपको रियक्शन की स्पीड को अभी कारक के हिसाब से बताऊं तो अभी कोई दिक्कत नी है, अगर मैं उत्पात को लेकर बताऊं तो अभी को inch कत नी है क्योंकि reaction का speed यानी का धर reactant को देख की भी आप बता सकते हैं और जो product है उसको भी देख की आप बता सकते हैं, तो माली जूँ आ रियक्टेंट को लेता हूं बेटा तो मैंने इस तरफ रियक्टेंट का सांधरता ले लिया रियक्टेंट का सांधरता ले लिया ठीक है और इस तरफ समय ले लिया इस समय मैंने टाइम ले लिया याने कि टाइम ले लिया अब देखना क्या होता है यहां पर कुछ सांधरता के मान होंगे यहां पर समय का मान होगा अब जराद गोहर से सुनेगा उदारण के लिए यहां पर यह एक जो सांधरता है यह बेटा माल लो 100 मॉल यह 80 मॉल यह 60 मॉल यह है माफ कीजिए 50 मॉल यह है 30 मॉल इत्यादी इस समय इस तरफ समय आगे बढ़ रहा है समय आगे बढ़ रहा है समय इसको जीरो मिनट इसको ले लेते हैं पांच मिनट इसको ले लेते हैं दस मिनट ठीक उसी प्रकार यह 15 मिनट यह 20 मिनट इत्यादी अब देखोई क्या होने वाला है अब रियक्शन चालू होगा रियक्शन चालू होगा तो समय के साथ साथ जो अभी कारक है इसकी मातरा camera कम आती है मातरा में कम आती है तो बैटा कुछ दिरक लिए मावल लो कि समय जब शून्य था मतर्येशन चालू नहीं हूआ था तब सांधरता का मान मान लो 100 मोल्ट तो इसको नवे इसको हम लो T1 मान लेते हैं और इसके सांधरता को X1 मान लेते हैं फिर रियक्षन आगे बढ़ा रियक्षन आगे बढ़ा और समय बीटते बीस मिनट हो गया समय का मान हो गया बीटा 20 मिनट तो इसको T2 लिख लेते हैं तो समय बढ़ते बढ़ते 20 मिनट तक पहुच गया तो जैसे ही रिय जैसे जैसे आगे बढ़ेगा समय जैसे जैसे आगे बढ़ेगा तो जो रियक्टेंट है उसकी सांधरता कम होते जाएगी आप साफ साफ दे सकते हैं कि समय के साथ साथ सांधरता में कमी आ रही है समय के साथ सांधरता में कमी आ रही है अब कैसी कमी आ रही है पिटा कैसे कमी ठाप सांधरता एक्से थार जब समय टीक हो गया तो सांधरता एक्से तुओ गया सांधरता ग्हाट के एक्से चुओ गया तो अब बताओ अब भी मैने आपको मैंने आप लिखा है क्या कि अभी कारक या उत्पात के सांधरता परिवर्तन तो आप यहां पर लिख सकते हैं अब यहाँ पर अभी कारक लिया है और अभी कारक मात्रा घट रही है तो आप क्या किये है बेटें सांधरता में आने वाली कमी विद रस्पेक्ट टू टाइम समयकाल तो बताओ एका सांधरता कमी हो रही है उसमें समयकाल सांधरता उसको आप ऐसे लिख सकते हो क्या जल्दी बताओ बेटा अभी कारक के अभी कारक के सांधरता में क्या बदलावा रहा है वो X1 से X2 हो रहा है और समयके कैसे अंधर निकालूँगा एका किसे निकालूँगा खास कोई आप से पूसता है कि आवसद दर क्या होता है तो तुमने क्या किया, यह देखो, कितने बीच का अंतराल है, 20 मिनट का, तो मैंने क्या बताया था, जब बड़े अंतराल में आने वाले बदलाओ को आप देखते हैं, तो वहाँ जो दर होता है, वहाँ जो दर हम देख रहे होते हैं, उसे कहते हैं बेटा आवसत दर, इसे हम कहते हैं आशत्रदर तुप आपसे पूछेंगा आशत्रदर क्या होता है तो तुम कहना एक बड़े अंतराल के लिए अभी कारक या या उतपात के सांधरता में जो परिवरतन होता है उसी को हम बोलते हैं बैटा आउसत्रदर और इसको और आगे लिखूंग तो कैसे लिखाएगा बेटा यह बताओ यह बताओ यहाँ पर x1 कमान ज्यादा है 100 लिखा है 100 और x2 कमान कम है 50 लिखा है तो बेटा आप यहाँ पर x2 लिए हो 50 और इसको लिए हो 100 टीटू क्या है टीटू है 20 और टीवन है 0 तो बेटा आप देख सकते हैं यहां जो मान आ रहा है यहां पर जो मान आ रहा है वो नेगेटिव आ रहा है यहां पर नेगेटिव मान आ रहा है तो यहां पर सुनना इसी सूत्र को आप ऐसे मिली सकते हो एक्स टू मैनस एक्स वन को डेल्टा एक्स जाएं डेल्टा टी लिख सकते हो सकते हो इसको आफ डेल्टा एक्स दो टिए vice hearts मतलब की सांधरता में आने वाला बत्लाओ ओर डेल्टा टी मतलब समय में आने वाला बस्ट तो आप कहेंगे आप कहेंगे कि आऊसदर का सूतर निकल के यह इन टैया और आप यहां पर अभीकार्क को ले करके उसका दर निकाल रहो तो अभिकारक समय के सांसत कम होता है अभिकारक की मात्रा समय के सांसत कम होता判 तो सभ़विक सी बात है, वहां आंसर नेगेटिव आएगा, तो याद रखना, आवसत दर हमें से नेगेटिव आता है, क्योंकि समय के साथ साथ, अभी कारक का जो सांथरता है, वो कम होता है, तो अब फिर से रिपीड कर दूँ, दो अलग अलग समय के लिए, आने वाले परि ताक्षडिक दर को explain करता हूं, same to same, तो अब बात करते हैं, अब बात करते हैं पीटा, ताक्षडिक दर की, तो ताक्षडिक दर को मैं समझाने के लिए फिर से वही graph बनाता हूं, यहां पर मैंने अभी कारक का सांदरता ले लिया, यहां पर मैंने time ले लिया, यहां पर मैंने टाइम ले लिया और आपको तो पता है समय के साथ साथ समय के साथ साथ जो अभी कारक होता है उसकी सांधरता में कमी आती है कमी आती है और आप देख सकते हैं कि अगर समय T1 है तो सांधरता मालो X1 है और समय बढ़के अगर T2 हो जाएगा तो सांधरता घटके X2 हो जाएगा और यहाँ पर अगर आप average दर निकालेंगे, यानि कि ओसत दर निकालेंगे, तो क्या सूतर था बेटा? क्योंकि आपने दो बड़े समय के बीच में, दो बड़े समय के अंतराल में आने वाले परिवर्तन को देखा था, तो इसलिए इसको आप delta x by delta t लिखते थे, आप minus sign लगाते थे, लेकिन अब सुनना, मुझे पता है कि इस समय से, इस समय तक अगर जाऊंगा, तो सांधरता में अच्छी खासी कमी आएगी, लेकिन अब मैं ये जानना चाहता हूं, किसी निश्चित समय पर, सांधरता का क्या मान हो रखा है, तो बेटा, जब दो अलग अलग टाइम के बीच सांधरता का परिवर्तन देखते हैं, तो वो आसब दर कहलाता है, लेकिन अगर, किसी निश् समय पर सांधरता का मान कितना हो रखा है जब वो पता करते हैं तब इसको कहते हैं और इसका सूत्र होता है dx by dt, देखो दोनों एक जैसा है, यह आउसत दर है, यह ताक्षडिक दरबस दोनों फरक क्या है, यहाँ पर आपने delta का sign लगाया है, तो बेटा, delta का मतलब होता है, बड़े अंतराल में आने वाला बदलाओ, यानि कि बड़ा बदलाओ, बड़ा बदलाओ, और बेटा, d का मतल होंगा, इतने समय में कितना सांधरता हो गया है, तो जितने देर में आप मुझे आंसर देंगे, समय तो रुकता नहीं है, समय थोड़ा से थोड़ा से बदलेगा, जब मैं पूछूँगा, इतने समय में कितना सांधरता हुआ है, तो देखते देखते में, बताते बताते मे समय रुके थोड़ी समय थोड़ा से आगे बढ़ जाएगा और सांधरता भी थोड़ा से कम हो जाएगा पर यहाँ पर समय का बदलाव एक दम नहीं के बराबर है सांधरता का बदलाव एक दम नहीं के बराबर है तो यहाँ पर भी बदलाव होगा लेकिन बहुत कम यह दो बड़े समय के अंतराल में आने वाले बदलाव को अवसब्दर बोलते हैं और किसी निश्चित समय में सांधरता का जो भी मान दिखेगा उसी को बोलते हैं बेटा ताक्चली दर प्लीज इसका स्क्रिंशॉट लेंगे ठीक लेकिन अब यह तो सिर्फ एक साधारन क्या होता है क्रिया के दर को परिभाशित कैसे करते हैं और क्रिया के दर कितने प्रकार के होते हैं लेकिन अब सबसे इंपोर्टेंट हिस्सा आपके सामने आने वाला है कि क्रिया के दर को प्रभावित करने वाले कारक क्या क्या होते हैं क्रिया के दर को प्रभावित करने व पर चुके हैं पर्याद दिरूं चलू 시작 करते लगतक तो कॉन-कॉन से कारक होते हैं गीजो की स्पीड को बढ़ा सकते हैं कम कर सकते हैं पहला है तापमान सब को पता हैं ये सब क्राहें छोटास में क्या बेटा तापमान बढ़ाने से क्रिया का दर बढ़ता है तो आप यहाँ पर कह सकते हैं कि जो दर है एक पिनट यहाँ पर जो दर है क्रिया का दर है बेटा वो ताप मान के समानुपाती होता है जितना जादा ताप मान लोगे क्रिया का दर उतना ही जादा होगा लेकिन हमने यह तो पढ़ा है कि ताप मान बढ़ाने से क्रिया का दर बढ़ जाएगा पर कितना बढ़ेगा अगर मैं ताप मान को 200 केल्वीन से बढ़ा के 400 केल्वीन कर दूँगा तो इस स्पीड कितना बढ़ेगा आगे चलके इसी चेप्टर में आपको यह सीखने को मिलेगा पर अभी मैं आपको जेनरल इंट्रोड बता रहा हूं सबको पता है ताप मान बढ़ाने से क्रिया का दर जो बढ़ता है इसके लावा बेटा और कोई कारक बता जल्दी ताप मान के अलावा और कोई कारक है जिसके कारण रियक्शन के स्पीड बढ़ जाता होगा सभी बात दाब सही बात है लुक्ता यह भी एकदम सीब्सक्राइं है कि क्रिया कदर क्रिया कदर बढ़ जाएगा अगर आप दाब बढ़ाएंगे है ना प्रेसर रहाने सेरी श्नके स्पिट बढ़ जाता ये भी हमने पढ़ाया छोटे क्लास में इसके अलाबा और कोई कारक बताओं और कोई कारक मुझे है जी क्या होगे बिटा केकेटलिष्टnehmer है तक है जान सही है और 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 बताइए और कोन्स कारक होंगे इसके अलाबा हाँ क्या हो सकता है अभी कर्मक है अभी कर्मक याने की कैटलिस्ट अभी कर्मक याने की कैटलिस्ट तो सब को पता होगे बैटा कि अभी कर्मक याने की जो कैटलिस्ट होता है प्रेयर कुछ से कहते हैं सबने पढ़ा हैं कि किसी भी अभी क्रिया में अगर आपने अप्रेयर क्ट डाल दिया तो रियक्षन सबने पढ़ा है उत प्रेयर को प्रेजित करता है तुम आए विए चले उसका मतलब ऐसा कई सकते हैं कि क्रिया का जो और है वह समानु पाति हो फिर रखया मांतर के यह उत्परश र psychedelic का ज़ बढ़ेत तो प्रेख करते हैं उसके ज़ft है और और मुझे बता लग और कों सपार्य है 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 बहुत important है बेटा सांधृता सब को पता है छोटे ख्लास पड़ते आ रहे हैं कि किसी भी क्रिया का दर जो है वह समानुपाती होता है वह समानुपाती होता है किसके समानुपाती होता है बेटा अभी कारक के सांध्रता के है ना यानि कि आपका अभी कारक जितने ज्यादा सांध्र होगा वो उतना ही तेज रियेक्शन करेगा जितना ज्यादा सांध्रता होगा उतना ही ज्यादा वो रियेक्शन करेगा जरा समझाता हूं आपने पढ़ा है लोवर क्लास में कैसे पढ़ा है कैसे पढ़ा इसको कि माल लो एक अभी कारक है उसको आप उत्पाद में बदल रहे हो अब मैं आपसे पुछूंगा यह रियक्शन कितना स्पीड से होगा इसका दर क्या होगा तुम बोलोगे कि सर इस क्रिया का जो दर है इस क्रिया का जो इस्पीड है वह समानुपाती याने की कच्छा ग्यारवी में सामिया वस्थमी इसको कितने बार पढ़ चुके हैं तो बेटा क्रिया का दर जो है वह आप साब साब देख सकते हैं कि एक सांध्रता पर निर्भर कर रहा है आपने ऐसा पढ़ा है और अगर आप अगर आप दो अभी कारक ले लेंगे दो अभी कारक तो आप कहते हैं कि क्रिया का दर याने के स्पीड इस बार दोनों के सांध्रता पर निर्भर करेगा याने कि A और B में से किसी के भी सांध्रता बढ़ाओगे तो दर बढ़ जाएगा तो क्रिया का दर बढ़ जाएगा इस पीड बढ़ जाएगा अगर आप के सांधरता को बढ़ाते हैं जिए सिम्पल सी कहानी थी क्या वेटा जितना ज्यादा सांधरता लोगे जितना ज्याता आप अभी कारक का सांधरता लोगे reaction का speed उतना ही ज्यादा होगा यह हमने पहले भी पढ़ा हुआ तो कुल मिलाके इतने कारक होते हैं जो reaction के स्पीड को कंट्रोल कर रहे होते हैं इसका स्क्रीन शॉट यह लेंगे प्लीज आडविक्ता एक बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है आडविक्ता हमें सिर्फ यह बताता है गौर सुनना आडविक्ता हमें सिर्फ यह बताता है कि किसी भी reaction में गौर सुनना किसी भी reaction में कितने सारे reactant भाग लेंगे कितने सारे reactant participate करेंगे उसी बोलते हैं बैटा आडविक्ता फिर से repeat करता हूं आडविक्ता एकदम simple सा topic है इसमें ये बताया गया है कि जब भी आपके सामने कोई reaction आ जाए जब भी कोई अभिक्रिया आ जाए तो आपको ये देखना है उस अभिक्रिया में कितने सारे कितने सारे जो reactant होते हैं वो participate करेंगे तो किसी भी reaction में कितने सारे reactant participate करेंगे उसी को भोलते हैं बैटा आडविक्ता इसको हम English में कहते हैं इसको बोटे बटा मॉलेकुलारिटी यानि कि the number of particles number of particles participate in a single step of reaction किसी भी reaction के एक step में कितने सारे molecule भाग लेते हुए दिखाई देंगे उसे कहा जाता है बटा मॉलेकुलारिटी जला मैं समझाता हूं मेरे बोलने का क्या मतलब है जला जला इस पहले उदाहराण को देखिए बटा इस पहले उदाहराण में आप देख सकते हैं यहां पर केवल एक ही प्रकार का अडू एक ही प्रकार का अडू reaction में भाग ले रहा है तो इस तरह के reaction का molecularity यानि आणविक्ता होगा बेटा एक इस तरह के reaction का आणविक्ता होगा एक और इस तरह के reaction को एक अडुक अभिक्रिया भी कहते हैं एक अडुक अभिक्रिया क्योंकि इसमें एक ही प्रकार का अडु अभिक्रिया में भाग लेता हुआ दिख रहा है इसमें दो प्रकार क अभिक्रिया बोलते हैं या फिर हम कहते हैं ऐसे जो अभिक्रियाएं होती है उनका molecularity होता है बैटा two molecularity होता है two और वे सारे अभिक्रियाएं जिन में तीन अडू reaction में participate करेंगे आप देख सकते हैं बैटा एसो टू दो बार है और ओटू एक बार है तो जब किसी reaction में तीन अडू participate करें उसे त्री अडू अभिक्रिया बोलते हैं यानि कि इसका आणविक्ता का मान होगा बैटा तीन फिर से एक बार repeat करता हूं जब भी किसी reaction में जब भी किसी reaction में एक अडू भाग ले तो हम कहते हैं यह यह कहलाता है बैटा यूनी यूनी molecular reaction यान कि एक अडू अभिक्रिया जब किसी reaction में दो अडू participate करेंगे इसे कहा जाता है बाइ-molicular reaction यान कि दो अडू अभिक्रिया और जब किसी reaction में थ्री molecules are participate जब किसी reaction में थ्री molecules are participate in a single step of reaction देन इज़ जोन अस ट्राइ-molicular reaction यान कि त्री अडू अभिक्रिया कहलाएगा तो आणविक्ता कोई बहुत complicated topic नहीं है सिंपल सा topic है इसमें सिर्फ ये बताया जाता है कि किसी भी reaction में कितने अडू भाग लेंगे और जितने अडू भाग लेंगे उतना ही उस reaction का आणविक्ता होगा प्लीज इसका screenshot लेंगे बेटा लिख लिए ठीक चलिए अब आगे बढ़ते हैं अब मैं आप रोगों के सामने एक प्रश्ण पूछूंगा जरा उसका उटर दीजेगा सबने ये लिख लिए ने बेटा तो मैंने बोला था थर्ड वाले में बेटा थर्ड वाले में तीन एसो टू का दो मॉलेक्यूल है और ओटू का एक मॉलेक्यूल हो गया तीन मॉलेक्यूल तो जब किसी रियेक्शन में तीन मॉलेक्यूल रियेक्टेंट के भाग लेंगे तो ये ट्राइ मॉलेक्यूलर रियेक्शन कहलाता है ठीक है अब मैं आप लोगों के सामने एक प्रश रखता हूं जर्म मुझे बताना बेटा मैं आपके सामने एक प्रश्ण रख रहा हूं यहां देखना 4HBR जब क्रिया करेगा ओटू के साथ तो 2H2O और 2BR2 बनाता है अब आपको बताना है इस रियक्षन का आणविक्ता कितना होगा इस रियक्षन का सामुल का इसका मुझे ड, Кितना हो जल्दी को में राके मिरे को कि कि इसका आडविक्ता किता होगा कि कि होटे कि कि अ बहुत सारे लोगों ने इसका आटवीक्ता लिखके बेजह है बैटा 4 एक बच्चे दस है उसने अधिकांस लोगों ने बोला है पांच ज़रा आंसर देखिएगा बेटा मैंने कहा कि जब एक रियेक्टेंट रियेक्शन में भाग लेगा तो इसका बोलेंगे आणविक्टा एक है अगर दो रियक्टेंट रियक्शन में भाग लेगा तो बोलेंगे आणविक्ता दो है सिंपल सी बात है और बेटा अगर तीन रियक्टेंट रियक्शन में भाग लेगा तो आप बोलेंगे आणविक्ता तीन है लेकिन यहाँ आपको साफ साफ दिखाई दे रहा है यहां आपको साफ साफ दिखाई देला है कि HBR, HBR यहां 4 टाइमस है, HBR का जो अडू है वो है 4 और ऑक्सीजन है 1, तो बिल्कुल आपका सोचना सुभाविक है कि इस रियक्षन का आणविक्ता जो है वो 5 होगा, इस रियक्षन का आणविक्ता 5 होगा, लेकिन अब एक बहुत इंपोर्टेन बास सुन लिजिए, कभी भी आणविक्ता 3 से ज़्यादा नहीं होता, अब ऐसा क्यूं आणविक्ता 3 से ज़्यादा क्यों नहीं होता, आप अगर परिभाशा पर ध्यान देंगे, तो यहां यहां पर जो चीज लिखा हुआ है, मैंने जो बताया, उससे आतको नोटिस कर पारे हैं कि यहां जो परिभाशा लिखी हुई है वो मेरे बताया गए परिभाशा से थोड़ा अलग है मैंने क्या बोला मैंने बोला किसी भी अभिक्रिया में कितने अडु भाग लेंगे यह आणविक्ता है यह यहां परिभाशा में कुछ दूसरी चीजे लिखी वी है यहां पर देखो यहां टकराने की बात चल रही है यहां टकराने की बात चल रही है तो चलो इस परिभाशा को मैं आपको समझा दूँ गौर से सुनेगा आणविक्ता कि दो परिभाशा है आणविक्ता जो है टॉपिक इसका दो परिभाशा है एक किसी भी रियक्षन में कितने सारे अणू भाग लेंगे इसको बोलते हैं बेटा आणविक्ता किसी भी रियक्षन में कितने सारे अणू भाग लेंगे कितने सारे अडू तू डायमेशनल प्लेन पर एक साथ टकराएंगे इसको बोलते हैं आड़ भीते हैं पर टकराने की बात चाहरी है ना तो आपको ये तो पता है ने बिटा आपको ये तो पता है कि जब रियक्टेंट के मॉलेक्वल आपस में टकराते हैं जब अभिकारक आपस में टकराते हैं जब रियक्टेंट आपस में टकराते हैं अडू जब टकराते हैं तब उनकी बीची रियक्शन होता है याद रखना कोई भी रियक्शन कब होता है जब reactant के molecule आपस में टकराते हैं, आपस में collide करते हैं तो simple सी कह BLACK is, कि कोई भी reaction तब ही होता है जब reactant के molecule आपस में टकराते हैं तो simple सा logic ही बैटा, जितने सारे molecule आपस में टकराएंगे वही इस बात को तैये करेंगे कि उत्पात क्या बनेगा उत्पात क्या बनेगा तो आपको समझना पड़ेगा कि जब रियक्टेंट के मॉलिकुल टकराते हैं तो एक साथ कितने मॉलिकुल एक ही समय पर टू डाइमेशनल प्लेन पर टकरा सकते हैं जरत सुनना मैं आपको बताता हूँ जैसे कि माल लीजिए मैंने यहाँ पर तीन तर के अडू ले लिए और मैंने यहाँ पर ले लिया तू डाइमेशनल प्लेन यह टू डाइमेंशन है यह टू डाइमेशन है कि ज़ृ पर जरत गोहर से सुनिएगा अब मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूं अब मैं पहले इस अडू को लेता हूं तो देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर एक ही परकार के अडू आपस में टकरा रहे हैं तो बोलेंगे इसका अड़के यहाँ अड़क देखना है गल्शी आपश थैकर में और यहाँ यहां देखिए यहाँ एक साथ तीन तरह के अडू आपस में टकरा रहे हैं तो इसका आणविक्ता होगा तीलिगिन अगर आप 3 से ज्यादा लोगे अगर आप 3 से ज्यादा अडू 2-dimensional plane पर लोगे तो आप देख सकते हो बेटा कि ये दोनों अडू आपस में नहीं टकरा पा रहे हैं मतलब इनकी बिच रियक्शन नहीं होगा ये दोनों अडू आपस में नहीं टकरा पा रहे हैं मतब इनके बीची रियक्शन नहीं होगा तो आडविक्ता कहता है कितने सारे अडू यानि एक ही समय पर टू डाविक्ता कहलाता है और बेटा तीन अडू जब तक लोगें तब तक वो आपस में टकरा सकते हैं तीन से जादा लोगें तो एक साथ सारे मॉलेकुल एक साथ नहीं टकरा पाएंगे यालि कि मॉलेकुलारिटी तीन से जादा नहीं हो सकता तो जो परिभाशा आपने आपर पढ़ा है इस परिभाशा ने वही लिखा है कि अडू जब किसी रियक्शन के किसी प्रथम चरण में आपस में टकराते हैं तो कितने सारे अडू आपस में टकराएंगे एक साथ वो आडविक्ता होता है और आप इस उधारन से आप साप साप दे सकते हैं मैटा तीन से जादा अडू कभी भी एक साथ नहीं टकरा सकता इसलिए आडविक्ता तीन से जादा नहीं होता तो मेरा एक प्रश्ण था कि इस इस रियक्षन का आणविक्टा कितना होगा आपने बोल दिया पांच पर मैंने कहा आणविक्टा कभी भी तीन से जादा नहीं होता तो फिर अब क्या करें इस रियक्षन का आणविक्टा कैसे पता करेंगे इस रियक्षन का आर्विक्ता कैसे पता करेंगे जरा गौर से सुनेगा जरा गौर से सुनेगा जरा गौर से सुनेगे असल में होता क्या है जब भी किसी रियक्षन में तीन से ज़्यादा अडू भाग लेते वे दिखाई दें एकदम गौर से सुनेगा जब भी किसी रियक्षन में तीन से केते हैं complex reaction यानी कि जटिल रियक्शन फिर इपिट करता हूं जब भी युदोerem कॉंप्लेक्स रियक्षन उस रियक्षन को कहते हैं जिस रियक्षन में लिखते वक्त उस अभिक्रिया को एक ही बार में लिख तो देते हैं पर यह ऐसे अभिक्रिया होती है जो एक से ज़्यादा चरण में होते हैं एक से ज़्यादा स्टेप में होते हैं जरा गौर से सुने क मैं क्या वो रहा हूं बेटा जब भी जब भी किसी reaction में जब भी किसी reaction में 3 से ज़्यादा अडू भाग लेते हुए दिखाई देए आप देखें यहाँ पर 4 अडू है यहाँ पर बाफ कीचे 5 अडू है HBR का 4 और O2 का 1 तो जब भी किसी reaction में 3 से ज़्यादा अडू पाटिसिपेट करते वे दिखें इस तरह के reaction बोलते हैं बेटा complex reaction और complex reaction वो reaction होता है जिसको लिखते भले ही एक ही चरण में है पर पता करते हैं तो मालूम चलता है ऐसे reaction जो है पर यह reaction एक ही बार में नहीं होता तो मैं आपको बताता हूं यह reaction कैसे होता है तो बेटा यह जो reaction है न यह basically 3 step में होता है 3 step में होता है और कैसे होता जड़ाग गौर से सुनेगा 4 HBR, 4 HBR में से 1 HBR, 1 HBR पहले O2 के साथ react करता है और पहले बनाता है बेटा H O O B R गौर से सुनना, 4 HBR में से 1 HBR पहले O2 के साथ react करता है और बनाता है H O O B R उसके बाद यह जो H O O B R बना है वो फिर से इस HBR के साथ यह जो H O O B R बना है वो फिर से एक और HBR के साथ reaction करेगा और बनायागा बेटा 2 H O B R 2 H O B R मैंने कहा 2 H O B R उसके बाद यह जो H O B R बना है यह जो H O B R बना है यह फिर से बचे हुए H B R के साथ करिया करके बनाता है बेटा H 2 O और B R 2 यह देखिए मैंने आपको क्या बताया यह जो reaction था वो एक ही step में नहीं हुआ बलकि multiple step में हुआ multiple step में हुआ अब इस reaction को balance करने के लिए इस चरण को हम 2 से multiply करते ताकि equation balance हो जाए अब जालो बताना क्या होगा यहां देखना बेटा H O O B R H O O B R कट गया ठीक है यह 2 H O B R है यह 2 H O B R है और यह भी यह भी 2 H O B R है यह भी कट गया तो बता overall क्या बचा H B R H B R और 2 H B R क्या बचा बेटा 4 H B R बचा 4 H B R प्लस और क्या बचा O 2 बचा है O 2 गिफ्स क्या बचा बेटा क्या बचा यहाँ पर 2 H 2 O और क्या बचा है बेटा 2 B R 2 तो आपने क्या देखा यह तो वही reaction है जो उपर में लिखा हुआ था ये तो वही reaction है जो उपर में लिखा हुआ था तो आपने क्या देखा मैंने आपको ये बताया कि ये जो उपर में लिखा हुआ reaction है वो एक complex reaction है और complex reaction उस reaction को कहते हैं जो कभी भी एक step में नहीं होता multiple step में होता है तो अब सुनना हुआ क्या जब उसके बाद हमको यह पता लगाना होता है कि इन सभी steps में से कौन steps सबसे धीमा था सबसे slow था सबसे slow था तो बिटा मैं बता दू इस अभिक्रिया में जो सबसे पहला reaction है यह सबसे slow होता है तो आपको सबसे पहले क्या करना होगा अगर आपके सामने complex reaction आ जाए तो पहले यह द देखना होता है कि उन सभी steps में से कौन सवाला slow है फिर उसके बाद यह देखना कि उस slow step में कितने molecule भाग ले रहे हैं तो बटा इस सबसे धीमे reaction में दो reactant participate कर रहे हैं इसलिए इस reaction का molecularity यान के आणविक्ता होगा बेटा टू इसलिए इस reaction का आणविक्ता होगा टू इसलिए इस reaction का मैं बता रहा हूँ जड़ा सुनना सबसे पहले मेरे सामने की reaction आया मैंने ये देखा कि इस reaction में तीन से ज़्यादा अडू भाग ले रहे हैं मैं समझ गया कि ये reaction जो है ये complex reaction है और complex reaction उस reaction को कहते हैं जो एक step में नहीं होता पता करने जाओगे तो पता चलेगा ये reaction कितने step में होगा तो मैंने देखा ये reaction तीन step में हुआ बस मैंने बताया है कि 4HBR में से 1HBR पहले O2 के साथ reaction करके H O O BR बनाता है फिर जो H O O BR है वो बचे हुए HBR के साथ क्रिया करेगा और 2H O BR बनता है फिर जो H O BR बना है ये H O BR फिर से बचे हुए HBR से reaction करेगा और H2 O और BR2 बनाएगा इक्वेशन को बैलेंस करने के लिए मैंने इस इक्वेशन को 2 से गुड़ा कर दिया और आपको अंतमी ये reaction मिल गया फिर उसके बाद मैंने ये देखा कि इन तीनों step में से पहला वाला step सबसे slow है और फिर मैंने ये देखा कि slow step में कितने molecule भाग ले रहे हैं मैंने देखा दो molecule भाग ले रहे हैं तो इस reaction का molecularity हो गया टू लेकित इस उदारान के बाद आप लोग के दिमाग में बिल्कुल एक कोशन चल रहा होगा जरा गौर से सुनना बेठा इस उदारान को देखने के बाद आपके दिमाग में एक प्रस्ट चल रहा होगा कि किसी reaction को देखने के बाद हमें कैसे पता चलेगा कि वो reaction कितने step में होगा मान लो पता चल भी गया कि वो reaction कितने step में होगा तो फिर ये कैसे पता चलेगा कि उन तीनों में से कौन से वाला step slow है है ना है ना मुझे मालूम आपे सोच रहे होंगे तो जवाब है आपको पता नहीं चल सकता इससे कोई तरीका नहीं है बेटा ये practical based है ये practical करके पता लगाया जाता है कि कौन से वाला reaction slow होगा कौन से वाला fast होगा तो आप ये नहीं प पता लगा सकते कि कोई भी reaction कितने step में होगा दूसरी बात इसमें से कौन से वाला step slow होगा ये आप पता नहीं लगा सकते तो अब एक और question मेरे दिमाग में आ रहा है तो फिर मैं कैसे करूंगा अगर मेरे परिच्छा में आ गया तो मैं कैसे करूंगा तो जवाब सुनिए बेटा ऐसे example आपके syllabus में सिर्फ चार है और आज तक board exam में जब भी इसका question आया है तो उस चार में से ही आया है इसके लावा आज तक कभी नहीं आया है मैं 20 साल से पढ़ रहा हूँ बेटा मैंने कभी इन चारों उधारण से बाहर उधारण आपके board exam में नहीं देखा है तो याद रखना याद रखना क्योंकि यह practical बेश प्रेक्टिकल करके पता चलता है कौन फास्ट है देख के पता आप नहीं लगा सकते तो इसे कोई method नहीं होता तो आप चिंता ना करें आपको सिर्फ वो चार example जो है याद करने होंगे एक मैंने बता दिया तीन आपको बह इस टॉपिक सब्सक्राइब करें इसको याइद करना पड़ता है इस टॉपिक का एक ही इलाज है इसको याद करना पड़ता और बहुंस सरयाद नहीं करना चिंता मत करो सिर्फ चार example एक मेंने बता दिया तीन को आसानी से आपके फुस्ताप में मिल जाएगा हाला कि academia यह बहुत रेयर केस में आता है पहली बात competitive exam में यह बहुत रेयर केस में आता है और board exam में भी यह बहुत जादा नहीं आता पर पढ़ना तो पढ़ेगा हमको और अगर आया यहीं चार पर आएगा बिल्कुल चिंता ना करें प्रिस्क्रिंशॉट लेंगे इसका फिर आगे बढ़ते हैं ठीक है तो यह कोई बहुत हार्ड टॉपिक नहीं है कोई बहुत परेशान होने वाल टॉपिक नहीं है इसके बाकी तीन एक्जामपल भी ऐसी तो यादी करना है आपको क्योंकि यादी करना है मैं भी यहां से लेकि यहां च्छापूंगा कोई मतलब नहीं है इसलिए बता रहा हूं आप बिल्कुल चिंता ना करें बहुत आसानी से आपको यह इसके एक्जामपल मिल जाएंगे या जब आपको नोट्स दिया जाएगा उस नोट्स में भी आपको इसके एक्जामपल मिल जाएंगे एक फिर से दिला दू हमारे एप्लिकेशन में इसके पहले चैटर का मैंने नोट्स जो हो डाल दिया है चलिए तो आगे बढ़ते हैं तो यह टॉपिक कोई बहुत परिशान करने वाला नहीं था लेकिन अब जो टॉपिक आपक कि मेरे इक्जाम में यह आएगा ही आएगा यह इस चैप्तर का इकलोता ऐसा टॉपिक है जो हर सार बोर इकजाम में आता है हर साल मतलब 100% मानकी चलो आप चाहे टेस्ट में बैठिए अधवारसिक में बैठो चाहे वारसिक में बैठो प्रियनवल में बैठो आप एक बार भी इस Topic से बच नहीं पाओगे बेटा इस Topic के कोश्चन इस Topic के कोश्चन हर बार प्रस्टने में आता है तो यार हो जाए ये बोर्ट इग्जाम में पिछले साल भी आया था इस साल भी इसके कोशन आएंगे अभी इतना इंपोर्टेंट टॉपिक कैसे है आपको पता है अभी कुछ दिर पहले मैंने आपको एक सीलेबस का ट्रेंड बना के दिया था तो बेटा अभी क्रिया की कोटी यहां लिखा है बस इसके बाद एक यही टापिक और बचेगा तो अब यूज समझ लो इस चेप्टर में बस आपको यही पढ़ना है क्या अभी क्रिया की कोटी और इस टापिक को पूरा करने में तीन क्लास हमको लग जाएगा इस टापिक को पूरा करने में तीन क्लास हमको लग जाएगा आप समझ सकता है कितना बड़ा टॉपिक हाई है तो चलिए अभी क्रिया की कोटी क्या होती है चलो उसको समझते हैं यह सबसे सारे अडू भाग लेंगे अर्विकता है लेगिन अब क्रिया की कोटी क्या है इसको बोलते हैं इंग्लिश में लोग बोलते हैं इसे कहा जाता है इसे बोलते हैं order of reaction इसको बोलते हैं order of reaction अब इसका मतलब क्या होता है order यह यानिकी कोटी हमें यह बताता है कि जब भी कोई reaction हो रहा होता है गौर सुनैं जब भी कोई reaction हो रहा होता है तो उस reaction के गति को यानि कि दर को प्रभावित कितने सारे अडू करेंगे गौस्फुल ने का अभी क्रिया की कोटी हमें यह बताता है कि जब भी हमारे सामने कोई रेक्शन आता है तो उस रेक्शन में उस रेक्शन जो इस्पीड है जो दर है जो वेग है वो कितने सारे अड़वों पर निर्भर करेगा इसको बोलते हैं बिटा क्रिया की कोटी यह पर फिर रिपीट करता हूँ जब कोई reaction चल रहा होता है तो reaction का जो speed होता है वो कितने सारे अड़वों पर निर्भर करेगा इसको बोलते क्रिया कोटी जरा मैं रहा है अब सुनना मैंने क्या पाया मैंने क्या पाया कि जब मैं इस रियक्टेंट का सांधरता बढ़ाता हूं कॉंसेंट्रेशन बढ़ाता हूं सांधरता बढ़ाता हूं तो मैं क्या देखता हूं रियक्षन फास्ट हो गया रियक्षन का दर बढ़ गया और और जब मैं बर कर्राएं आपको तो पता है इस bracket का मतलब क्या होता है सांधरता होता है तो आप देख सकते हैं कि क्रिया का जो धर है यानि की रेट है वो एक की ऊपर डिपेंड कर रहा है लेकिन एक दूसरा एक्जामपन मेरे सामने आया इस बार मैंने दो रियक्टेंट लिया और दोनों मिलके उत्पात बना रहे हैं यानि कि प्रोडक्ट बना रहे हैं इस बार मैंने क्या देखा इस बार मैंने क्या देखा कि जब मैं A का सांधरता बढ़ाता हूं तो पीड बन्ने लगा और जब मैं B का सांधरता बढ़ाता हूं तब भी स्पीड बन्ने लगा यानि इस बार रियक्शन का जो स्पीड है इस बार रियक्शन का जो स्पीड है वो ए और बी दोनों के सांधरता पर निर्भर कर रहा है तो जब गौर से सुनिएगा जब भी रियक्शन का स्पीड किसी एकी अडू के सांधरता पर निर्भर करें तो हम कहते हैं बैटा इस रियक्शन का कोटी है इस रियक्श एक कोटी अभी कृया बोलते हैं यारी है और जब रियक्षण का saved 2-2 अडवों के स마नों के सांधरता पर सांधरता पर निरभर करने लग जाए तो ऐसे रियक्षण की कोटी होगी दो यह रहे हम कहेंगे ऐसे reaction को order कर विटा 2 तो order यानि कि कोटी हमें सिर्फ ये बताता है कि reaction का speed कितने सारे अपर के सांध्रता पर निर्भर करेगा अब आपको लग रहोगे तो बड़ा आसान है आपको लग रहोगे बड़ा आसान है अरे भई कि कही लोग यह सोच रहोंगे कि इस एक अडू था तुमको क्या लगता है मैं ने तुमको क्या बोला था इस टॉपिक को पढ़ने में हमको तीन क्लास लग जाएगा तो इतना आसान भी नहीं है शुरू-सुरू बड़ा इजी लगता है लगता है इसमें खुछ है ही नहीं इसमें हमको लगता है कि जितने अडू होंगे उतना ही कोटी का मान होगा पर ऐसा नहीं यह बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जरण गौर से समझना बेटा चलिए तो बैस समझाता हूं फिर आप लोग को परिभाषा क्या लिखा जरो उसको देखो परिभाषा में लिखा है कि कितने अडवों की संख्या के सांधरता पर अभी क्रिया का दर निर्भर करेगा उसी को बोलते हैं बेटा कोटी फिर से रिपीट करता हूं क्या लिखा परिभाषा में कि क्रिया की जो कोटी है उसे कैसे करेंगे अभी क्रिया का जो दर होता है दर मतलब क्या होता है बेटा स्पीड किसी भी रियक्षन का जो स्पीड होता है वो कितने सारे अड़ों की संख्या या अड़ों की सांध्रतापन निर्भर करेगा उसी को बोलते हैं बेटा उसी को बोलते हैं ओडर लेकिन यहां पर एक और परिभाषा लिखा हुआ है यहां पर एक और परिभाषा लिखा हुआ है अब इस परिभाषा का क्या मतलब है मैं समझाता हूँ पहला स्क्रीनशॉट लेंगे इसका पहले इसका स्क्रीन शॉट लेंगे ठीक चलो अभी उधारान देखना यह बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है सुरू सुरू में थोड़ा अटपटा लगता है पर यह टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट प्लीज थ्यान दिजेगा इसको चलो तो मैं आपको दिखाता हूँ मैं आपको दिखाता हूँ यहां देखेंगे मैं आपको दिखाता हूँ यह देखो पहला उधारन आपके सामने मैंने क्या किया मैंने ना PCL 5 लिया PCL 5 गर्म किया तो गर्म करने से मैंने देखा कि ये PCL 3 और CL 2 बनता है अब मैंने क्या देखा बेटा कि जब मैं PCL 5 का सांधरता बढ़हता हूँ जब मैं PCL 5 का सांधरता बढ़हता हूँ तो reaction के speed बढ़ने लगा तो मैं कहूंगा कि reaction का जो speed है रियक्शन को जो स्पीड है वो PCL 5 के सांधरता पर निर्भर कर रहा है तो आप देख सकते हैं PCL 5 मतलब एक ही अडू है ना बेटा तो जब रियक्शन का गती जब रियक्शन का रेट जब रियक्शन का गती केमल एक केमल एक अडू के सांधरता पर निर्भर करें केमल एक और क्या होगा बैटा वन ऑडर होगा वन क्योंकि इस रियक्षन की जो गती है वह एक ही अडूपर निर्भर कर रहा है अच्छा जी जड़ा दूसरा उधारन देखेंगे यह देखो यह देखो मैं ने H2 को जब I2 से क्रिया कराया तो बैटा वहाँ पर 2HI बना अब यहां मैं क्या देखता हूँ कि जब मैं गौर से सुनियेगा जब मैं H2 का सांधरता बढ़ाता हूँ तो क्रिया का दर बढ़ने लगा जब I2 का सांधरता बढ़ाता हूँ तब भी क्रिया का दर बढ़ने लगा तो मैं समझ गया इस वक्त ये ऐसा अभी क्रिया है जिसमें क्रिया का दर H2 और I2 दोनों पर निर्भर कर रहा है तो क्या समझे बेटा जब भी किसी reaction में उसका जो दर होता है जब वो ठीक उसी प्रकार एक तीसरा एक्जामपल देखो यह देखो 2SO2 प्लस O2 2SO2 प्लस O2 यह बनता है बेटा 2SO3 2SO3 अब आप देख सकते हैं यहाँ पर 3 अडू है SO2 का 2 और O2 का 1 तो अब देखना यहां क्रिया का दर यहां क्रिया का जो दर है वो बेटा SO2 के ऊपर भी निर्भर कर रहा है और O2 के ऊपर भी निर्भर कर रहा है और आपक्छा 11 में law of mass action पढ़े होगे उसमें बताया गया है कि किसी भी अडू के सामने जो value होता है किसी भी अडू के सामने जो value होता है वो power में चला जाता है वो पावर में चला जाता है तो ज़रा गौर सुना बेटा यहां तीन अडू है एसो टू दो है ओटू एक है तो जब क्रिया का दर तीन अडू उपन निर्भर करें तो हम कहते हैं यह थर्ड ओडर रियक्षन है याने इस रियक्षन का ओडर है थ्री इस रियक्षन का ओडर है थ्री सुरू सुरू में सुरू सुरू में यह टॉपिक थोड़ा अटपटा जरूर लगता है कई लोगों को बहुत आसान लगता है कुछ लोगों बहुत जटिल लेकिन अभी कहानी बाकी है ध्यां से सुनना अभी तो मैंने सिर्फ कुछ सिंपल एक्जामपल लिये है पर अब जो एक्जामपल आने वाले हैं वो बहुत कठीन है तो अब फिर से आपके दिमाग में यह बात बिठा दू किसी भी रियक्षन का जो स्पीड होता है जो दर होता है वो कितने सारे अडवों पर निर्भर करेगा कितने सारे अडवों के सांधरता पर निर्भर करेगा उसी को बोलते हैं बेटा कोटी पहले इसका स्क्रीन शॉट लिजे फिर मैं आपको जो अनस्पेक्टेड एक्जामपल से वो बताऊंगा ठीक है आगे बढ़ते हैं तो अभी तो मैंने आप लोगों को कुछ बेहत साधारान एक्जामपल बताए हैं पर अब कुछ इस्पेशल एक्जामपल देखो बेटा अब देखना मैं क्या बता रहा हूँ पहले फिर सवही लेता हूँ PCL5 जब तूटता है तो PCL3 और CL2 बनता है अब रियेक्शन का जो स्पीड है वो PCL5 पे निर्भर कर रहा है और क्योंकि इस रियेक्शन में एक ही अडू के ऊपर क्रिया का दर निर्भर कर रहा है तो हम कहेंगे इस रियेक्शन का ओडर है 1 अच्छा जी इसको ऐसे भी लिखते हैं ने बेटा यह देखो समानुपाती के चिन हटाओगे तो यहाँ पर इस थरांग आ जाएगा दर इस थरांग बोलते हैं इसको अच्छा जी अगला एक्जामपल देखो अगर मैं H2 और BR2 को क्रिया कराऊ तो 2H 2HBR बनता है इसमें क्रिया कदर आप देख सकते हैं कि बेटा H2 और BR2 दोनों पर निर्भर कर रहा है तो इसमें हम इस थरांग लाएंगे तो यह इक्वेशन आपको ऐसा दिखाई देगा और आप कहेंगे कि रियेक्शन का स्पीड दो अड़ू पर डिपेंड कर रहा है तो इसलिए इसका ओडर होगा 2 लेकिन अब तीसरा एक्जामपल देखो बेटा 2NO प्लस O2 गिवस 2NO2 इस बार क्रिया कदर कैसे लिखेंगे यह देखो NO और O2 मैं बता चुका हूँ आप लोग को कि सामने में जो कोफिशेंट होता है वो पावर में चला जाता है वो पावर में चला जाता है उपर पावर में चला जाएगा तो अब जो मैं बताने जा रहा हूँ उसको ज़रा गौर से सुनिएगा यह बता बेटा इस बार ओडर क्या आया इस बार order क्या या 3 हा सुना ध्यान से मैं क्या बता रहा हूं यह बताओ यहां पर यहां पर पावर में कुछ नहीं है यहां पावर में कुछ नहीं है यहां पावर में 1 है तो order हो गया 1 यहां पावर में कुछ नहीं है यानि 1 है यहां पावर में कुछ नहीं है यानि की 1 है याने की order ज ही कह सकते हो कि किसी भी किसी भी reaction में सांधृत का जो पावर होता है उसको जब योग किया जाए तो जो value आता है उसी को बोलते हैं बटा order ध्यादतना कीशिवी reaction में rate represent करते हैं वक्त सांधृत्ता के उपर में जो value होता है उसको अगर आप एड करोगे तो जो वैल्यू आएगा इसी को बोलते हैं बेटा ओडर देखो ना आपने आप परिभाशा में लिखा हुआ है दिखर आपको अभी क्रिया की कोटी दर नियम में सांधरता राश्यों को के घातों का योग कैसे किया मैंने यह देखो तो 2SO2 प्लस O2 गेवस 2SO3 आपने जब दर नियम लिखा अच्छा दर नियम क्या होता है सुनना दर नियम क्या होता है जब हम ऐसे लिखते हैं रेट इक्वल टू के SO2 और O2 और और वहाँ सामने 2 है यहाँ 2 आ जाएगा यहाँ सामने कुछ नहीं है तो 1 आ जाएगा तो सुनना बेटा यह जो मैं लिखा हूँ ना यह जो मैं लिखा हूँ इसी को बोलते हैं इसी को बोलते हैं दर नियम लिखना कोई आपसे बोलेगा ना दर नियम लिखो त से लिख देना तो इसका मतब क्या समझे क्या समझे कि यहां पर यह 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 यांनिकि घात में जो value होता है, उसको योग करने से क्या निकलता है औभिक्रिया की कोटी निकलाती है, तो बताओ, इस सांध्रतक घात में क्या था? 2, इस सांध्रतक घात में क्या था? 1, जो 2 plus 1, that is 3, तो इस reaction का order हो गया 3, तो order यानि कि कोटी को परिभाशित करने के कई तरीके हैं पहरा तरीका उपर वाला कैसे कहोगे किसी भी reaction का दर कितने सारे अड़ों पे निर्भर करेगा उसको बोलते हैं बेटा कोटी या फिर आप ऐसा कह सकते हो दर नियम लिखते वक्त सांधरता के सांधरता के घात में या दोनों परिभाश आपको दिमाग में ले करके चलना हैं ओके हां तो कैसा आपने इसका screenshot ले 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 बेटा यह कितने नंबर काता है यह चैप्टर है न यह पूरा निमेरिकल से भरा हुआ है यह इस चैप्टर में थेयोरी जादा नहीं है बेटा इस चैप्टर में थेयोरी ज्यादा नहीं है पूरो निमेरिकल ही निमेरिकल है आज जो बता रहा हूँ ना बस इतना ही थेयोरी है अब अगले क्लास से देखना पूरो निमेरिकल ही भरा हुआ है चलो वापस आते हैं तो अभी मैंने आपको बताया कि किसी भी reaction का दर नियम लिखते वक्त सांधरता के पावर में जो value होगा उसको योग करने से जो मिले उसे क्रिया का कोटी कहा जाता है अच्छा ठीक है लेकिन अब कुछ बेहत important उदारन देखो जरा यहाँ देखना एक उदारन है अगर मैं शक्कर को जरा गौर से सुनियागा अगर मैं शक्कर को पानी में घोल दूँ तो ब यहाँ पर क्रिया का दर लिखों तो कैसे लिखोंगा शुगर और वाटर करेक्ट अब आपको बताना है पहला प्रस्न इस इस रियक्षन का आडविक्ता कितना होगा आडविक्ता बताओ इस रियक्षन का आडविक्ता कितना होगा तो आडविक्ता बहुत सिंपल है जितने अडू भाग लेंगे उसी को बोलते है बेटा आणविक्ता तो आणविक्ता का मान होगा टू अब आपको बताना है दर कितना होगा तुम्हारे ही साब से कोटी कोटी कितना होगा इस रियक्षन का कोटी कितना होगा अग्यक्राइब पिन्हे दिफ्शक्राइब अब बटाव बटा कोटी कितना होगा आप लोगों ने export टूए अब गौडै क्या होता है कोटी क्या होता है किसी भी reaction का जो speed है किसी भी reaction का जो speed है वो किसके उपर depend करेगा उसी को बहुते हैं बिटा कोटी अब तुम से मैं एक प्रस्ण पूछ रहा हूँ जरा गौर से सुनेगा एक छोटा सा बरतन है एक बड़ा सा बरतन है और एक बहुत बड़ा सा बरतन है तीनों बरतन में मैंने पानी ले लिया तीनों बरतन मैंने पानी ले लिया और अब मैं तीनों बरतन के अंदर एक एक चम्मच शक्कर डाल दूँगा मैं तीनों के अंदर एक एक चम्मच शक्कर डाल दूँगा तीनों में मैंने शुगर मिला दिया एक एक चमच अब आपको बताना है किस बरतन में शक्कर जल्दी घुलेगा किस बरतन में शक्कर जल्दी घुलेगा मुझे आंसर देंगे प्लीज आपको बताना है कि इन तीनों में से किस बरतन में जो शक्कर है वो जल्दी घुलेगा आ आपके हिसाप से सुनैना जी कह रही है तीसरे वाले में रामकृष्णा कह रहे हैं पहले वाले में सुनैना तीन विग बरतन में जरक गौड सुनना तीनों में पानी का घुलने का स्पीड सेम होगा याने की पानी का माफ कीजे शकर का पानी में घुलने का स्पीड पानी पे निर्भर नहीं करता आप करक देख लेना आपको चम्मच नहीं घुमाना है बस चुप चाप से डाल के छोड़ देना है तो बेटा आप देखेंगे तीनों में शकर समान रूप से घुलेगा तो क्या समझे शक्कर का शक्कर का पानी में घुलने का स्पीड शक्कर पर पानी पर डिपेड नहीं करता तो यह बताओ बेटा मैंने कहा मैंने कहा शक्कर का पानी में घुलने का स्पीड पानी पर निर्भर नहीं करता तो यहां पावर में 0 लिख दूँगा मैं पावर में 0 लिख दूँगा, अब बताओ, अब order कितना हो गया, अब order हो गया बेटा, 1 order हो गया 1, लग रहा था कि 2 आएगा, लग रहा था 2 आएगा, पर order हो गया 1 order हो गया 1, है न, अच्छा, और example दिखाता हूँ, और example दिखाता हुँ, यह वाला उधारण देखो जानते हो यह एकडम सर्टिक एक्जामपल है जरा गौर से सुनना जानते हो बेटा जब एमोनिया को गर्म किया जाता है जब एमोनिया को गर्म करते हैं तो यह N2 बन जाता है और H2 बन जाता है अब मैं आपसे पुछूँँगा कि चलो दर नियम लिख के बताओ चलो दर नियम लिख के बताओ अब मैं एक ही प्रश्ण पुछूंगा आप लोगों से आप लोगों के हिसाब से यहाँ यहाँ पावर में क्या लिख को यहाँ यहाँ घात में क्या लिख को जल्दी बताईए सुनना अब आंसर क्या है बेटा सुनना अब आंसर क्या है जानते हो यह एक्सपेरिमेंट से पाया गया है कि एमोनिया गौर से सुनना एमोनिया का जब सांधरता बढ़ाया गया तो रियक्षन का स्पीड नहीं बढ़ा और जब एमोनिया का सांधरता कम किया गया तो एमोनिया का स्पीड कम नहीं हुआ याने की ammonia का N2 और H2 में परिवर्तित होने का जो speed है वो ammonia के सांधरता पर निर्भरी निकरता ammonia के सांधरता पर निर्भरी निकरता याने power में होगा 0 तो इस reaction का कोटी होगा बटशूनिय तो देखो हमको क्या लग रहा था? कि power में आएगा 2 पर क्या आगिया? 0 तो एमोनिया का जो मात्रा है एमोनिया का मात्रा एमोनिया का सांधरता है वो दर को प्रभावित नहीं कर रहा है तो बेटा नियम क्या कहता है कि दर को प्रभावित करने माले कारक कितने हैं तो यहां आपने देखा कि एमोनिया का मात्रा ज्यादा लो या कम लो speed में बदलाव नहीं आ रहा है मतब reaction का speed ammonia के concentration पर dependent कर ही नहीं रहा है कहराएगा zero order reaction ठहरिए अभी और आपका दिमाग घुमाता हूँ अभी और आपका दिमाग घुमाता हूँ अभी कुछ लोग का दिमाग जो है वो घूमना चालू हो चुका होगा अभी और घुमाता हूँ थोड़ा सा अगला एक्जामपल देखो जड़ा इस एक्जामपल को देखना यह देखो एसिटल डिहाइड को हीट करते हैं तो एमोनिया और कार्बन मोनोकसाइड बनता है अच्छा जी चलो बताओ अब अगर मैं यहाँ क्रिया का दर लिखूं दर नियम लिखूं बस एक ही प्रश्ण पुछूंगा तुम्हारे हिसाब से यहाँ पावर में मुझे क्या लिखना च लिखूं अब तुक कही मारोगे मुझे पता है तुक कही मारोगे क्योंकि आपके पास कोई दूसरा उपाए नहीं है बेटा जानते हो यहाँ क्या आएगा पावर में अब इसको देखके आपको दिमाग ठंड़ा पड़ जाएगा यहाँ पावर में आता है थ्री बाई टू लह अब क्या करें यह तो कुछ भी हो रहा है भाई बुझे मालूम है क्या सब्सक्राइब कुछ भी कुछ भी हो जा रहे हैं यहां हमको लङड़ अहोगा तू आ गया वन यहां सोच रहुं और ऑडर आ गया थ्री भाई टू अब तो मेरा पूरो दिमाग घूंचुका है थिसे अब्सुना इसका इलाज क्या है बेटा मैंने क्या बोला है यह डापिक चल रहा है यह बोड एक्जाम का इस चे इस reaction का कोटी कितना होगा आप अपने साब से आंसर दो इस क्रिया कोटी कितना होगा अपने साब से आंसर दो तो बेटा ये चेप्टर तीन दिन तक क्या चलेगा गौर से सुनना मैं क्या बता रहा हूँ आपको पता है ओडर पता करने का यानि कोटी पता करने का तीन मैथड होता है तीन मैथड यानि कि आने वाले आने वाले दो तीन दिन तक हम यहीं सीखेंगे कि पावर में क्या आए अरे भाई अगर किसी रियेक्शन को ही देख के कोटी निर्धारित कर दिया जाता तो आप इन तीन दिनों तक क्या पढ़ोगे आगे तो गौर से सुनना गौर से सुनना क्रिया यह देखो दिख रहा है प्रारंभिक वेग विधी समकलन विधी अर्ध आयूकाल यह सब विधियों के नाम है जो क्या ग्यात करने में मदद करेगा कोटी तो बेटा कहानी का सार यह है कि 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 किसी रियेक्शन को देख के उसा कोटी पता नहीं चलता है ना आप देखो ना अभी जो मैंने उदारन बत पता चलेगा कि कि किसी भी कॉंसेंट्रेशन के पावर में क्या आएगा तो यहीं सीखने में आपको तीन दिन लगेंगे बेटा तो यह इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट टॉबीक है और अब इन सभी उदारन को देखने के बाद इतना तो आप समझ गए ना कि मैं जब भी पूछूंगा किसी रियक्षन को सामने रखके कि बता पावर में क्या होगा तो फट से मत बोल देना टू होगा वन होगा जी नहीं ऐसा मत बोलना तुमसे जब पूछूंगा कि बताओ बेटा पावर में क्या होगा तो तुम कहना हमको नहीं पता सर पावर में तो आने वाले तीन दिनों तक मैं आपको बस यहीं सिखाऊंगा कि किसी भी सांधरता के घात में जो वैल्यू आता वो कैसे आता है हमें कैसे पता चलेगा किसी रियेक्शन को देख के किसी कोटी कितनी होगी अब एक बार थोड़ा थोड़ा याद दिला दिला देता हूं मॉलिकुलारिटी हमको सिर्फ ये बताता है कि किसी भी अभिक्रिया में कितने सारे अडू भाग लेंगे है ना तो जब भी किसी रियेक्शन में एक ही अडू भाग लेगा तो हम कहते हैं उस रियेक्शन का आणविक्ता यानिकी मॉलिकुलारिटी है वन जब किसी में 3 molecule भाग लेते हैं तो हम कहते हैं ऐसे reactions का molecularity होगा 3 यानि आडविक्ता होगा 3 तो आडविक्ता कोई बहुत कठिन topic नहीं था आडविक्ता हमें सिर्फ ये बताता है कि किसी भी reaction में कितने अड़ू भाग लेंगे बस correct इसके बाद उसके बाद आया कहानी में तुष्ट जब ये topic हमारे सामने आया ये topic क्या था ये topic इसने हमारा पुरा दिमाग घुमा कर दिया था पिछले class में आपको याद होगा बेटा तो हमने यहां पर क्या पढ़ा था अभी क्रिया की कोटी क्या होगी तो अभी क्रिया की कोटी होती है किसी भी reaction का जो स्पीड है वो कितने सारे अड़ों के सांधरता पर निर्भर करें उसे बोलते हैं अभी क्रिया की कोटी और आपको मैं उदारन याद दिला हूँ चलो एक बार मैं सारे उदारन आपके सामने रखता हूँ ये देखो PCL5 जब टूटता है तो PCL3 और CL2 बनता है इसके लिए अगर दर नियम लिखेंगे दर नियम किसको बोलते हैं बेटा यह देखो जब हम ऐसा लिखते है ना इसी को बोलते हैं दर नियम लिखना तो अब यह बताओ यहाँ पर एक ही रियक्टेंट है तो जब रियक्शन का द परिभाशा है एक और परिभाशा है अभी क्रिया की कोटी ग्यात करने के और परिभाशा है किसी भी सांध्रता राशियों के घातों में जो वैल्यू होता है उसी को हम बोलते हैं बेटा कोटी यह सांध्रता है यह सांध्रता है और सांध्रता के घात में क्या लिखा वन इस कि एक राया घ्या गया स४ष समय मार्षाे बना चाहिबना। इसमें दर्नियम जब मैंने लिखा तो कैसे लिखा बेटा यहा था एच ठू अर यहा था आई टू अब जल्दी बताओ सांधारता के सांधारता के घात में क्या मान हैं यह जहाँ तो किसी भी सांधरता के घात में यानि पावर में जो वैल्यू होता है उसको जब हम योग करते हैं एड करते हैं तो सब ठीक चल रहा था यहां तक तो सब ठीक चल रहा था अगला उधारन सामने आया यह वाला उधारन बेटा यह देखो तो 2SO2 प्लस O2 जब आपस में क्रिया करते हैं तो 2SO3 बनता है इसके लिए क्रिया का दर नियम कैसे लिखे थे रेट इक्वल टू के एस O2 और O2 और जल्दी पताओ घात में क्या लिखूंगा बेटा यहां लिखूंगा टू और यहां पर वन यहां टू लिखे यहां वन है तो ऑडर क्या हो जाएगा ऑडर हो जाएगा 2 प्लस 1 जैट इस 3 तो मैंने क्या बताया है किसी भी सान्धरता क घात में जो वैली होता पावर में जो वैली होता उसको योग करने से कोटी निकल आता है लेकिन अभी तरह सब ठीक अच्छा लग रहा है एजी लग रहा है कि भई हमको तो पता चल जा रहा है हमको तो पता चल जा रहा है कि पावर में क्या आएगा लेकिन अब आपको मैं क इस्टर बोलते हैं जब इसको जल के साथ करिया कराते हैं तो यह बनाता है और बनाता है इसके लिए अगर तुम दर नियम लिखोगे तो आपका दिमाग ठंडा पढ़ जाएगा आपको पता चलेगा कि आप CH3, COO, CH3 को लिए हो और यहाँ पर H2O को लिए हो पर बेटा इस अभी क्रिया में दो-दो रियक्टेंड पार्टिसिपेट कर रहे हैं इसको बोलते हैं इस्टर और H2O पर आपको पता है इस रियक्षन का जो सांधिरता है उसके उपर किस प्रकार से क्रिया का दर डिपेंड करता है तो मैं बता दूँ, इस्टर जब पानी के साथ reaction करता है, तो acetic aml और alcohol बनाता है, लेकिन इस reaction का जो speed है, वो gel की उपर निरभर नहीं करता है, सिर्फ इस्टर की उपर निरभर करता है, तो बिटा हमको लग रहा था, हमको लग रहा था कि order आएगा 2, पर order क्या हो गया 1, order क्या की उपर निरभर करेगा की निरभर करेगा, बताओंगा, पहले आगे बढ़ते हैं, पहले आगे बढ़ते हैं, चलिए, अगले उदाहरण के तरफ चलो, अभी तो रुको, अगला उदाहरण है ये वाला, आपको याद है मैंने पिछले class बताया था, जब ammonia को हम गर्म करते ह हैं, तो N2 और H2 बनता है, और इसके लिए दर का नियम लिखूंगा, तो कैसे लिखूंगा, ये देखो ऐसा, rate equal to के नियम के हिसाब से, नियम के हिसाब से मैं तुम से पूछूंगा, चलो बताओ बेटा, यहाँ यहाँ घात में क्या लिखूं, तो तुम कहोगे, सर यहाँ तुम लिख रहे हैं, तो घात में टू लिख दो, पर आपको याद है, पिछले क्लास में मैं बताया था, मैंने बताया था कि एमोनिया का, जब सांध्रता बढ़ता है, तो स्पीड नहीं बढ़ता, और जब सांध्रता कम करता हूं, तो स्पीड कम नहीं होता, याने कि पुरण जीरो तो इन सभी उदारं कुम पहले बता चुका उँटो पिछरे क्लास के इन सभी उदारंब को देखते हुए ये पताершा Сबी आघा जागी और एक और वहांगा भयाना की एक्जामपल दे कीघिया को जब हम गर्म करते हैं तो CH4 और CO बनता है तो इसमें क्रिया का दर कैसे लिखूंगा नियम के हिसाब से मुझे यहाँ पर घात में वन लिखना चाहिए क्योंकि यहाँ पर एक अडू है पर बेटा इसके घात में आता है 3 by 2 अब यह कैसे आ गया यह भी उदारण मैंने पिछ लिखने के बाद अंत में हमने यह निसकर्स निका रहा था कि घात में क्या आएगा घात में क्या आएगा वो कभी भी रियेक्शन को देखके पता नहीं चलता घात में क्या आएगा वो कभी भी रियेक्शन को देखके पता नहीं चलता तो आज मैं आपको यहीं सिखाऊंग कि किसी भी अभिक्रिया में जो सांधरता होता है उसके पावर में जो अजीबो गरीव वैल्यूस आ रहे हैं वो कैसे आते हैं हमें कैसे पता चलेगा यहां 3 by 2 होगा हमको कैसे पता चलेगा यहां 0 होगा यही तुम्हें आपको सिखाने वारा हूं बेटा जो लोग पिछला क् उत्पात बनाता है और मैं आपसे पोलूँगा दर नियम लिखके बताओ तो बेटा दर नियम आप कैसे लिखेंगे आपको मैं पूछ रहा हूं चलो और कितना होगा बताओ मैं पूछूंगा यहां पावर में क्या लिखूं तो कुछ लोग सोच रहे होंगे सर यहां 2 बिख दो कि पर बेटा ऐसा नहीं होगा अभी कुछ एक्जांपल देखेनें आप लोगोंने क्या देखा कि यहां घात में कुछ भी हो सकता है तो कुई आपसे पूछे गा और तुम कहना हमको नहीं पता सर कुछ भी कुछ भी हो जाता है तो यह काम करते हैं पावर को X और Y लिग देते हैं तो बेटा अगर आपके सामने कोई reaction आ जाए गौर से सुनना क्या बता रहा हुँ मैं अगर आपके सामने कोई reaction आ जाए और तुम से कोई पूछेगा चलो बताओ इस reaction का order क्या होगा कोटी क्या होगी कोटी क्या होगी तो फट से reaction को देखके मत बता देना कभी भी reaction को देखके कोटी मालूम नहीं चलता पावर में क्या आएगा वो आपको निकालना सीखना पड़ेगा तो आज के class में मैं यही तो सीखाने वारा हुँ बेटा कि किसी भी सांधरता के घात में यह जो value आता है वो कैसे निकलता है क्योंकि उसी से तो आपको कोटी पता चलेगा तो चलिए आज जिस विधी का हम प्रयोक करने जा रहे बेटा उस विधी का नाम है प्रारामभिक दर विधी आज हम जो प्रारामभिक दर विधी दूसरा समाकलन वेग विधी तीसरा ग्राफिय विधी बेटा यह तीनों विधी अलग अलग हालातों में उप्योग में लाया जाता है कैसे जब भी आपके सामने कोई ऐसा रियक्षन आ जाए जिसमें दो रियक्टेंट भाग लेंगे तो यह विधी का प्रयोग होता है जब भी किसी रियक्षन में एक रियक्टेंट भाग लेगा तो यह विधी होता है और जब कितना भी कितना भी रियक्टेंट आप लेलो बहुत सारे रियक्टेंट जब आ कि कब कब कौन सा विधी हमें प्रयोग में लाना है यह भी तो पता होना चाहिए आप लोग को तीन विधी हैं तो बेटा प्रारामभिक वेग विधी तब प्रयोग में लाया जाता है जब आपके रियक्शन में दो रियक्टेंट भाग लेंगे अगर एक रियक्टेंट भाग लेगा तो यही विधी फिलाल आज तो हम इस विधी को पढ़ने वाले हैं इस विधी को पढ़ने वाले हैं पहले इसका स्क्रिंशॉट ले लो फिर कहानी को मैं आगे बढ़ाऊंगा हाँ तो अब सुनेंगे ध्यास से तो अब हम क्या करने वाले हैं प्रारंभिक दर्विधी पढ़ने वाले हैं अब यहां क्या क्या लिख्रें मैं बताऊंगा पहले क्लियर कर दूँ दिस मैथाद इस यूज वैन तू रियक्टेंट आर पार्टिसिपेट इन रियक्शन इस मैथाड इस यूज वैन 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 तू रियक्टेंट आर पार्टिसिपेट इन रियक्शन जब भी किसी रियक्शन में जब भी किसी रियक्शन में जब भी किसी रियक्शन मे दो reactant भाग लेंगे तब इस method के यूज़ करते हैं एक पर इसका भी screenshot लो फिर आगे बढ़ता हूँ बैटा में ये विधी तब प्रयोग में लाया जाता है जब reaction में दो reactant participate करेंगे ठीक है ठीक है अब उपर में क्या क्या लिखा है चलो उसको समझते हैं यहाँ पर जो statement लिखा है उसका ज़र मतलब समझा दूँ यहाँ यह लिखा है कि पहली बात तो यह कि यह विधी हम तब प्रयोग में लाते हैं जब दो reactant होते हैं दो reactant होते हैं अब इसमें करना क्या होता है जब आपके सामने दो reactant आ जाए तो करना यह होता है आपको किसी एक reactant का सांधरता को इस्थिर रखना है और दूसरे reactant के सांधरता में परिवर्तन लाना है और आप यह काम बार बर करेंगे जब आप यह काम बार बर करेंगे तो ऐसा data निकल के आपके सामने आएगा जिससे आपको कोटी पता चल जाएगा फिर से repeat करता हो मैंने क्या बोला सुनो जहां से मैंने क्या लिखा है पहली बात यह विधी कब प्रयोग में आता है जब दो reactant होते हैं तो जब आप पस दो reactant आ जाए तो करना क्या होता है सुनो बस करना क्या है दो reactant में से किसी एक reactant के सांधरता को constant कर दो इस फिर कर दो और दूसरे के सांधरता में परीवर्टन लाओ और असा करते रहना, करते रहना, करते रहना एक समय के बाद कोटी निकलके आपके सामने आ जाएगा अब एक कैसे होता है मैं समझाता हूँ आप लोगों को चलिए पर इसको समझाने के लिए सीधे उदारण में चलते हैं बेटा तो लीजिये पहला प्रशन आपके सामने आ गया है तो यह जो प्रशन आप देख पारें बेटा आपके परिक्षा में सेम ऐसा ही प्रशन आपको देखने को मिलेगा ऐसा टेबल बना हुआ आएगा और बोलेगा चलो बताओ चलो बताओ कि इस प्रश्ण का कोटी क्या होगा कोटी आपको पता करना ठीक है तो यह पहला प्रश्ण है आपके सामने प्रश्ण नंबर एक कि प्रस्ट नंबर-एक हम प्रस्ट नंबर एक क्रस्ट नंबर-एक रख चलो तो तो nord Вид 5 छोटा करूंग दो ना मुझे लिखने के लिए इस पैस प्राम पड़ेगा तो इसको स्कूलिक्ष ना आएगा एक टेबल बना हुआ आएगा उस टेबल को देख्या आपको बताना रहेगा कि इसका ओडर क्या है तो फटाक्सिस की स्क्रीशोट लीजिए है ठीक तो चलिए तैयार हो जाएए निमेरिकल बनाने के लिए अच्छा मैं आप से ऐसी पुछूं कि इस रियक्षन में अगर मुझे दर नियम लिखना हुआ बेटा दर नियम किसको बोलते हैं पता है ना जब ऐसा लिखते हैं इसी को बोलते हैं दर नियम लिखना यह देखो, ओ, माफ कीजिए, माफ कीजिए, यहां क्या है, मैं पहले इस reaction को थोड़ा साफ साफ लिख देता हूं, थोड़ा पास पास हो गया, ठीक से दिख नहीं रहे, ओ रियेशन ऐसा है बेटा, 2NO प्लस CL2 gives 2NO CL, ठीक है, अब मैं आप से पूछूंगा, मैं आप से पूछ 2NO और CL2, अब आपको बताना है, अब आपको बताना है, कि यहां घात में क्या लिख खूँ, जली बताईए, यहां घात में क्या लिख खूँ, पावर में क्या लिख खूँ, बताओ, सब लोग लिख रहे हैं 2 और 1 सब लोग बोल रहे हैं सब 2 और 1 लिख दो अरे बेटा अगर 2 और 1 लिख दिया तो order हो गया 2 प्लस 1 that is 3 तो इसका ये मतलब है कि तुमने सिधर reaction को देखके बता दिया घात में क्या होगा तो तुम बताओ अगर reaction को ही देखके तो ये तीन वीधि काहे काहे है है जी है जी अगर आपको reaction कोई देखके कोटी बताना था तो ये सब क्यूं पढ़ रहे हो आप ये तीन दिन लगेंगे आपको 3 से 4 दिन लगेंगे इन सारे वीध्यों को पूछा चलो बताओ इस reaction के कोटी कितनी होगी आप बीना बुद्धि लगाए बोल दिया सर टू और वन होगा तो बेटा जब टू और वन ही तुमको बताना है तो फिर इन सब क्या करोगे इन सब क्या काम है तो याद रखना किसी भी reaction को देखके कोटी नहीं बता सकते आप त जब भी आपके सामने कोई reaction आ जाए तो reaction को देखके कोटी मत बता देना बोला हमको नहीं पता सर की order क्या होगा एक्स और वाई होगा तो आज आपको मैं एक्स और वाई ही तो calculate करना सिखा रहा हूं तो प्लीज हड़ बढ़ाईएगा मत किसी भी reaction को देखके फट से order मत बत बता देना कोटी मत बता देना कुछ भी हो सकता है तो अब बताओ चले काम करते हैं बेटा आपने इसके screenshot तो ले ही लिया है थोड़ा छोटा कर देता हूं ठीक है यह वैलूस दिख रहे कि नहीं आपको ज़र मैं भी देख लूँ अरे दिख रहा दिख रहा है तो अब सुन बतार का नियम लिखते हैं ना ऐसा लिखते हैं इसको आप सूत्र मालओ और मैंने आपसे प्रस्न पूछा था कि घात में क्या लिखूं तो कहना घात में क्या आएगा हमको नहीं पता X और Y लिखो और बटा X और Y ही तो आपको ग्यात करना सिखा रहा हूँ X और Y ही तो मैं आपको ग्यात करना सिखा रहा हूँ तो यू समझ लो यह आपका सूत्र है तो N के घात में X है CL2 के घात में Y है और वही आपको पता करना है कैसे पता करो कि चलो गौर से देखना बेटा मैं क्या करने वाला हूं है याद है मैंने अभी अभी कुछ देर पहले क्या बोला था यह वीद्य इस वीद्य में करना क्या होता कई सांध्रता को इस्थिर रखके दूसरे को चेंज करेंगे तो आफो क्या करना है इन तीनों डेका में धको डे नबर वन एक्स्पेरिमेंट्टीं सब्सक्राइब तो इन टीनों एक्स्पेरिमेंट्ट यह आ स्ट्रेटा को स्ट्रेक्ट्ट पर गन्हीं इन तीनों डेटा में से किसी दो डेटा को सल्ज्ट्ट करना है ऐसे दो डेटा जिसमें यह ल एक CL2 में से किसी एक का सांथरता सधीर हो और दूसारा हो चेंज ऺहें मैं क्या बोल रहा है क्या पोल रहा है क्या पोलरों सुनहा फिल से जडिरा ध्यान से देखो जड्यास देखो एकस्पेरिमेंट उन और तू में एकस्पेरिमेंट वन और टू में बेटा एनो का सांधरता कॉंस्टेंट है इस्थिर है और सी एल टू चेंज हो रहा है देख पारे हैं आप लोग देख पारे हैं आप लोग और और एक्सपेरिमेंट नंबर एक्सपेरिमेंट नंबर वन और थ्री में माफ कीजिए एक्सपेरिमेंट नंबर टू और थ्री में एक्सपेरिमेंट टू और थ्री में एक इस्थिर हो और एक चेंज हो रहा हो तो यह आपने कि यह को क्या बतार समझ रहो ना यहां पर experiment 1 experiment one or two में experiment one or two में एनो स्थिर है CL2 change हो रहा है और experiment नमबर two or three में CL2 स्थिर है और एनो चेंज हो रहा है तो यही मैं बता रहा हूँ आप लोग को की की कैसे एक मिनट थोड़ा और छोटा कर देते हैं इसको हाँ तो चलिए तो अब मैं आप लोग को दिखाता हूँ बेटा करना क्या है तो आपको मैंने बोला था कि इसमें करना ये होता है करना ये होता है कि आपको ऐसा दो ऐसा दो एक्सपेरिमेंट लेना है जिसमें कोई एक इस्थिर हो और एक चेंज होता हो तो चलो सबसे पहले मैं एक्सपेरिमेंट नमबर वन और टू को ले लेता हूँ ये बताईए ये जो मैं लिखा था ने बेटा ऐसा rate equal to KNO और CL2 बेटा इसको अब सूतर मान लो और आपको क्या पता लगा ना कि घात में क्या होगा घात में क्या होगा तो कैसे करेंगे इसी सूतर को इसी सूतर को आप एक बार experiment number 1 के लिखो और इसी सूतर को एक बार experiment number 2 के ल experiment number 1 के लिए जहां सूनेंगे experiment number 1 और experiment number 2 के लिए इसको लिखना है तो चली start करते हैं बेटा सबसे पहले बताओ experiment number 1 के लिए experiment number 1 के लिए rate कमान कितना है rate कमान कितना है 1.2 into 10 to the power minus 4 के कमान आपको नहीं पता no कमान कितना है no कमान है बेटा 0.010 और cl2 कमान कितना है बेटा 0.010 पावर में है x पावर में है y तो देखो मैंने इसी सूतर को experiment number 1 के लिख दिया अब इसी सूतर को experiment number 2 के लिखो जली बताओ experiment number 2 के लिए rate का मान कितना है कितना है 2.4 into 10 to the power minus 4 k हमको नहीं पता है जी है जी n का मान कितना है बैटा n का मान है 0.010 और यह है बैटा 0.020 अब power में है y यह power में x अब आप क्या करेंगे इन दोनो experiments को divide कर दो भाग दे दो इन दोनों experiment को divide कर दो अब आपकी मर्जी experiment 1 को 2 से divide करो कि 2 को 1 से आपकी मर्जी अब कुछ भी कर सकते हो अब जैसिन दोनों को आप divide करोगे ध्यान देना आप experiment 1 को 2 से भी divide कर सकते हो 2 को 1 से भी divide कर सकते हो पर divide होना चीए अब जैसिन को divide करूँगा अब देखते हैं नतीज़ा क्या होगा बेटा तो डिवाइड करते ही K कड जाएगा X भी कड गया तो क्या मिला बताओ तो 1.2 इंटू 10 पावर माइनस 4 2.4 इंटू 10 पावर माइनस 4 और इस तरब क्या बचा है बेटा 0.010 0.020 और पावर में क्या लिखा है Y जब इसको डिवाइड करोगे न तो डिवाइड करने से यह आएगे बेटा 1 बाइटू इसको भी डिवाइड करने से क्या आएगा 1 बाइटू लीजिए अब हुआ क्या जब भी आप लेफ्ट साइड को और राइड साइड को डिवाइड करोगे तो कुछ भी हो जाए इक्वाइड आना चाहिए इक्वाइड करते हो और इक्वाइड करते हो और इक्वाइड आ गया तो बोल देना Y कमान 1 है तो आप क्या ग्याद कर रहे हो एक्स और वाइड ही तो ग्याद कर रहे हो लीजिए मुझे वाइड कमान मिल गया याद रखना क्या बोला था मैंने लेफ्ट साइड और राइड साइड डिवाइड करने के बाद सेम होना चाहिए इक्वाल वैल्यू आना चाहिए इक्वाल गया तो बोलते हैं और जब गलते में दोते न कि जब सेम होता है तो पावर भी सेम होता है तो बिटा बेस सेम है तो पावर यहां vion है तो य कि क्या हो जाएगा, या Si School High दीवाइट करो डिवाइट करते ही dass साइड और राइड साइड सेम आना चीज़ए बस अगर सेम आ गया तो वाइक वैली वनै ओर अगर रह सेम नहीं आया jeśli और इस तरफ और इस तरफ सेम नहीं नहीं आ मान निकल गया अब एक्स निकालना बाकि एक्स भी निकालेंगे इसक्रीशोट लीजे इसका ठीक है अब चलो आगे बढ़ते हैं तो तुम थोड़ा सा बुद्धिय लगा बेटा जब तुमने एक्सपेरिमेंट वन और टू को वन और टू को डिवाइड किया तो एक्स कैंसल मैं करके दिखाता हूं मैं आपको चलो करके दिखाता हूं अभी मैंने एक्सपेरिमेंट नमबर वन और टू लिया था वन और टू लिया था अब एक्सपेरिमेंट नमबर टू और थ्री लोगा एक्सपेरिमेंट नमबर टू और थ्री लोगा एक्सपेरिमेंट नमबर A, NO और CL2 घात में क्या होगा वही तो पता लगा रहे हैं तो चलो इसी सूतर को एक बार experiment number 2 के लिखेंगे इसी को एक बार experiment number 3 के लिखेंगे तो जल्दी बताईए experiment number 2 के लिए rate कमान क्या था? experiment number 2 के लिए rate कमान है 2.4 10 to the power minus 4 2.4 10 to the power minus 4 के आपको नहीं पता के आपको नहीं पता A, NO कमान किता है बैटा, A, NO कमान है 0.010, 0.020, 0.010 और 0.020 यह है X यह हो गया experiment 2 अब चलो experiment number 3 के लिए, experiment number 3 के लिए rate कमान किता है बैटा तो experiment number 3 के लिए rate कमान है 9.6 10 to the power minus 4 क्या है बैटा, 9.6 into 10 to the power minus 4 के आपको नहीं पता अच्छा जी, एक इतना है 0.020, 0.020, 0.020 X, 0.020 Y, फिर मैंने क्या बोला था, इन दोनों equation को divide कर देंगे, आपकी मर्जी, उपर वाले को नीचे से divide करो, यह नीचे वाले को उपर से divide होना चीए बस, अब जाए, इसको divide करोगे बैटा, तो K तो कड जाएगा, और यह भी कड गया, है ना, अब क्या बचा बताओ, इस तरह बचा 2.4 into 10 to the power minus 4, और 9.6 into 10 to the power minus 4, और राइट साइड क्या बचा बैटा, इस तरह बचा 0.010 और 0.020, अब, अब जब इसको तुब divide करोगे, अच्छा यह पावर भी क्या है बचा एक्स, तो तुम बताओ, इस बार क्या दोनों तरफ value सेम आ रहा है, जल्दी बताएंगे, क्या इस तरफ दोनों तरफ value सेम आ रहा है, नहीं आ रहा है, क्या आ रहा है, तो बचा इस त क्या इस बार left side और right side सेम है, क्या left side और right side सेम है, नहीं है, तो मैंने क्या बोला था, कुछ भी हो जाए, दोनों तरफ सेम होना चीए, दोनों तरफ सेम होना चीए, तो बचा दोनों तरफ सेम नहीं है, दोनों तरफ सेम नहीं है, तो अब आपको दोनों तरफ को सेम करना हो है सक्वायर तो तुम बताओ मैंने कहा हाँ तो सेम करते हैं छलिओ यहाँ पर मैं स्क्वायर कर देता हूँ वर्ग कर देता हूँ जैसे स्क्वाइर करूंगा तो पेटा यह तो पहले से 1 by 4 था अब यह भी चिन गया 1 by 4 तो कि देखा तुमने की स्क्वाइर करने से दोना तरफ value सेम हया धिस्क्वाइर करने से दोना तरफ eu Downs गया तो बोल देने पेटा की X का X का मान हो गया 2 तो कुछ देर पहले आपने y कमान निकाला था 1 और अभी बोल रहे है कि x कमान है 2 तो कुल मिला के कोटी यानि की order किता होगे बटा 1 प्लस 2 that is 3 लीजिए इस तरह से कोटी निकाला जाता है इस तरह से कोटी निकालते हैं मैंने क्या बोला कि कुछ भी हो जाए left hand side और right hand side सेम आना चाहिए सेम आना चाहिए माल लो एक तरफ 1 by 2 आया एक तरफ 1 by 2 आया तो सेम आ गया तो x का वैल्यू बोल देना बटा 1 है लेकिन अगर एक तरह 1 by 2 आये और एक तरह 1 by 4 आये तो यह सेम नहीं है तो इसक्वायर करने से सेम हुआ, करने से सेम हुआ, तो बोलदेने, बेटा, y का माझ धो है, तो याद रखना, याद रखना, अकर दोनों तरफ वैल्यू सेम 아जाए, तो पावर हो जाएगा 1, पावर हो जाएगा 1, और अगर दोनों तरफ वैल्यू सेम नहीं आता, न zrobi आ हैधम से दोनों सेम क्या नई इसको स्क्व्वाइर कर दो तो जीडो पॉइंट वाइंट फाइफ अगर मैं स्कॉर कर दूँ तो फैस्टा Marco यहदि भी 0.25 डिम वह गया इकवल हो गया तो स्कॉायर करने can तो ऐसे में X कमान क्या हो जाएगा जी टू हो जाएगा तो बस कहानी का सार इतना है बेटा कहानी का सार सिर्फ इतना है कि आपको एक बार ऐसे दो एक्वेशन को डिवाइड करना है जिसमें X कैंसल हो जाए Y मिल जाए फिर एक बार ऐसे दो एक्वेशन को डिवाइड करना है जिसमें y cancel हो जाए x मिल जाए बस फिर अंत में जोड देंगे लिजिए y command 1 है और x command 2 है तो overall order कितना होगे बैटा 3 इस तरह से order निकाला जाता है please screenshot ले लेंगे इसका तो किसी भी तरफ आपको square करना पड़ सकता है तयार रहेंगे इसके लिए हाँ एक बात और बता दू अगर किसी भी तरफ अगर किसी भी तरफ divide करने से value सेम आ जाए जैसे माल लो एक तरफ है बेटा 1 by 2 और एक तरफ है 2 by 2 2 by 2 अब माल लो ऐसा कुछ आ गया तो बेटा ऐसे में तो एक तरफ 1 आ गया तो अगर base 1 हो जाता है तो power 0 हो जाता है पढ़े हो ना गडित में ऐसा जब base 1 हो जाए तो power 0 हो जाता है तो किसी भी तरफ अगर divide करने से 1 आ गया तो सीधा बोल देना power 0 है power 0 इसको भी याद रखना किसी भी तरफ किसी भी तरफ अगर base 1 आ गया डिवाइट करने से तो बोल देना पावर जीरो है तो चलिए फिर इसके आधार पर अब कुछ प्रश्ट मनाते हैं एक प्रश्ट मैंने बता दिया अब मुझे लगता है अब आगे के प्रश्ट बना सकते हैं ठीक है तो लीजिए अगला प्रश्ट आपके सामने एक बाद ट् चलो एक्स वाई पता करना है आप लोगों को स्टार्ट कीजिए बनाना ध्यान देना यहां जो रियक्शन रहता है इस रियक्शन को कोई मतलब नहीं रहता क्योंकि हमको तो अलग से कोटी निकालना ही पड़ता है तो चलो बट्राई करो हाला कि आंसर मैंने लिग दिया है और जस्टिफाई किजिए कि यह आंसर सही है कि नहीं चलिए बनाइए प्लीज यहां यहां वाई जीरो आ रहे है ना समझ गया ना क्या होने वाला है इन दोनों को डिवाइट करोगे तो वन आ जाएगा वन आ जाएगा तो पावर जीरो हो जाएगा आ गया ठीक तो कुल ओडर कितना होगे बटा तो कुल कोटी कुल कोटी इसमें हो जाएगा वन तो आपको प्रस्ण में ऐसी टेबल बना हुआएगा चीनता ना करे और यह ऐसे प्रस्ण बहुत आते हैं एक्जाम में आगे सबका ठीक चलो बदाई हो अगला प्रस्ण देखते हैं चलो एक और प्रस्ण आपके सामने हैं चलो ट्राइ करो इसको यहां भी होई है बेटा यह एक्स का मान है यह वाई का मान है बनाओ ओडर याने की इसमें कोटी कोटी 3 दिखा रहा है 3 मतलब पक्का एक्स और वाई का योग 3 आएगा प्लीज जश्टिफाई कीजिए कंफर्म कीजिए यह सच में ऐसा है की नहीं सच में ऐसा है की नहीं एक बार इन दोनों को डिवाइट करेंगे तो एक्स कैंसल हो जाएगा फिर एक बार इन दोनों को डिवाइट करेंगे तो वाई कैंसल हो जाएगा ऐसी करते हैं ना चलो बनाओ बनाओ ऐसा दो एक्वेशन डिवाइट करना कि एक कैंसल हो जाए और में वे की मिल जाय आपको अचा इस परश्छे में यह भी लिख्या jest Arana में इसका मतलब क्या बताओंगा वे कि सतरांग उसका मतलब बताओंगा भी आपको मैं क्या मैं इस तै यहाँ मैं इस दिश्कोड कितना यह को एक्स कमान कितना रहा है वा इक मान कितना बताएंगे, तो इस वाले में बेटा आपका आया होगा, X कमान, 1 और Y कमान क्या होगा, 2, तो इससे कोटी निकल जाएगा, कोटी कितना निकल गया, 3, कोटी कितना आगा, 3, है न, कोटी कमान, कितना आगया, 3, अब इसमें वेग इस्थरान भी ज्याद करना है, और यहां लिखा है वेग नियम भी लिख के बताओ, अब वेग नियम कैसे लिखते हैं, तो बेटा वेग नियम इसको बोलते हैं न, यह देखो, वेग नियम इसको बोलते हैं, यहां क्या रहेगा? ए और यहां क्या रहेगा? बी तो बेटा वेग नियम जब लिखने को आएगा तो वेग नियम लिखते वक्त आपको ये निश्चित करना है कि घात में क्या लिखना है तो घात तुमने पता लगाली है एक्स one और वाई two तो बिटा यह हो जाएगा वन यह हो जाएगा टू माफ करो वन और टू लीजिए ओ लीजिए यह हो जाएगा बिटा वन और टू तो जब हम घात का मान सही सही रखते हैं जब हम घात का मान सही सही रखते हैं उसके बाद जब इसको लिखते हैं तो हम कहते हैं हमने क्या लिख लिखा गया तो गौर्ष सुनना अगर प्रस्ट में आएगा वेग नियम लिख के बताओ तो वेग नियम का मतलब है पहले घात पता कर लेना और घात कमान रखके इस सूत्र को लिख देना और बोलना कि हमने वेग नियम निकाल लिया अब वेग स्थरांग कैसे निकालते हैं वेग स्थरांग तो बेटा वेग स्थरांग किसको बोलते हैं सुनों वेग स्थरांग किसको बोलते हैं सुनेंगे ध्यान से वेगे स्थरांग क्या होता सुनेंगे तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ करणा क्या है तो आपको करना यह है कि यहां पर यह तो तीन डेटा है इसमें से किसी एक को सेलेक्ट कर लो किसी एक को सेलेक्ट कर लो माल लो कि मैंने यह वाले ले लिया माल लो मैंने यह वाले ले लिया तो आपको इस तीनों में से कोई भी एक ले लेना है बस फिर क्या करना है पेटा ए कमान यहां रख़ दो घात को सही-सही रूप से रखना होगा घात कमान निकाला, पावर कमान निकाला जब तक पावर कमान निकलेगा तब तक सही सही दर नियम ने लिख सकते और K का मान भी नहीं निकाल सकते तो K का मान निकालने के लिए rate चाहिए था वो आपके पास है A का सांधरता चाहिए वो भी आपके पास है B का सांधरता चाहिए वो भी आपके पास है पर जब तक घात सही सही नहीं होगा वेग नहीं निकलेगा तो इस तरह से आप के कमान निकासे के कमान मतला इसी को बोलते हैं क्या वेग इस थरांग ग्यात करना चलिए स्क्रीन शॉट लेंगे तो चलिए अब मैं आप लोगों को दो प्रस्ण और देता हूं यह आप घर में बनाईएगा या मुझे घर में बनाकर दिखाना ठीक है चलिए स्क्रीन शॉट ले लेंगे बिटा एक प्रस्ण यह है चलिए उत्तर हाले कि हलिक दिया है मैंने बस जस्टिफाइग कीजिएगा कि आपका उत्तर इससे मैच कर रहा है कि नहीं यह प्रस्ण है इसक्रीन शॉ का बहुत इंपॉर्टेन प्रस्ण है यह आपके स्कूलों के पुस्तक में भी यह दिया होगा बेटा यह प्रस्ण भी मैं आप लोग लिए छोड़ा बुद्धी लगाईएगा थोड़ा बुद्धी लगाईएगा खुश से इसको बनाईएगा कि ट्राइक बार कि यह मैं कि आप लोगे छोड़ रहा हूं आपने देखा होगा यह देखा यहाँ लिखा हुगा प्रस्ण यह कह रहा है किए के ribe में order 1 है और बी के respect में order 0 है याने कि जब आप दर का नियम लिखेंगे तो बेटा बी के पावर में 0 करेंगे बी के पावर में 0 का मतलब है कि क्रिया का दर बी के उपर निर्भर करी नहीं रहा है क्रिया का दर बी के उपर निर्भर करी नहीं रहा है तो जब क्रिया का दर बी के उपर निर्भर करी नहीं रहा है तो बी कुल लिखो तो भी ठीक ना लिखो तो भी ठीक याने कि ये वाला कॉलम कोई काम करी नहीं है ये वाला कॉलम है बेटा ये कोई काम करी नहीं बी जो है पूरा कॉछम आमके कौपके कुछ क्योंकि क्रिया कादर बी के शान्स तताप निर्भार करी नियरा है, आपको भी को नेगलेट करदेना है, अब कहानी को आगे बढ़ाओ, अब आपको क्या करना है, अब प्रस्थ ये सांस में क्या पूछा है? यहां थोड़ा किसा गया यहाँ मैं स्थोड़ा सा ठीक करता हूँ एक में दुकोंने प्लीज g poster प्लीज फ्लीज थोड़ा सा सहयोग करेंगे मैं इसको थोड़ा सा ठीक से लीक देता हूं बटा यहां कीज़ा गया हुआ है हाँ असल में असल में यह एक आमान है यह जो है ना यह में यह एक आमान है यह बी का मान है और यह रेट के मान है और मैंने कहा कि भी शून यह लिखा हुआ है तो बी से आपको कोई मतलब नहीं याने की आपको इनसांधरताओं से कोई कोई मतलब नहीं है इससे मतलब नहीं है यह बी है यह बी का है थोड़ा खिसक गया है सहोग करेंगे इससे आपको कोई मतलब नहीं है तो बैटा आपका सूतर क्या बन गया रेट इक्वल के के निकालो गोला है तो के निकालना है आपको के कमान निकालना है तो बटा के कमान निकालने के लिए आपको रेट चाहिए और ए चाहिए दर चाहिए और ए चाहिए तो देखो किसी में ए कमान गायब है तो किसी में दर कमान गायब है सिर्फ पहले एक्सपेरिमेंट में ए क लिए दर किता दिया है पहले वाले एक्सपरिमेंट में 2 x 10 to the power minus 2 k का मान आपको ग्याद करना है a कितना है 0.1 लीजिए आपको k का मान मालूम चल गया तो पहला हल हो गया पहला हल हो गया पहला हल हो गया अब बोल रहा है कि एक्सपरिमेंट नमबर 2 में a का मान किता होगा a a का मान किता होगा तो क्या करोगे अब एक्सपरिमेंट नमबर 2 में आते हैं तो बटा एक्सपरिमेंट नमबर 2 में सूत रहे फिर से rate equal to k और a तो एक्सपरिमेंट नमबर 2 में एक्सपरिमेंट नमबर 2 में आपको इस खाली जगह को भरना है, यानि A कमान निकाला, बस क्या करोगो बटा, ये जो K कमान निकाला हो, उसको यहां रख देना, K कमान यहां रख देना, और rate कमान, rate की तदिया है, 4 into 10 to the power minus 2, K तो आप निकाल चुके हो, और A कमान आपको ग्यात करना है, लीजिए ये experiment 2 था, ठीक वैसे ही, अब चलते हैं बटर experiment 3 में experiment 3 में फिर से सूतर हमारा क्या है rate equal to k और a तो experiment number 3 में experiment 3 में a command दिया है dar command पूछ रहा है dar command पूछ रहा है a command दिया है माफ कीजिए a command दिया है a command दिया है और आपको dar command पूछ रहा है तो बस इसमें दर कमान पूछड़ा है के कमान फिर से जो उपर में निकाले होना उसी को यहां रख देना और A का वैलू किता दिया है बेटा 0.4 तो बस करना क्या है आप लोगों को एक बार एक बार आपको के कमान निकालना है उसी के को सब में अपलाई करते हुए अलग-अलग एक्सपेरिमेंट में दिये हुए खाली स्थान को भरना है बोलिये बन जाएगा ये बोलिये बन जाएगा बन गया गूड चलिये तो अब कहानी को आगे बढ़ाते हैं बेटा वापास चलते हैं अब हम आज जो है समाकलन वेग विधी देखने वाले हैं तो अब देखते हैं इस विधी के माध्यम से क्रिया की कोटी कैसे ग्याद की जाती है यह जो विधी है यह पूर्ण रूप से सूत्र आधारी था मतलब कि यहाँ पर आपको कुछ फॉर्मूला अब जलत गौर से सुनेगा मैं आपको बता चुका हूं कि यह जो अलग अलग विधिया होती है अलग अलग विधी कप कप प्रयोग करते हैं मैं आपको बता चुका हूं प्रारंभिक दर विधी हम तब प्रयोग में लाते हैं जब रियक्षन में दो रियक्टेंट होता है तब इस विधी का प्रयोग करते हैं यह मैं आपको बता चुका हूँ और इस विधी का प्रयोग तब किया जाता है जब रियक्षन में एक रियक्टेंट पार्टिसिपेट करता है तो मैंने कहा कि इस विधी का प्रयोग आप तब करेंगे जब रियक्षन में मात्र एक रियक् पार्टिसिपेट करेंगे तब इस विध्य का प्रयोग करते हैं अच्छा ठीक है अब मैंने कहां इस विध्य में इस विध्य में कुछ सूत्र आपको दिये जाएंगे कुछ फॉर्मूला आपको दिया जाएगा और उसी फॉर्मूला के मतस्ते आप कोटी ग्याद कर पाएंगे तो चलिए पहले काम करते हैं मैं आपको सारे formula बताएता हूँ बेटा सारे formula आपको बतादू फिर numerical कैसे बनाएंगे वो बताता हूँ चलिए फटा फट यह formula लिखें बेटा तो यहाँ जो सूत्र हम प्रयोक करेंगे वो यह है k equal to 2.303 t log a not by a यह एक सूत्र है k equal to 2.303 log log a upon a minus x यह एक सूत्र है k equal to 2.303 log p not 2 into p not minus p t लीजिए यह एक सूत्र है तो बेटा मैंने कहा इस विधी से कोटिक याद करने के तीन सूत्र होते हैं हाला कि यह तीनों सूत्र एक ही हैं यह तीनों सूत्र एक ही हैं बस अलग अलग तरीके से इनको प्रयोक करते हैं अब ये सूत्र कहां से आया ये आगे आपको बताया जाएगा ये सूत्र कहां से आया ये आपको आगे बताऊंगा पहले आज एक लास में हमको numerical complete करना है तो चले बटा क्रिया की कोटिक ग्याद करने के लिए आपको ये तीन सूत्र दिमाग में रखना है अब इसे कैसे करें अभी हम सारे जो कोटी उसको ग्याद कैसे किया था इसके बारे में बात करें मैं क्लियर कर दूँ अभी मैं आपको ये सिखा रहा हूं कि क्रिया की कोटी कैसे ग्याद की जाती है तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं अब इस टॉपिक को शुरू करने से पहले एक बात एकदम क्लियर कर दूं दरसली तीनों सूत्र एक ही है बेटा ये तीनों सूत्र एकी है आप देखना जब रatoriक्तों तो किसी-किसी निमेरिकल को इस सूत्र से बनाया गया होगा और उसी टाइप के निमेरिकल को इस सूत्र से भी बनाया होगा दिखेगा आपको मैंने कहा यह सारे सूत्र लगबग एक जैसे ही हैं कई प्रश्ण जो इस सूत्र से बनता है वो इस सूत्र से भी बन जाता है और कई प्रश्ण ज जब सारे formula एक ही हैं, तो पिर इसको अलग-अलग क्यों लिखा गया, मैंने क्यों लिखा तो मैं तम clear कर दो असल में होता क्या है, इस chapter में इस topic के बहुंस सारे numerical आप पुषटा खोल के देखिए आप पुस्ताख खोल के देखेंगे तापको पता चलेगा इस topic के बहुत सारे numerical है क्यों? अरे बेटा मैं पहले ही clear कर चुका हूँ कि इस topic के numerical board exam में लगभग तय है कि आएगा ही आएगा मैंने कहा इस topic के numerical board exam में लगभग decided है कि आएगा ही आएगा तो बेटा एक दो numerical तो नहीं होगा जब मैंने कह दिया कि numerical आएगा ही आएगा तो एक दो numerical थोड़ी होगा धेर सारे numerical है तो इस topic के आपके पुस्तक में बहुत सारे numerical है अब दिक्कत कहा पर आएगा? अब दिक्कत ये है कि इस topic पर based इतने सारे numerical है कि बेटा जब तो numerical बनाना चालू करोगे तो एक दो प्रश्ण बनने के बाद आपको परिशानिया आने शुरू हो जाएंगे मैंने कहा इस topic के इतने सारे numerical है जब उसको बनाना शुरू करोगे तो एक दो question बनाते ही आपको दिक्कत आना चालू जाएगा आप कहेंगे यार मैं तो सूत्र सेम लगा रहा हूँ सूत्र सेम लगा रहा हूँ पर numerical क्यों नहीं बन रहा है पर question यह है कि जब एक ही सूत्र है और numerical इतने सारे गौर सुन में क्या पता रहा हूँ जब सूत्र एक ही है और numerical बहुत सारे हैं तो एक ही सूत्र में इतने सारे numerical देने के क्या जरूरत है अरे भई एक ही सूत्र है दो चार numerical दे दो हम समझ जाएंगे पर आप देखेंगे 20-25 कोशन है आपके सिर्फ एक सूतर की उपर एक सूतर की उपर एक टॉपिक की उपर 20-25 से भी जादा numerical आपको पुस्टक में मिल जाएगा तो कोशन है जब एक ही सूतर है तो इतने सारे numerical देने का अवशक्ता क्या था तो अब सुने बड़े सा कहानी क्या है आपको याद है कक्षा 11 वी में जब आप साम या अवस्था पड़ रहे थे साम या अवस्था एक सिंपल सा फॉर्मूला था के इकवल टू उपर में आप उत्पात को लिखते थे और नीचे में रियक्टेंट को लिखते थे आप सबको मेरे को लगता है यह सूत्र जरूर याद होगा एक सिंपल सा सूत्र था बेटा एक सिंपल सा सूत्र था यह आपको याद है आपको याद है साम या इस्थरांक ग्याद करने के सिंपल सा यह सूत्र था ये आप सबको याद है ये वाला उपर प्रोड़क्ट लेते हैं नीचे रियक्टेंट लेते हैं अब तुम बताओ ये एक्टम सिंपल सा फॉर्मूला है ये एक्टम सिंपल सा फॉर्मूला है पर अगर आपने कच्छा 11 भी ध्यान से पढ़ा होगा तो इस सूत्र के उपर 30 से 40 प्रश्ण इस चेप्टर में हैं एक छोटा सा सूत्र है देख के हर कुछ समझ जाता है तो इस छोटे से सूत्र के उपर इतने सारे प्रश्ण कैसे बन सकते हैं अरे दो चार प्रश्ण देदो छोटा सा फॉर्मूला है पर फिर भी आपको याद होगा कि इस टॉपिक के उपर इतने सारे निमेरिकल बनाये थे तो अब सुनना बेटा कहानी क्या है जब फॉर्मूला एक हो और कोशन बहुत सारे तो उसका मतलब है कि उस फॉर्मूला तक पहुचने के लिए कई बहुत सारे लॉजिक का यूज करना पड़ता है मैंने कहा formula एक ही है formula एक ही है पर इतने सारे question कैसे हो गए तो बेटा उन questions के अंदर कुछ ऐसी बाते दीवी होती है जिसको नहीं समझ पाएंगे तो आप formula यूज नहीं कर पाओगे तो मेरा बस ये कहना था कि सूत्र एक ही है तो इतने सारे प्रश्ण क्यों तो बेटा इस प्रश्ण को आप इस सूत्र से बना लेंगे लेकिन इस प्रश्ण को यहां तक पहुंचाने में आपका हालत खराब हो जाएगा तो मैं आपको यहीं सिखाने वाला हूँ कि इतने सारे प्रश्ण एक ही formula पर क्यों दिया गया तो अब सुनो मैंने क्या किया है अब मैंने क्या किया है बेटा जितने प्रश्ण आपके syllabus में हैं मैंने आप लोग के लिए एक काम बहुत आसान कर दिया जारों गौर से सुनना मैंने क्या देखा कि प्रस्ण बहुत सारे हैं और सूत्र एकी है लेकिन मैंने क्या देखा कि ये तीन प्रस्ण एकी जैसा बन रहा है ये दोनों प्रस्ण एकी जैसा बन रहा है ये तीनों प्रस्ण एकी जैसा बन रहा है ये चारों प्रस्ण एकी जैसा बन रहा है तो मैंने क क्या किया इन सभी प्रस्णों में जितने प्रस्ण एक ही टाइप के थे उनको मैंने वर्गी करण कर दिया उनको मैंने क्लासिफाई कर दिया मैंने कहा कि जितने भी प्रस्ण थे उनको मैंने ध्यान से देखा और पाया कि बहुत सारे प्रस्ण एक ही एक ही टाइप के थे तो म आठ तरीकों से एकी सूत्र को एकी सूत्र को आठ तरीकों से प्रयोग में लाया जाता है पर आपको ऐसा तो लिखावान नहीं मिलेगा आप क्या करेंगे सूत्र याद करेंगे और निमेरिकल अबनाना चालू कर देंगे तो मैंने क्या देखा कि है एकी सूत्र पर सारे कोश् classify किया तो मैंने पाया कि 8 अलग अलग तरीकों से प्रश्ण को बनाया जाता तो इसलिए मैंने आपके लिए क्या किया है बेटा सारे प्रश्णों को मैंने patterns में जोड दिया है यह देखो यहां क्या लिखा है मैं आपको दिखाता है यहां क्या लिखा है pattern 1 आगे देखो pattern 2 आग तो हम коई प्रश्ण में यह अने क्या किया है सारे प्रशनों को आठ पैटर बाथ और आप देखना हम मुझता है और आपको यह की पता नहीं पता होगा तो आप Geld होना चालों जाएंगे तो हम confused ना हो इसलिए मैंने सारे प्रश्णों को आठ तरीकों से वर्गी करन कर दिया और आप देखना एक भी निमेरिकल में आठकोगे आप सारे निमेरिकल बनाओंगे तो बेटा इस चैप्तर का यह जो टॉपिक है जब डिसाइडेड है जब यह डिसाइडेड है कि इसका निमेरिकल आएगा ही आएगा जब यह डिसाइडेड है कि इस टॉपिक का निमेरिकल आएगा ही आएगा तो हम कहीं भी चूक नहीं कर सकते हमें समझना ही पड़ेगा तो चली फिर क्लास शुरू करते हैं बेटा तो मैंने क यह तीनों सूतर हैं 1ी पर मैं inकों एक नहीं मानूंगा पिसका प्रयोक करोगे कब इसका प्रयोक करोगे जब कि पिचर बताने इस सूतर से बंता होगे कही गलती नहीं होगा तो चलिए सुर्वात करते हैं तो आज जो निमेरिकल करवाऊंगा वो इस सूत्र पर आधारीत होगा तो चलिए इस पूरे टॉपिक में होता क्या है उसके बारें बात करते हैं तो अब निमेरिकल कैसे बनाएंगे लॉक टेबल सब ने विवस्था कर लिया ने बेटा लॉक टेबल की आवशकता पड़ेगी आज ओके तो चलिए पहली बात यह मैं क्लियर कर जो कनवर्ट हो रहा है प्रोडक्ट में अब इस रियक्टेंट के बारे में सोचो आपको पता है ने बेटा कि जैसे जैसे रियक्शन आगे बढ़ता है तो एक अमात्रा कम होते जाता है एक मात्रा कम होते जाता है तो चलो मैं आपके सामने यहाँ पर एक एक मात्रा लेने जा रहा हूँ अलग-अलग समय पर अलग-अलग समय पर एक मात्रा आपके सामने रखोंगा शुरू में माल लो समय है 0 फिर 5 मिनट फिर 10 मिनट फिर 15 मिनट फिर 15 मिनट और आप देखेंगे जैसे जैसे समय आगे बढ़ेगा तो सांधरता में बदलाव आएगा माल लो जब रियक्षन चालू नहीं हुआ था माल लो कि जब रियक्षन चालू नहीं हुआ था समय था 0 तब एक जो मातरा था वो है बटा 10.4 मोल प्रति लिटर जब रियक्षन चालू नहीं हुआ था तब मैंने इसे कितना मातरा लिया है 10.4 मोल पर लिटर अब जैसे रियक् 6.6 माल यह हो गया 6.4 यह हो गया 5.2 यह हो गया 4.8 आप देख सकते हैं जैसे जैसे समय आगे जाता जा रहा है तो एक अमात्रा कम होते जा रहा है एक अमात्रा कम होत जा रहा है तो आपको परिक्षा में ऐसा टेबल बना हुआ आएगा आपको ऐसा डाटा दिया जाएगा प्रस्ण में आपको ऐसा डाटा दिया जाएगा और कहा जाएगा चलो पता लगाओ इस डाटा को देखके कि क्रिया की कोटी क्या है भूलेंगे नही हम अभिक्रिया की कोटी पता कर रहे हैं मैं आपको ये सिखा रहों कि अभिक्रिया की कोटी कैसे ग्यात की जाती है तो आपको परिक्षा में ऐसा टेबल बना हुआएगा और बोलेगा चलो reaction का order पता करो, कोटी पता करो अब सुना बेटा करना क्या है आपके पास सूतर क्या है के 2.303 T लॉग A नॉट बाई A अब जड़ा इस सूतर में किस किस चीज को क्या बोलते हैं वो सुन लो बेटा ये तो पता ही आपको ये दर इस थरांग है दर इस थरांग है दर इस थरांग है है ना यहाँ पर T क्या है बेटा T समय है T समय है A नॉट का मतलब क्या होता है A नॉट का मतलब होता है प्रारामभिक सांधरता प्रारामभिक सांधरता याने की याने की शुरू में लिया हुआ सांधरता याने की जब समय का मान शूनिय होता है जब समय का मान 0 होता है उस समय जो सांधरता रहता है उसको बोलते हैं बेटा A0 जब समय का मान 0 होता है उस समय लिया गया सांधरता A0 कहलाता है और A का मतलब होता है T समय के लिए सांधरता इसका मतलब क्या होता है किसी particular time के लिए किसी particular time के लिया गया सांधरता A होता है अब चलो इसको और clear कर दूँ सुनना बेटा असल में होता क्या है 0 समय के लिए लिया गया सांधरता A0 होता है तो A0 क्या है 10.4 और किसी विशिष्ट समय के लिए लिया गया सांधरता A होता है यह सब A है यह सब A है यह सब A है तो याद रखना A not किसको बोलेंगे सुन समय के लिया गया सांधरता A not होगा और किसी विशिष्ट समय के लिया गया सांधरता A होगा फिर बिट करता हूँ, A-naught क्या होगा? शुरू में, प्रारंभिक, शुरू में, शुरू में जो आप सांधरता लिये हो, उसको A-naught बोलेंगे और A का मतलब होता है, किसी व्यक्तिकास समय के लिया गया सांधरता A होता है बस अब आपको क्या करना है? चलिए, प्राष्ण में बोला है कि इस डाटा को देख करके कोटी गयाद करो तो अब सुने बेटा कोटी कैसे गयाद करते हैं? कोटी कैसे गयाद करते हैं? आपको करना क्या है? आपको अलग-अलग समय के लिए के का मान गयाद करना है मैं आपको कोटी कैसे ग्याद करते हैं वो बता रहा हूँ सुनना आपको बस क्या करना है अलग-लग समय के लिए k का मान ग्याद करना है और फिर उसके बाद उस k के मान से आपको अंदाजा लगाना की कोटी क्या होगी कैसे बताता हूँ चलो एक काम करते हैं एक काम करते हैं 5 मिनट के लिए k का मान निकालते हैं कैसे निकालूँगे बैटाय देखो k 2.303 सूतर है t log a 0 by a चलो अभी सूतर को लगाते हैं जल्दी बताओ k 2.303 समय मैंने किता लिया है 5 मिनट 5 मिनट तो के निकाल रहो तो समय ले लूँँगा 5 मिनट log जल्दी पताओ a not command क्या होगा a not command कितना है 10.4 10.4 और a command कितना है a क्योंकि मैंने 5 मिनट लिया है तो a command क्या है बेटा 8.6 8.6 इसको हल करके हम k command निकाल लेंगे अब चलो एक काम करते हैं 10 मिनट के लिए k निकालते हैं 10 मिनट के लिए k निकालेंगे चलो 10 मिनट के लिए k निकालो बेटा 2.303 इस बार समय ले लिया मैंने 10 मिनट log a not command फिर से a not command तो हर बार वही रहे जो शुरू में था कितना बेटा 10.4 और इस बार बताओ यहां नीचे में क्या लिखों अंसर दो मेर को नीचे में क्या लिखूं एक अमान कृटन होगा एक अमान कितना होगा आरिया निलिमा सुश्मा महेंद्र आरूश ओमसंकर सेख राहूल आसिस सब ने सही आंसर दिया भीटा शभाश यहाँ नीचे होगा, क्या होगा बेटा, 6.4, अब बस इसको हल करना है, यहाँ के कमान निकाल लो, यहाँ के कमान निकाल लो, तो अब मैंने क्या किया, अब मैंने अलग-अलग-अलग समय के लिए के निकाला, अब उसका क्या करना है, तो सुनो ध्यान से, आपने पहली बार क के निकाला आपने दूसरी बार के निकाला अब कोटी कैसे पता करेंगे सुनना तो सुनना बेटा अगर दूसरी बार निकाला गया K और पहली बार जो K निकाले थे जान दीजे का इसो K1 मान लेते हैं इसो K2 मान लेते हैं तो अब सुनना जो दूसरी बार आपने K निकाला जो दूसरी बार आपने K निकाला और जो पहली बार आपने K निकाला था अगर दोनों बराबर आया अगर दोनों बार केक अमान बराबर आया तो वो बेटा बोल देना एक दिनट यह वैल्यू कितना था 6.4 हां तुभी यह बता रहा था अगर दोनों बार के कमान बराबर आत वो दना क्रिया की कोटी है एक यानि यह प्रथम कोटी क्रिया है प्रथम कोटी क्रिया है लेकिन अगर लेकिन अगर लेकिन अगर दूसरी बार निकाला गया के पहली बार निकाले गए के के दुगना आय होगा, पहले के मुकाबले, दूसरा वाला के दुग्ना आया, तो समझ गये बैटा, क्या होने वाला है, तो ऐसे, ऐसे केसे में कोटी का मान होगा, तू यानी यह, सेकेंड ओर र्याइक्शन होगा, और आप समझ ही गया होगे, क्या पताने वाला हूर? अब अगर K2 का मान K1 के तुलना में तीन गुना आया तो बिटा समझ जाएगा reaction की कोटी यानि अभी क्रिया कोटी कितने हों कि तीन तो इस तरह क्रिया का जो है हम अभी क्रिया का कोटी पता करते हैं इस तरह से हम order पता करते हैं तो गौर से सुनेगा आपको मैंने पहले ही clear कर दिया आज जो मैं numerical करवा रहा हूँ एकदम नजर अंदाज मत करना लगभगता है कि आपके board exam में आएगा और देख लो 20-25 प्रस्ण है मैं सबको अलग-अलग हिस्सों में classify करके सिखाऊंगा आपको तो चले इसके screenshot लीजिए फिर कहानी को आगे बढ़ाते हैं बेटा इस प्रकार से कोटी पता किया जाता है इस विधी में ठीक है ठीक है लेकिन अब आपको मैं थोड़ा और सरल कर दूँ चलो इसको मैं और सरल कर देता हूँ अब मैं और सरल कर देता हूँ बेटा आपको पता है इस विधी में धान सुन में क्या पता रहा हूँ इस विधी में आपके syllabus में second order और third order नहीं है आपके syllabus में इस विधी में second order और third order नहीं है सिर्फ first order आपके syllabus में है चाप किसी भी राजिय में पढ़ रहे हो आप पुस्तक खोल के देखना इसके जितने numerical हैं मैं numerical की बात कर रहा हूँ थेओरी की बात नहीं कर रहा हूँ numerical बनाते हैं वक्त आप सिर्फ प्रथम कोटी के निमेर कर बना पाएंगे तो अब इसका क्या मतलब निकला इसका ये मतलब निकला बेटा कि क्योंकि आपके syllabus में second order और third order नहीं है तो अब आपको क्या करना है बुद्धी लगा रहा हो तो क्या बोले मारा हूँ अगर प्रश्णन आया इकजाम में अगर इसका प्रश्ण आया है तो क्या करोगे एक बार पहले क्या लेना एक बार के निकाल ना पूरा हल कर तो लेना पुरा हल करके के निकाल लेना बार में शुत्र में चीजों को रख kte के का वैल्यू उतना ही लिख देना जी तब पहले लिखे थे हैं हैं एक ही बार बस के निकालना मालो एक बार के आया 0.5 तो फिर बूल देना दूसरे में भी 0.5 आ रहा है और कह देना क्योंकि क्योंकि के कमान से मारा ना समझ गया reaction first order है मैं समझ गया reaction first order तो प्रशन में पूछेगा चलो बत 0.5 है तो 0.6 लिख देना आसपास लिख देना और कहना कि मैंने देखा अलग-अलग समय में के कमान से मारा है मैं समझ गया reaction is first order तो याद रखना अगर के कमान से मैं for different time अलग-अलग समय के लिए अगर के कमान से माता है उसको प्रथम कोटी अभिक्रिया कहते हैं बेटा उस इस बात में सच्छाई है भी कि नहीं इसी को पता करने के लिए चलिए प्रशन शुरू करते हैं अरे यह क्या गया लॉक टेबल है ना आपके पास फिर भी मैं अपने तरफ से ले आया हूं भरोसा नहीं है आपका मेरे को चलिए शुरूआ आप करते हैं first pattern से बेटा पैटन में अलग अलग तरीके से निमेरिकल बनता सूथ रहे की होगा पर निमेरिकल बनाने के तरीका अलग है तो चलिए first pattern बहुत सिंपल है इसमें क्या बोल रहा है बेटा बोल रहा है कि एक टेबल दिया हुआ है इस टेबल को देख के बताओ कि वेग इस्थरांग ग्याद करो और दिखाओ की अभी क्रिया प्रथम कोटी का है प्रस न क्या कह रहा है सिद्ध करो सिद्ध करो कि ये रियक्शन प्रथम कोटी का है चलो स्टार्ट करें कैसे करेंगे कैसे करेंगे चलो एक काम करते हैं अलग अलग समय के लिए के कमान निकालते हैं अलग अलग समय के कमान निकालते हैं तो इसमें काम करते हैं बिटा हमने कोई भी दो समय चून लेते हैं एक बार 410 ले लेते हैं 410 और एक बार 1130 देखते हैं क्या होता है चलो कैसे करोगे के 2.303 समय किता लिया है मैंने 410 सेकेंड लोग जल्दी बताओ जल्दी बताओ ए नौट का मान किता होगा कोना असर देख जल्दी से बताओ ए नौट का मान किता होगा ए नौट का मान किता होगा असर दिए मेरे को प्लीज ए नौट का मान यानिकी प्राराम्भिक सांधरता कितना है 5.5 5.5 अबे सांधरता पोल रहा हूं मैं टाइम थोड़ी पूचराओं गधा सांधरता यह सांधरता तो प्रारामभिक सांधरता है 5.5 अब बताओ मैंने 410 लिया है तो 410 में सांधरता कितना है कौन 0 लिख के भेज रहा है बेटा जिरो कैसे होगा जिरो तो समय है 4 4 4 लीजि बस इसको हल करना है चलो तो हल करना शुरू करो मैं आपको लॉक्टेबल सिखा चुका हूं इसको हल करना शुरू कीजिए कैसे करते हैं चलो लॉक्टेबल निकालो इसको हल करना शुरू करो चलो मैं भी आपको मदद करता हूं बेटा 5.5 को मैं 55 इंटू 10 पर मायनस 1 ली सकता हूं न डिवाड़ेड बाई 4 चलो मैं भी आपके पीछे-पीछे कर रहा हूं आप भी करो बेटा चलो जल्दी से मैं आपके मदद कर रहा हूं आप भी अपने तरीके से बनाओं आप कैसे करेंगे आदें आपको मैं लॉउक सिखा चुका हूं आप मैं से कोई भी बच्चा आप मैं से कोई भी बच्चा लॉक्टेबल नहीं पढ़ा है तो इसकी पिछले चेप्टर में मैं सिखा चुका हो वहाँ जाके log table पढ़ लेना वहां से log table पढ़ लेना ठीक है चलो अब मैं यहां क्या करूंगा बेटा कोई भी log table नहीं पढ़ा होगा तो इसकी पीछले सर्टें'd किया है आगे बड़े बेटा अब की बताएगा यहां लॉग क्या देखूं यहां लॉग के टेबल में लॉग के टेबल में बहुत स्टी फ़ाइव का जीरो देखेंगे और यहां लॉग के टेबल में 40 का देखेंगे चलो देखेंगे मताओ 55 किदिरो कितना है चलो मैं भी देख लेता हूं 55 कर जीरो किता है भाई 55 कर जीरो चिला को 55 कर जीरो 7404 7404 तो लिख लिते है इसको लिख लेते हैं इसको एक बिनाट कितना है बैटा ये 7404 और यहाँ दो डिजिट है दो डिजिट तो 1 पॉइंट लिखेंगे और माइनस 1 और लॉक 40 का 0 कितना होता है बैटा 40 का 0 कितना होगा 40 का 0 है 6021 6021 है न यह है बैटा 6021 और यहाँ पर लॉक 4 लिखा है 4 मतब सिंगल डिजिट है तो 0 पॉइंट चलो अब इसको हल करो और मुझे बताओ आंसर कितना होगा इसे हल करेंगे और के कमान कितना होगा मुझे बताएंगे चलिए इसे हल कीजिए और कितना आंसर मुझे बताएंगे मैं भी पीछे पीछे आपे करता हूँ आप भी करो यह आ रहा है मैंने भी गढ़ना किया है हलाकि मैंने मुबाइल से किया है इसको तो 1.1383 आ रहा है अब चलो 2.303 डिवाइड भाई 410 यह भी करो बेटा मैं भी कर रहा हूँ पीछे पीछे आप भी मेरे साथ करो कितार आंसर देखेंगे 2.303 1.1383 डिवाइड भाई 410 तो बेटा मेरा आंसर आ रहा है 0.0063 याने की 6.3 इंटू 10 दिपावर माइनस 3 कंफर्म करते आपके बिएसी आ रहा है क्या मेरा तो यह आसर आया मैं आपके बिए आ रहे ना कि यस गुड़ बॉन साबाश बेटा कि आ अब काम करते हैं अब काम करते हैं यह बताओ ये बताओ तो मैंने 410 सेकेंड के लिए के निकाला, 410 सेकेंड के निकाला, अब एक काम करो, 1130, 1130 सेकेंड के लिए के निकालो, और बताओ, कितना आ रहा आपका value, यह तो एकदम सेम आएगा, यह एकदम आसपास आएगा, आसपास आएगा, अगर आसपास आएगा, तो भी उसको सेम मा थीशान कितना रहा हुँ मुझे बताएंगे जल्दीर है घुटे बटा के बन निकलके अब के टुनिकलो कि पाया गलत है कहाँ पर गलत हो गया कहाँ पर गलत हो गया है क्या तो बूझे पताई यह यह गलत हो गया क्या कुछ लोग्छे आइसार भेज रहे अच्छा 0.1384 आ रहा है अच्छा ठीक है ठीक है चामा चाहूंगा 1384 आ रहा है 0.1348 ठीक है इसी को लेकर बना लो साथ मैंने कुछ गलती कर दी होगी अब ठीक कर लो जए अступर को लिकत्पा Гण मैं बनाओ थे ठीक है यह आ रो और रहो नो मैं चेक नहीं कर रहो मैं आपको सही लेकर चलो पाओ किसे आंसर बताईं यह फाइनल आंसर आप का फाइनल आंसर ड्म क्या रहा आपका बताव बेटा तो 0.1384 आरा कह रहे हो इंटू 2.303 डिवाइड बाइ 410 अच्छो 0007 क्या स्पसा रहा हैं सर कितार बेटा आप लोको देखो तो एक बार मैं भी अभी live calculation कर रहा हूँ आपके साथ साथ ही कर रहा हूँ रुको तो बना जल्दी अगले के लिए निकालो मैं भी कर रहा हूँ आपके साथ साथ जल्दी आइसा निकाले बेटा दोनों का के कमान निकालेंगे log 40 का 0 6021 ठीक है 55 का 1 अरे हाँ यह मैंने गल्दी किया है बेटा 55 का 1 लेना था मैं 55 का 0 ले लिया हूँ ठीक ठीक इसलिए गड़ बढ़ हुआ है मैंने यहाँ पनना 55 का 55 है 0 55 ठीक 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 नहीं है आंसर ही आएगा Pachpan है ना पज़ेछीपन का 0 पज़ेशीपन का 0 कितना था 7404 वह तु लिखा हूँ ना 7404 हाँ ठीक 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 है हाँwan कान फरूर्म केरो बेटा दोनों में माहांसर से मार रहे क्या किक तु कितना रहा है जीरो निट ड्रीपल जीरो सेवन जीरो पॉइंट ट्रीपल जीरो सेवन और डूसरे वाले मासर क्या ही किस्की क्लिए कितना है क्या कमाट जल्दी पिंद पताँंगे मेर meilleur को हल करो जल्दी हल करो जल्दी कर थो ऊँदि में दो नहीं अभी शेख जी 55 का फाइफ नहीं लेंगे 550 लेंगे 555 का है नोगे बेटा के दूसरे वाले का आधार अंधार बॉयंट डूसरे आज ना थे लौसरे बाले यह तो एकदम सेम आएगा या फिर आसपास आगा डबल तो नहीं आ रहा है ना डबल आएगा तब दूसरा कोटी होगा डबल आएगा तो दूसरा कोटी अगर एकदम सेम आ रहा है या आसपास आ रहा है तो प्रथम कोटी लेकर चलेंगे हम लोग डबल तो नहीं आ रहा है न आसपास आना चाहिए या फिर एकदम सेम आना चाहिए तो आपने क्या देखा अलग अलग समय के लिए के का मान निकालो तरीका मैंने बता दिया अभी थोड़ा कैलकुलेशन उपर नीचे हो सकता है अलग अलग टैम्परेट माफ कीज़े टाइम के लिए के का मान निकालो या तो सेम आएगा या तो आसपास आएगा अगर आसपास भी आए तो सेम लेकर चलेंगे और अगर ऐसा हुआ तो बोल देना रियक्षन की कोटी रियक्षन की कोटी क्या है बेटा वन तो बताइए कि आप सिद्ध कर पा रहे हैं कि ये प्रथम कोटी है कैसी नीमेरिकल बनाओगे न तो बस इतना ध्यान रखना थोड़क के फोकस करना अच्छे से और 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 आस पास आना चीए बस ठीक है आगे बढ़ते हैं ठीक है तो चलिए अभी मैंने आपको पहला पैटन बताया अभी मैंने आपको पहला पैटन बताया अब चलिए दूसरे पैटन में चलते हैं बेटा अब दूसरे पैटन में एक शब्द लिखा हुआ है बेटा अर्ध आयूकाल अर्ध आयूकाल अब दूसरे पैटन में दूसरे पैटन में जितने निमेरिकल है जितने भी निमेरिकल है वो सारे अर्ध आयूकाल से जुड़े हुए होंगे अभी आयू काल क्या होता है सुनना ऐद आयू क्या होता है अब मैं आपको इह बता रहा हूं ज़्राग्न सुनेगा वेट आई बताओ अभी जो आपनो बना दीटा थे कुछ दिर पहले मैं आपको एक डेटा दिया था यह वाला एकदम गॉर्ट से किया आप एक चीज नोटीस कर रहे हो शुरु में आपने लिया था 10.4 जब समय 0 था प्रावभिक सांधरता एकदम आधा हो गया है आधा हो गया आधा हो गया है। देख पाले हैं आपफ लों? 55 मिनुट के बाद प्रारंभिग सांथरता आधा हो गया। तो बेटा इस समय को अर्ध आयू कहेंगे। इसी को बोलते हैं पीटा अर्ध आयू याने की हाफ लाइफ पीरियेड हाफ लाइफ पीरियंड बोलते हैं तो गौर सुन ना कोई पूझे अर्ध आयू क्या होता है तो तुम कहना किसी reaction में शुरुवात में लिया गया सांध्रता सुरूआत में लिए गया सांध्रता को आधा होने में कितना समय लगेगा इसी को बोलते पटा अर्ध आयू मैंने कहा किसी भी रियक्षन में सुरुवात में लिये गए सांधरता को आधा होने में कितना समय लगेगा इसी को बोलते पटा अर्ध आयू या फिर आप कह सकते हैं किसी भी अभिक्रिया को आधा होने म 50% complete होने में किसी भी reaction को 50% पूर्ण होने में 50% complete होने में कितना time लगेगा उसको अर्ध आयू बोला जाता है और आप देख सकते हैं इस उदारन में मैं आपसे पुछूंगा अर्ध आयू कितना है आप बोलेंगे बेटा 15 मिनट 15 मिनट is known as half life period क्योंकि यह वो time है जिसमें reactant आधा हो रहा है correct तो जब भी कोई आपको अर्ध आयू के बारे में पूछे तो अब सुना बेटा हमारे पास हमारे पास सूत्र क्या था सूत्र था के 2.303 टी लॉग ए नॉट बाई ए तो सूनें के ध्यास से अर्ध आयू के लिए अर्ध आयू के लिए जो time होता है बेटा time time उसको t नहीं लिखते t के इस थान पे t1 by 2 लिखेंगे अर्ध आयू काल को अर्ध आयू काल को t1 by 2 से दर्शाते हैं और आयू काल को t1 by 2 से दर्शाते हैं और आपने एक चीज़ नोटिस किया की की यहाँ पर यहाँ पर आप देखो आपने इसको क्या बोला बेटा एक नोट बोला है और आपने इसको क्या बोला है एक बोला है इसको आपने एक बोला है और आप नोटिस कर रहे हो पंदरा मिनट के बाद एक आमान एक नोट का आधा हो गया एक नोट के आधा हो गया एक नोट का आधा हो गया एक नोट का आधा हो गया पंदरा मिनट के बाद तो मेरे कहने के मतलब है कि अर्धा आयू के समय में अर्धा आयू के समय में जो होता है वो एक नोट का आधा होता है तो अगर मैं इन चीजों को इस सूत्र में लगा दूँ तो मेरा सूत्र क्या हो जाएगा बेटा अब देखो मेरा सूत्र क्या हो जाएगा के 2.303 समय को T ना लिखके अब हम लिखेंगे T 1 by 2 और मैंने क्या बोला अर्ध आयूकाल दर्शाते वक्त A का वैल्यू A, A naught by 2 होता है A A naught by 2 होता है अब बेटा ये cancel हो गया तो क्या बचेगा बोलो क्या बचेगा इसको न मैं इस तरफ ले जाता हूँ T 1 by 2 को इस तरफ ले जाता हूँ T 1 by 2 2.303 के यहां क्या बचा बेटा यहां बचा ये 2 उपर जाएगा तो लॉक 2 बज गया है ना आगे चलते हैं 2.303 के अब बेटा लॉक 2 का मान होता है 0.3010 3010 अब इसको गुड़ा करोगे अब इसको गुड़ा करोगे तो यह आएगा 0.693 बटा के तो यू समझ लो कि यह अर्धा आयूकाल का सूत्र है यह अर्धा आयूकाल का सूत्र है तो मैं पैटन 2 में पैटन 2 में जितने भी numerical करवाऊंगा उसी में यहीं सूत्र अब उप्योग होने वाला है तो अर्धा आयूकाल से संबंधित कोई भी प्रश्ण आएगा तो इसी सूत्र का हम प्रयोग करेंगे पहले इसका स्क्रीन शॉट लीजे फिर कोशा मनाते हैं बेटा ठीक है तो चलो फिर प्रश्ण पहुंसते हैं यह लिजी आपके प्रश्ण आगया तो प्रश्ण में क्या हुआ है दर इस थरांक दिया है मतलब कि यह के कामान है यह के कामान है ठीक है यह ऐस है ना सौरी यह ऐस है ऐस बतब सेकेंड यह सेकेंड है सेकेंड 200 सेकेंड ये के कमान है 200 प्रती सेकेंड होगा मिस्प्रिंट है मिस्प्रिंट है ये 200 प्रती सेकेंड ये भी के कमान है दो प्रती मिनट ये भी के कमान है चार साल चार प्रती साल चार प्रती साल अब आपको क्या करना है बेटा आपको प्रस्ण में तीन अलग अलग के का मान दिया है और आपको तीन अलग अलग अर्ध आयू काल निकालना है तीन अलग अलग अर्ध आयू काल निकालना है एक दम सिंपल है आपका सूत्र है 0.693 बटा के इसमें ना बहुत सिंपल कोशन आता है बस क्या रहेगा अगर दर इस्थरांग दिया है तो अर्ध आयू निकालो बोलेगा अर्ध आयू दिया रहेगा तो दर इस्थरांग निकालो बोलेगा बस इतना ही प्रस्ण आएगा अगर आपको अर्ध आयू दिया है तो दर इस्थरांग निकालो बोलेगा दर इस्थरांग दिया रहेगा तो अर्ध आयू, जैसे इस प्राश्ण में, इस प्राश्ण में आपको दर इस्थरांग दिया है और अर्ध आयू निकालने बोला, चलो, रोख करो और मुझे प्रूफ करो कि यह तीनों अथर आपका आ रहा है कि नहीं, कि एक निकाल लो कुछ चेंज मत करना सेकेंड तो सेकेंड रहने देना मीनट रहने देना यह रहतो यह रहने देना किसी प्रकार के कोई यूनिट करना वर्जन नहीं करेंगे बस कन्फर्म करो आंसर आ रहा है कि नहीं पैटन 1 पैटन 2 पैटन 3 पैटन 4 पैटन 5 पैटन 6 पैटन 7 और पैटन 8 आप देख पा रहे हैं मैंने क्या किया है जितने numerical आपके उस्तक में दिये हैं उनका मैंने एक वर्गी करन कर दिया और उन प्रश्णों को बनाते कैसे हैं उसके आधार पर मैंने एक चीज़ नोटिस किया कि इस चैप्टर में जितने भी numerical हैं उनको पता है आठ तरीकों से बनाया जाता है मैंने क्या नोटिस किया कि इस टॉपिक के जितने निमेरिकल हैं सूत रहे एक ही है पर उनको बनाने के तरीके है आठ तो मैं आपको पिछले क्लास में इसके कुछ कोशास करवा चुक हूँ मेरे ख्याल से हम लोग पैटरन बना चुके हैं तो पहली बात तो चैप्टर को एकदम अच्छे से करिए तयारी अपने चैप्टर के हर एक टॉपिक को पहले अच्छे से समझो उसके बाद आपके पूस्तक के पीछे में जो भी मल्टीपल चॉइस कोशन होगा उसको पहले ब पिटा सभी बोड में सभी बोड में एमसी क्यूस बनने का तरीका एक जैसा तो अगर आपने चैप्टर समझा है तो बिल्कुल आपसे बनेगा और वैसी बात नहीं है सिलिए बस कंप्लीट होने के बाद हम लोग एमसी क्यूस करेंगे ही आप चिंता ना करें इलेक्ट्रो क बनाने का तरीका क्या जड़ा एक बच्चा पूछ रहाए तो बेटा एक बताया तो मैं असल में होता क्या है आप किसी चैप्टर का मल्टीपल चॉइस बनाएंगे तो हो सकता है आपको धेर सारे प्रस्ट मिलेंगे धेर सारे मैं आपको बता रहा हूँ इन सभी प्रस्टो ये वाला प्रस्ट ये वाला प्रस्ट ये एक ही टाइप का बन रहा है एक ही जैसा बन रहा है उसके बाद ये प्रस्ट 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 ये एक ही टाइप का बन रहा है तो आप चैक करेंगे त यह बी वाषी बनेगा, तो देखना Chapter खतम होने के बाद मैंने आपको इसके पुराने Chapter में Multiple Choice करवाएं हैं अब मैंने कितने प्रश्न करवाएं ध्यान देना मि the interest करवाएं 20 प्रस्न करवाएं तो आप सोचेंगे सरब लिस प्रस्न करने साथ उसमें से एक ही करवाऊंगा एक ही करवाऊंगा और यह लेके चलूंगा कि भाई इसी से मिलता जूलता दूसरा प्रस्ण आएगा तो आप बना लेंगे आप बना लेंगे तो मैं जो मल्टीपल चोइस करवाता हूं चैप्टर खतमने के बाद वो बोर्ड इग्जाम के चैप्टर यही है तो मैं आपको 50, 70, 800 प्रस्ण ने करवाऊं गा मैं बीस यति प्रस्ण कर वाऊंगा पर वह वी स यहां पर दे तो बन रहा हो तो वह ही चीज मी आपको यहां पर घंब में भी समझा रहा हूं बेटा मैंने आपके सामने आठ पैटन रखे हैं आठ पैटन और आठ पैटन में अगर दो-दो कोशन करेंगे तो 16 कोशन हुए सुन अध्यान से मैं आपको यहां पर निमेरिकल में आठ पैटन करवाऊंगा तो अगर सब के दो-दो प्रश्ण करवाऊ आठ पैटन काम्पीट होगा आप अपने पुष्टा भूला कोई प्रश्ण आप बना लोगे चलो श्टार करते हैं ठीक है तो परशान मतों यह कोशन कितने तरीकों के बनते हैं यह समझना है कितने सारे प्रस्ण इससरे आपको मतलब नहीं है तो बैठ से पैटन टु हो च कि वेटा वूदारन बता रहा हूं किसी ने बोल दिया कि एक रियेक्टीट है अभी कारक है और ये सोला ग्राम है 16 ग्राम, जहां सुनना, एक अभिकारा क्या जो 16 ग्राम है, फिर मैंने क्या देखा, कि 10 मिनट के बाद, 10 मिनट के बाद, इस रियक्टेंट का जो मातर है, 16 ग्राम, वो घट करके 3 ग्राम रह गया, आपको तो पता है ने बेटा, जैसे जैसे समय आगे बढ़ता है, तो रियक् पतेंट लिया है, 10 मिनट के बाद, वो 3 ग्राम हो गया, घट के घट के 3 ग्राम हो गया, तो चलो बताइए, के कामान कितना होगा, ऐसा प्रशना आएगा, तो तीसरे पैटन में, तीसरे पैटन में, इसी प्रकार के कोश्णस आपको देखने को मिलेंगे, अब कैसे करोगे सूत्र क्या है, 2.303 T log, मैं आपसे निवेदन करूँगा, जितने बार निमेरिकल बनाओगे, उतने बार सूत्र लिखना, उतने बार सूत्र लिखना, तो चलो, के निकानना है, 2.303 समय कमान कितना दिया हुआ है, 10 log, A not का मतलब क्या होता है, A not का मतलब होता, प्रारंभिक सांधरता, A not का मतलब होता है, शुरू में लिया गया मातरा, कितना है बेटा, 16, और A का मतलब होता है, किसी निश्चित समय के बाद सांधरता कितना बचेगा, वो होता है, यहाँ पस तीन, बस इसको हल करना है, के कमान निकल जाएगा, तो तीसरे पैटन में इसी प्रकार क प्रश्ण आपको देखने के मिलेंगे, बस इतना याद रखना, इतना याद रखना, यह 16 ग्राम दिया है ने बेटा, यह 16 ग्राम दिया है, तो यह 16 मोल पर लिटर भी हो सकता है, यह 3 ग्राम दिया है, तो यह 3 मोल पर लिटर भी हो सकता है, तो याद रखना, ग्राम में द बनाएंगे बेटा ठीक है तो चलो फिर प्राश्ण बनागे देखते हैं बेटा जैसी यह देखो इस प्रस्ण में क्या बोला है बेटा कि एक अभी कारक है जो पांच ग्राम से घटके तीन ग्राम हो गया और वेगी स्थरांख का मान दिया है तो बताओ पांच ग्राम से घटके तीन ग्राम होने में कितना समय लगेगा बोलिए बना लोगे बेटा बना लोगे क्या सूत्र क्या है 2.303 समय आपको निकालना है लॉग लॉग ए नॉट बाई ए अच्छा जी चलिए टी को अलग कर देता हूँ बेटा के कमान किता दिया है के कमान दिया है 1.1510 तुझी पावर माइनस 3 लॉग ए नॉट किता लेंगे 5 ग्राम और ए किता लेंगे बेटा 3 ग्राम बस अब इसको हल करना है उत्तर आपके सामने होगा बाखी लॉग कैसे देखते हैं यह सब सीखा चुका हूँ भी मैं लॉग इसको डीवाइड कर लो इसको डीवाइड कर लो ठीक है उसके बाद यहाँ पर लॉग 5 बैठ 3 कैसे निकारेंगे बैटा लॉग 5 माइनस log 3 ऐसी करते है न log 5 का value किता होता है log 5 का value किता होता है log 5 मतब 50 देखेंगे न 50 तो log 5 होता है वहता है बटा 699-0 699-0 और log 3 699-0 आप पस लॉक टेबल है न यह लिजे तो मैंने इसका मान लिख दिया है अब इसको हल कर लिजे आप लो तो log टेबल आपके पास होगा ही आगे answer 4771 4771 ठीक answer देखेंगे बटा आपनों कभी तयार है जो मैंने display किया है देखेंगे अगर मुझे सिर्फ teacher रखना होता तो मैं किसी को भी किसी को भी ले आता और आपके सामने रख देता अब पर दिकत क्या है बटा मुझे लगता है कि अगर हर एक सब्जेक्ट आपको अच्छा दिया जाना चाहिए तो फिर बैलोजी भी आपको अच्छा ही मिलना चाहिए तो आप पूछ रहें ना बैलोजी का टीचर कब हैं पर वैसा टीचें नहीं मिल पा रहा जैसा मुझे लगता कि आप लोग को आप डीजर्व करते हैं बस इसलिए लेट हो रहा है बागी और करण नहीं है अब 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 सकी हम फ्री में पढ़ा रहे हैं आपको अब फ्री में पढ़ा रहा है वोलके कोई मैं मैं तुरिस्क नहीं उठा सकता मतलब मैं एलिस्ट आपके भवीशी के साथ खिलवाण नहीं कर सकता तो आप अपने लिवल पर सर्ज करते रहे अगर आपको मिल जाते हैं तो आप बिल्कुल पर सकते कहीं भी कोई बाधेता नहीं है हमारे तरफ से पर मुझे लगता है कि अच्छा कंटेंट होगा तभी हम आपके सामने रखेंगे किसी को भी ऐसे उठा करके नहीं ले आएंगे ठीक है चलो आगे बढ़े अगला प्रस्ट देखें चले एक उधारन और है इसको भी ट्राई करो इसको भी ट्राई करो इसको भी ट्राई करो प्रस्ट में क्या पू बुचह है दर स्थरांख की तदिया है बेटा टैन के पावर में मैनस 3 बोला है 10 ग्राम से घटके आधा होना है आधा यानि कि 5 ग्राम होना है तो ये तो बड़ा ही आसान प्रस्ण है टू पॉइंट 3 0 310 क्ले पावर मैनस 3 बेटा लॉग 10 बाइ 5 लॉग 2 होगा है ना लॉग 2 होगा 2.303 ये उपर चला जाएगा तो 10 के पावर 3 हो जाएगा लॉग 2 का मान होता है 0.3010 बस इसको हल करना है अंसर आपके सामने होगा ठीक है तो प्रश्ट एम बोला था 10 गराम से घटके आधा होने में कितना समय लगेगा अंसर आपके सामने है इसक्रिंशॉट ले लिजे इसका लॉग का मतलब क्या है लॉग एक प्रॉपर्टी होती बिटा जो mathematical parameters में apply होता है बाकि लॉग एक्चुली में क्या होता है वो आपको कोई गडित कर टीचर ही बता पाएगा मैं सिम्पल एक chemistry teacher हूँ उपर से मैं बायो वाला था मैं तो गडित भी नहीं लिया हूँ तो लॉग एक्चुली होता क्या है यह सब मुझे लगता है किसी physics या मैस के टीचर से पूछेगा तो आपको ज़्यादा चांसर मिल जाएगा ठीक है आगे बड़े बेटा चलो अब पहुशते हैं चौथे पैटन में देखते हैं चौथे पैटन में किस तरह के questions आएंगे याद रखने बेटा बस आपको इत्ता बिठाना है कि सर ने हमें आठ पैटन करवाया है इसका मतलब आठ तरीकों के questions जो हैं हमें इस chapter में बना जब मैं आपसे यह कहता हूं कि जो कि जो अभिकारक है जब कोई अभिकारक जब किसी अभिकारक की मात्रा अभिकारक की मात्रा आधा आधा न की 1 by 2 हो जाए जब किसी अभिकारक की मात्रा 1 by 2 हो जाए तो आपके सूत्र में क्या बदलावाया था बेटा क्या बदलावाया था 2.303 T log A not by A मैं आपको कुछ बाते याद दिला रहा हूं 2.303 log आपको याद है बटा जब अभिकारक की मात्रा आधा हो जाता था तो हम A के स्थान पे A not by 2 लिखते थे क्या सबको याद है बात जब अभिकारक की मात्रा आधा रह जाए तो A के स्थान में A not by 2 लिखते थे और T के स्थान पे यहां पर हम यहां पर हम A nought by 2 लिखते थे और T के स्थान पे T 1 by 2 लिखते थे इसी को तो Eau Carl कहा जाता था इसी को तो Eau Carl 2.303 क्वा अभी क्या बन गया लॉक 2 बन गया सबको याद है यह बता चुका हूँ आपने को अल्रेडी यह अप सबको याद है यह में पिछले क्लास में किया है पेटा यह यह याद है सबको है ना है ना है ना ठीक ठीक तो अब तुम मुझे एक बार बताओ जब मैंने कहा कि अभिकारक आधा हो गया यान कि 1 by 2 हो गया तो बेटा यहाँ पर आया लॉक 2 यहाँ पर आया लॉक 2 तो अगर मैं आपसे यह कहूंगा कि अभिकारक अभिकारक वन फोर्थ बचा 1 4th बचा तो आपका सूत्र क्या हो जाएगा अब आपका सूत्र हो जाएगा बेटा, T 2.303 के log 4 हो जाएगा अरे भाई, जब आधा हुआ था 1 by 2 वा था, तो log 2 आया तो 1 4 बचेगा, तो log 4 हो जाएगा है ना, है ना, वही पर अगर मैं आपसे कहूंगा कि अभी कारक अभी कारक one tenth बचा one tenth बचा तो आपका सूतर कैसा हो जाएगा अब आपका सूतर बन जाएगा बटा ऐसे T two point three zero three k log ten हो जाएगा है ना है ना इसके बाद इसके बाद अगर मैं कहूंगा कि अभी कारक अभी कारक two third हो गया अभी कारक two third हो गया तो फिर ऐसे में आपका सूतर क्या हो जाएगा बेटा अब आपका सूतर हो जाएगा two point three zero three k log जल्दी बताओ जब one by two हुआ तो log two आ गया one by four है तो log four आ गया one by tenth है तो log ten आ गया तो two by three है तो क्या हो जाएगा log three में two हो जाएगा inverse कर रहा हूं उल्टा कर रहा हूं तो जब भी किसी प्रस्ट में ऐसा लिखा हुआ आएगा one fourth one fourth तो बेटा आपको उसका मतलब समझना है जब भी किसी प्रस्ट में लिखा हुआ आयगा one tenth तो उसका मतलब समझना है three fourth या two third तो उसका मतलब आपको समझना है कि सूत्र में कैसे उसको एपलाई करना है सूत्र में उसको कैसे एपलाई करना है अच्छा जी अब इसके बाद इसके बाद जब तुमने आधा किया तो इसको अर्ध आयूकाल बोला अर्ध आयूकाल बोला तो बेटा इसको बोलते हैं वन फॉर्थ लाइफ वन फॉर्थ एक वन्ताइ। इसको बोलेंगे बार दाय। फी तटिहः यानरे कि दो तीहई आयू उकाल तो अगर किसी प्रश्थ में पूश धिना दो तीहाई आयू आयूकाल निकालो दो आपको यह करना ॉक्तों इंक्ष करना फटास यह pesos बने अब यह साथ बता दिया नो मैंने अब प्रश्ण बनाओगी तो फटाफट बन जाएगा कैसे चलो पहला प्रश्ण देखो पहले प्रश्ण में बोला है कि प्रथम कोटी की एक अभिक्रिया है जिसका वेग इस्थ रांख है 6060 पर सेकेंड तो चलिए बताईए प्रारंभिक सांधरता को वन बाई सिस्टिंथ भाग रह जाने में कितना समय लगेगा जल्दी बताओ क्या आप यही करने वाला है प्रश्ण परटा समय निकारना है न समय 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 तो टी 2.303 दरिस थरांग किता दिया है 60 लॉग मैं क्या लिख जलताओ यहां क्या लिखने वाला हूँ मैं जल्दी बत क्या लिख हूँ जल्दी बताइए वहां पर क्या लिखा जाए यहां पर लिखना है 16 बस अब इसको हल करना है है न साब आस आप सबने सही असर दिया बैटा तो 2.303 को 60 से डिवाइड कर लो और यहां 16 लॉग 16 है न तो लॉग के टेबल में 16 का 0 देखो तो किता है बैटा म मैं भी देख लेता हूं आपनों भी देख लो 16 का 0 कितना होगा 16 0 है 2041 2041 होगा है ना है ना है ना 2041 होगा कितना है यह 2041 यह लिए बस इसको हल करना उत्तर आपके सामने होगा तो आपको क्या प्रश्चन में पूछा था बेटा पूछा था समय निकालो 116 होने में तो आंसर आपके सामने लीजिए कैसे करना समझ में आ गया आगे बड़े सब को समझ में कैसे करना है तो इसलिए हर प्रश्चन को बनाने से पहले मैं आपको उसका एक उदारन बता दूँगा तो देखिए यह एक पैटरन था प्रश्च बनाने का ऐसे भी जी प्रश्च पूछ रहे हैं कि क्लास 12 में आपका कितना परसेंट बना था कि देखिए क्या होता है कि आपका बारवी का या स्कूल का जो परसेंटेज होता है ने बेटा वो बहुत अधिक आपकी आपका जो भविश है उसको निधारित नहीं करेगा याद रखना यह अज दसवी का या बारवी का जो परसेंटेज होता है ना वो बहुत अधिक आपके भविशे को निर्धारित नहीं करेगा बहुत अधिक नहीं करेगा पर काफी हद तक करेगा बिल्कुल करेगा एक टीचर होने के नाते मेरा तो करता भी है ने बिटा कि मैं चाहूंगा कि मेरे बच्चे 90 सूपर परसेंट लाए बिल्कुल अब मैं कित्ता ला पाया नहीं ला पाया वो दूसरा मुद्दा है कि हमको टीचर नहीं मिल पाए या उस उतने अच्छे नहीं मिल पाए वह बहुत सारी कहानिया थी पर अगर मुझे लगता है कि मैं इतना महनत कर रहा हूं तो भली मैंने कह दिया कि बारवी का रिजल्ट बहुत अधिक भविश्य को निधारित नहीं करता पर कुछ हत्ता तो कंट्रोल करता है ने बेटा आपके सोच को बदलेगा आपके एप्टिटूड को बदलेगा चीजों को देखने का समझने के तरीका बदलेगा इसलिए बिल्कुल आपको सिस कीजिए कि आपका परसेंट अच्छा है आप मेरे बारे मत पूछिए इसके पहले वाले बैच में बच्चा पूछ रहा था कई बार उसने मेसेज किया कि सर आपकी कॉलिफिकेशन क्या है तो आप एक का सकता हूं कि आज यूटूब में जितने भी टीचर पढ़ा रहे हैं मतलब कॉलिफिकेशन के पॉइंट अभी उसे मेरा थोड़ा ठीक है बाकियों से और नास तो हालात ऐसे हैं ने बेटा दूसरे दूसरे का यूटूब चैनल देखके रात में टीचर नोट्स बना लेते ह हैं और अगरे दिन यूटूब में वीडियो डालना चालू करते हैं पढ़ाना चालू कर देते हैं तो ऐसा नहीं है बिस साल हो गया पढ़ाते हुए अगर आपको जानना है मेरे कौलिफिकेशन क्या तो गूगल में सर्च कीजिएगा वहां दिख जाएगा हाँ पर यह है क तो ऐसे आप प्रशन ना पूछे मुझे लगता है कि अगर मैं पढ़ा रहा हूं और आपको समझ में आ रहा है बस इतना ही काफी है बेटा मैं अगर बहुत बड़ा पढ़ाई करके अगर आपको नहीं समझा पार हूँ नहीं पढ़ा पार तो भी क्या माहिने रखता है तो मतलब है कि मैं जो करा रहा हूं यहां पर वो आपको समझ में आना चाहिए ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं अगला प्रशन यह आप मुझे बनाकर दिखाओ चलो यह जो प्रशन है यह आप मुझे बनाकर दिखाई यह वैसे क्लाश 12 पे बहुत खास percentage मेरे नहीं थे परहने दीजे क्या मतलब उसका आपका परसेंट आना चाहिए बस तो मेरा जो काम है वो पूरा हो जाएगा ताकि भविश्य में कभी हम संजोग से कहीं मिले और आप किसी अच्छे इस तरह पर पहुंच जाए तो बहुत खुशी होगा मुझे कि मेरे बच्चे जो है आज अच्छ पर इस ताक रहे हैं एक अच्छी स्थान पर पहुंच गया उनका भविश्य बन गया है तो मेरा अगर आपके जीवन में एक परसेंट भी योगदान हो गया ने बेटा आपके भविश्य बनाने में तो मैं तो तर गया ना मैं तो गंगाना हालिया हाँ बैटारी मेरे PhD चल रही है मैं PhD कर रहा हूँ और मेरा जो टॉपिक है जो धो चैंसर हो थ कैंसर झानिसक्राइब ऑफिसके ड्रक्राओं धती से लिए किसे पारे म्हल है इसे पूबुएचर किया ज présent заключ है अणमेघी धीयर, मेरे निजया है कप्योट हुआ ऐगा के बन्सक्राइब युब आने वाले सालों में भी ना जूड़े रहेगा इसलिए नहीं कि आप पड़ की निकल गए सब खतम हो गया ऐसा नहीं है पर मुझे लगता है हमें आपस में जूड़े रहना चीए याद के लिए कि हाँ ये टीचर था जिसने हमें पढ़ाया था आप चाहे फेस्बूक के माध अब भी रखिए बहुत मजा आएगा मिल के भविष्य धारान करेंगे अच्छा करेंगे तो क्यों अच्छा नहीं होगा चलो आगे बढ़ते हैं एक तीसरा प्रस्ट इसको अप घर में बना लेंगे ठीक है इसका स्क्रीशोट ले लो इसको आप घर में बना लेंगे बेट इस परस्ट में क्या लिख्ए बेटा दोती हाई दोती हाई बुला है ना दोती हाइ समाझगे कया है दोती हाई लिख्ख्पा है तुक दोती ही आयू काल निकालना है तो 2.303 के का मान किता दिया है बेटा 5.48 10 डिपावर माइनस 14 हाँ जी लॉग दो तीहाई बोला है तो यह 3 by 2 हो जाएगा है नो 3 by 2 तो आपको यहाँ पर दो तीहाई आयू काल निकाला बस इसको स्क्रीन शॉट ले लिजिए आप इसको घर में बना लेंगे दिलिप, आरिया, सोमेज, विकास ठीक यह करना है बटा निलीमा वेरी गुड आगे बढ़ते हैं अब चलते हैं पांचवे पैटन के तरफ अब तक मैंने आपको चार पैटन करवाया तो चार पैटन का मतलब है बेटा मैंने आपको चार तरीके बताए निमेरिकल बनाने के अ इस पैटन में आने से पहले मैं कुछ क्लियर कर देना चाहता हूं कि अभी तक मैंने जो आपको फॉर्मूला बताया है अब इस फॉर्मूला का यूज करने का समय आ गया है अब तक जितने निमेरिकल करवाया थे न वो इस सूत्र से बन रहा था इस सूत्र से अब जो निमे करना आप क्या करना हमेशा आप निमेरिकल बनाते वक्त इसी फॉर्मूला का यूज करना यह वाले का इसका ही यूज करेंगे भले ही सारे प्रश्ण जो इस सूत्र से बनेंगे वो इससे भी बन जाते हैं पर मैं आपसे निवेदन करूंगा आपको कंफ्यूजन मत हो इसलिए बता रहा हूँ आप जब भी इस chapter numerical बनाएंगे तो इसी सूतर का प्रयोग करेंगे बस इतना याद रखना ये सूतर तब प्रयोग में लाना जब दी हुई चीजें percentage में हो जब percent दिया रहेगा तभी आप इस सूतर का प्रयोग करना बिटा तो मैंने clear कर दिया है आप लोग को कि कब कौन सा सूतर यूज करना है हमेशा इसी सूतर का प्रयोग करेंगे इस सूतर का प्रयोग तब ही करना जब चीजे percentage में दी हुई होंगी अब इसका मतलब क्या है मैं बताता हूँ, इसका मतलब क्या है बेटा, तो यहाँ देखना, मेरे बोलने का क्या मतलब है, मैंने कहा कि जब percentage दिया रहेगा, तभी आप यह formula यूज करेंगे, अब कैसे यूज करेंगे, मैं आपको दिखाता हूँ, अब इस सूत्र का कैसे प्रय तो यहाँ आप यहाँ नाएक है, कि अउपर में आपने इस से पहले लिए आङ होता है, और मुझे आच करेंगे, तो तो कि मुझे बता है, और यहाँ था है, खेंगा, то यहाँने ए कामान हमेशा आपको 100 लेना है बेटा इस सूत्र में ए कामान 100 लेना है और X क्या है? X का मतलब होता है बेटा % danage completion of a reaction यानि इसका मतलब होता है कोई भी reaction कितना % complete हुआ है कोई भी reaction कितना % complete हुआ है उसे के X बोलते है उसी को X बोलते हैं, मैं समझाओं, मैं क्या बोलना चाहता हूँ, माल लो, आपके सामने एक प्रस्ण आ गया, मैं आपको उदारन बता रहा हूँ, बेटा जरो गौर से सुनना, माली जे किसी ने कहा कि एक अभिक्रिया है, एक अभिक्रिया है, जो 10 मिनट में 60% पूरा हो चु ये K का मान ग्याद कीजिए, K का मान ग्याद कीजिए, तो क्या करोगे बेटा, ये देखो, K 2.303, समय का मान क्या दिया है, 10, अब आप क्या करोगे, 60% बोला है ना, तो ऐसे करोगे बेटा, 100, 100-60, बस ये करना है आपको, तो बेटा, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, X का मतलब होता है कि कोई भी reaction कितना percent हो चुका है X का मतलब होता है कोई भी reaction कितना percent हो गया है माल लो किसी ने बोल दिया माल लो किसी ने बोल दिया कि एक reaction है जो 90% पूरा हो चुका है तो बस क्या करना है X कमान 90 रख देना है X कमान 90 रख देना है तो X का मतलब होता percentage completion यानि कोई भी reaction कितना percent हुआ है याद रखना मैं आपसे request कर रहा हूँ इस सूत्र को तभी प्रयोग में लाना जब percent दिया रहा है otherwise इसको मत यूज करना otherwise इसको मत यूज करना ताकि आपको confusion ना हो बेटा उसका screenshot लीचे फिर questions बनाएंगे हम लोग यहाँ पर समय को समय को बेटा आप minute मिलो चाहे second मिलो चाहे hour मिलो फरक नहीं परता चलता है किसी भी parameter में आप ले सकते हैं तो फिर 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 बनाते हैं प्रस्ण चलो पहला प्रस्ण आपके सामने आ गया एकदम गौर से सुना बेटा यह जो प्रस्ण है न यह प्रस्ण मैंने बहुत सारे इस प्रस्ण को मैंने देखा है देखना यह बहुत important question है बेटा इस प्रस्ण में क्या बोला है सुनो इस प्रस्ण में बोला है कि एक प्रथम कोटी की अभिक्रिया है जिसको 20% होने में 20% होने में 100 मिनट लग रहा है तो बताए उसी अभिक्रिया को 80% होने में कितना समय लगेगा कितना समय लगेगा तो कैसे करोगे बैटा ये देखो कैसे करना है पहले आप एक काम करो के कामान निकाल लो कितने के लिए सो मिनट के लिए कैसे करोगे बैटा 20% लिखा है ना तो कैसे करोगे 100 100-20 फिर उसके बाद के का मान हमको मिल जाएगा फिर हमको समय का मान निकालना है किस के लिए निकालना है असी प्रतिसत रियेक्शन को होने के लिए तो अब जरक गौर से सुनेगा प्रस्ट में क्या कह रहा है असल में प्रस्ट ये कह रहा है कि अगर किसी अभिक्रिया को 20% होने में 100 मिनट लग रहा है तो 80% होने में कितना समय लगेगा बस आपको क्या करना है पहले वाले में से के निकालके यहां से यहां रख देना, पहले वाले सूत्र में से के कमान निकाल के यहां से यहां रख देना, अब एक कोशन पुछूँ, दो अलग अलग situation में के कमान कैसे एक हो सकता है, मैंने कहा यहां से के निकाल के यहां मैं कैसे रख सकता हूँ, तो देखें यहां क्या लिखा है, क्य जब भी कहें कामान अलग-अलग समय के लिए सेम होता है जब केक अमान सेम होथा तो फिर अभीक्रिया मैं आपको सीखा चुका हूँ कि परथम कोटी अभीक्रिया में के⁄मान सेम होता है इसलिए तो यहां से के निकाल के यहां रख पाया तो बस यह जो प्रस्ट नहीं यह बहुंँ ज्यादा एक्जाम में आता प्लीज स्क्रीन्शॉट लेंगे बैटा इसका बाद में हल कर लीजेगा इसको स्मेस जी आप पूच रहें आप थियोरी ले के क्यों नहीं आते हो इस चैप्टर में थियोरी हिनी यह बैटा इस चैप्ठर में इस चेप्टर में ये थोड़ा सा थेवरी था ये थोड़ा सा थेवरी था और इसमें थोड़ा सा थेवरी अब थेवरी नहीं है अब आखरी में जिस दिन मैं आखरी क्लास लूँगा उस दिन थोड़ा सा थेवरी आएगा तो इस चेप्टर में थेवरी है नहीं एक्चोल यह निकी एक्जाम में थेवरी थेवरी पढ़े चलेगा इस चप्टर से निमेरिकल आता ही है इस चप्टर से निमेरिकल आएगा ही आएगा तो थोड़ा सीख लो इसको ठीक है अब वैसे już ना इस यह आखरी चेप्टर रहे यह आख्री चेप्टर रहे नियमां कल वाला नियुमेरिकल इसके बाद कोई नियमारिकल निहुंँ थेवरी है तो आपको मन भरके मैं आपको थेवरी करवाओ ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्टर देखो बैटा चला यह ट्राई करो तो यह लग कोशन एक बार आप लोग भी ट्राई करो बैटा चलो एक बार इसको बनाने कोशिज करो मैं मदद करूंगा दीका बहुत कम लोग करवा रहे हैं तो मैंने चाहता कि निमेरिकल के वज़े से पीछे रहे जाए ठीवरी सच में आप सर्च करना यूटूब में एक दिन बैट देख रहा था मतलब आपको 10-12 टीचर मिल जाएंगे लगभग लोग ठीवरी पर जादा फोकस कर रहे हैं एक एक बोर्ड में लिखके टीचर बताता है वो भी अच्छा मेहनत कर रहा आपकी पीछे लेकिन निमेरिकल सब लोग नहीं कर वा रहे हैं और मैं नहीं चाहता कि निमेरिकल करना पीछे छूड जाएं इसलिए मैं थेवरी तो होई रहा है निमेरिकल भी आपका अच्छा होना ची बेटा लॉग हन्डेडन एक मिनट लॉग हन्डेड टू होता है ऐसे लिखा है न वो लॉग हन्डेड लिखा है न जिसे हन्डेड हन्डेड माइनस फोटी हमाल लो तो बेटा यह ऐसा हो जाएगा 100 upon 60 इसको फिर ऐसे लिखेंगे log 100 minus log 60 तो बता दू, log 102 होता है जब log 10, 1 होता है तो बेटा, log 100, 2 होता है log 1000, 3 होता है तो हर बार log 100 ले रहे होना तो वो log 2 हो, यह 2 हो जाएगा log 102 होता है ठीक है? किसने पुछा था? आगे बरते हैं अगला प्रस्न देखते है अगला प्रस्न देखते है हाँ ये प्रस्न ये भी बड़ा important question है ये वाला प्रस्न भी ये वाला प्रस्न भी मैंने कई स्कूलों में देखा है और ये बोड इग्जाम में भी आ चुका है ये वाला प्रस्न बोड इग्जाम में भी कई बार पूछा गया है यह दम बड़ा फाल्तु सा question लगता है, मुझे प्रशनली बता है, मुझे प्रास्न नहीं बक्वास लगता है, एकदम देखना, सुना, क्या बोल रहा है प्रस्ण क्या पूछ रहा पता है कोशन ये कह रहा है बेटा कि आप सिद्ध करो कोशन कह रहा है कि दर्शाये सिद्ध कीजिए कि किसी अभिक्रिया को 99% होने में जो समय लगता है इनकंप्लीट है क्या करें बत तुर मिस्प्रिंट हैं यहां रहेगा दो पर सेंट करेंगे थोड़ा सा यहां रिखेंगा नवेपरसेंट आइसा है यहाँ पर 90% रहेगा हां तो प्रस्टर क्या पूछ रहा है सिद कीजिए कि किसी अभिक्रिया को 99% होने के लिए जो समय लग रहा है वो 90% के दूगना है 90% के लिए लगने वाले समय के दूगना है फिर इपीट करता हूँ प्रस नहीं यह कह रहा है बेटा कि 99% होने में किसी reaction कुछ समय लगता है उसके तुलना में 90% से वो दुगना समय ले रहा है अब इसका क्या मतलब है सुनना मैं पता तो कैसे करना है कैसे करना सुनना आप क्या करना है टाइम निकाल लो 99% के लिए कैसे करोगे बेटा 2.303 के का मान आपको नहीं पता लॉग 100 अपान 100 माइनस 99 तो यहाँ पर मैं 99% के लिए समय निकाल रहा हूं फिर उसके बाद 90% के लिए समय निकाल लो बेटा 2.303 के लॉग 100 इस बार 90% के लिए तो अब मैंने 90% के लिए समय निकाल लिया तो प्रस्ट ने य 99% के लिए लगने वाला जो समय है वो दुगना है as compared to 99% इसको proof कीजिये तो कैसे proof करों बेटा आप क्या करना इसको समी करन एक लेलो इसको समी करना गोलेलो और दोनों को divide कर दो दोनों को divide कर दो तो जैसे ही आप divide करोंगे कि तो यह भी यदो ऋ जाएगा ने यदिश मों जैसे यहाँ इसको दिवाइड करोगे और उसको सब्सक्रास और आ गया इत्का मतलब नफकर दिया इसकPass रिक्वाइड पर 99% is double off time required for 90% बस आपको इसको सिद्ध करना था बस आपको इसको सिद्ध करना है है ना थोड़ा बखवाश टैप कोशन बहुत इजी है बेटा तो अगर कोई बोलेगा इतने इतने परसंट होने के लिए 10 गुना ज्यादा समय लग रहा है इतने परसंट के तुलना में बस क्या करोगे उत्तर उत्त नहीं आएगा प्लिस कोभी करेंगे इसको मैं तो इसके दो दो प्रस्ट करवा रहा हूं हर पैटन के दो तिन तिन अब पुस्तक खोलेंगे आपको डेड़ सारे प्रस्ट मिल जाएंगे तो पुस्तक भी खरीदना है ना उसको पढ़ना भी है ठीक है तो होमवर्क बूरत ना लो स्क्रीन शॉट लो घर बना लेंगे इसका ओके तो सिख्थ पैटन जो है इस पैटन को समझाने से पहले इस पैटन को समझाने से पहले मैं कुछ चीजे आपको बताना चाहता हूं जरा गौह से सुना बेटा जरां देखो शिक्ष पैटन में क्या कलकुलेट करने बोला है अंश पैटन में बात होता है बेटा आप जब पुछता खोल के देखेंगे तो कई ऐसे प्रश्ण आपको मिलेंगे जिसमें लिखा हुआ आएगा कि चलो अभिकारक का अं ग्याद करो तो अंश का मतलब क्या होता है और इसको कैसे इसकी गर्णा की जाती इससे कैल्कुलेशन किया जाता है तो चलो वही बतारो बेटा अंश का मतलब क्या होता है जब भी किसी प्रश्ण में ऐसा लिखा हुआएगा कि अभी कारक का अंश ग्याद करो जब भी किसी प्रश्ण में लिखा हुआएगा की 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 अभी कारक का अंश ग्याद करो तो ज़र मैं बता दूँ बेटा अंश का मतलब क्या होता है दरसल इसको हम बोलते हैं बेटा fraction fraction of reactant fraction of reactant इसकायाता है fraction of reactant जरा मैं आपको इसका मतलब संझातेता हूं आपने अपने जब एक reaction को लिया था तरह यदि कोई एक reactant है एक reactant है जो उत्पाद में बदल रहा है प्रदक्ट बन रहा है मान लो अभी reaction चालू नहीं हुआ है मान लो अभी reaction चालू नहीं हुआ है यानि समय का मान 0 है तो आपने a का सांधरता है मान लो 10 ग्राम पिर मैंने इस blast को चालू किया और इस reaction को मैंने मान लो 5 मिनाट तक चलाया तो मैं क्या देखता हूं कि a का जो मात्रा है एक ही मात्रा यहाँ पर दस ग्राम से घट के चार ग्राम हो गया चार ग्राम हो गया तो जरत गौर से सुनेगा बिटा एक समय के बाद आप सबको पता है एक समय के बाद धीरे धीरे जो अभिकारक है उसकी मात्रा कम होती जाती है तो तो शुरू में लिए गए म मातरा और अंत में बचे हुए मातरा का जो अनुपात होता है बेटा इसी को अंश कहा जाता है इसी को फ्रेक्शन ओफ रियक्टेंट कहा जाता है इसी को फ्रेक्शन ओफ रियक्टेंट कहते हैं तो गौर सुरेंगे गौर सुरेंगे शुरू में लिया गया मातरा और अंत में बच्चे में मातरा का जो अनुपात होता है जो रेश्यो होता है उसी को अंश कहते हैं तो क्या समझें अगर आपको किसी प्रस्ट में बोलेगा अंश ग्याद करो अगर आपको किसी प्रस्ट में बोलेगा अंश ग्याद करो तो समझ जाना बेटा आपको ए नौट बाई ए का और लिजे प्लीज जब भी अंश निकालने बोलेगा तो समझ जाना कि सुरू में लिया गया सांथरता और अंथ में बचा हुआ जो सांथरता है उसके बीज जो अनुपात होगा उसी को अंश कहा जाता है ओके तो चलिए फिर मैं आपको बताता हूँ कि आखिर यहां अंश ग्यात कैसे की जाएगी ओके तो अच्छा आज के क्लास में न एंटी लॉग लगेगा अमित बताना भूल गया फटा फटा आप अपने अगल बगल से कोई पुस्तक लिया हो जिसमें एंटी लॉग दिया हो पर आप भी एंटी लॉग की वेवस्ता करो ठीक है जल्दी फटा फट जाएए अगल वगल में कोई भी पूस्तक होगा जिसमें लॉग टेबल था उसी में एंटी लॉग टेबल भी मिल जाएगा अपको को बात ने अंकीता चाओदरीजी लेट हो बहुत लेट नहीं हुए कि मैं Ah यहीं कर हूर चीन्ता ना करू कि यहां से देख सकते हैं ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं तो अब मैं आपको बिटान अंश इंटकर निकालते हैं ठीक सुनों आपका सूत्र क्या है आपका फॉर्मूला क्या है आपका फॉर्मूला था कि 2.303 टी लॉग ए नॉट बाई ए अब आपको अंश निकालना है और मैं बता चुका हूं बेटा अंश का मतलब होता है ए नॉट बाई ए तो अगर मैं आहां से लॉग ए नॉट बाई ए को अलग कर दूँ ए देखो लॉग ए नॉट बाई ए को अलग कर दूँ तो क्या बचेगा बेटा के टी अपॉंट 2.303 अब सुनों यह मेरे एक सूत्र बनके तयार होगा अब गौर से सुनियेगा आपको आपको प्रश्न में के का मान दिया रहेगा आपको के का मान दिया रहेगा आपको समय का मान यानि कि टाइम का मान दिया रहेगा बस आपको क्या करना है बेटा इतने हिस्से को हल कर लेना इतने हिस्से को हल कर लेना के का मान दिया रहेगा टी का मान दिया रहेगा तो इतने को हल कर लेना मैं आपको numerical बनाना सिखा रहा हूँ numerical कैसे बनता है जरध्या समझेगा जब भी अंश निकालो बोलेगा तो क्या करना आपको K कमान प्रस्टे में दिया रहेगा T कमान प्रस्टे में दिया रहेगा तो क्या करना इतने हिस्से को हल कर लेना अब समझाने के लिए कुछ देर के लिए मैं एक काल्पनिक वैल्यू ले लेता हूँ तो मान लो, मान लो बेटा मैं यहाँ पर रहा एक hypothetical value ले ले लो, एक काल्पनिक value मान लेता हूँ तो मान लो कि आपने इतने हिस्से को हल किया तो हल करने से मान लो 2.36 आया सपोज, सपोज, 2.36 आया, एक कल्पना कर लेते हैं कि 2.36 आया अब आपको क्या करना है बेटा, अब क्या करना है a noad by a, यह जो log होता है ना, log right side जा के एंटी लोग बन जाएगा 2.36 एंटी लोग बन जाएगा अब सुनों करना क्या है आपको तो आप एण्टी लॉचक टेबल अकर देखेंगे वाओं फोकस करेंगे थो, आप बड़ा कर देता हूं शायद आप देख पाएंगे तो नोटिस करो बेटा एंटी लॉक के टेबल में सब चीछ पॉइंट में दिया रहता है आप देख पा रहे हैं क्या पॉइंट 0.03.07 यहां दिक रविट आप लोग को क्या लिखा है 0.11 0.13 क्या देख पा रहे हैं यह एंटी लॉक टेबल में सारे वैल्यूज पॉइंट में दिये हुए हैं करक्ट तो अब आपको क्या करना है आपके पास जो भी वैल्यू दिया रहेगा उसको इसी फॉर्मेट में लाना है on theobilise loggita तो मैंने कहां पॉइंट वाले लेकर करके आना है तो कैसे करोगे कैसे और सुनों ठोफ आप कहानी को आगे बढ़ाता हूं मैं कहानी को आगे व्रहाता हूं बढ़ाता हूं मैं मैं बस करना क्या है कि इस value को point वाले format में लाना है मेरे कहने के बतलब सिंपल भाशा में कहूं तो जो point है ना point से पहले point से पहले कुछ भी लिखा हो point से पहले कुछ भी लिखा हो उसको सीधा 10 के power में रख देना ऐसा बोलने कोशिस कर रहा हूं मैंने कहा बिटा point से पहले कुछ भी होगा उसको 10 के पाउर में रख देना अब आप क्या करेंगे अब आप anti-lock के table में जराग गौर से सुनेगा अब आपको क्या करना है बिटा anti-lock के table में अब आप लोगों को anti-lock के table में point 36 का 0 देखना है अब anti-lock देखने का तरीका सेम है मैं आप दिला हूं आप कैसे करते थे बिटा जब log 2 देखते थे तो आप कैसे करते थे 20 का 0 देखते थे तो वैसे ही अगर log point 2 होगा तो इसको भी बिटा point 20 का 0 देखोगे जैसे आप log 46 देखना होता था तो आप log के table में 46 का 0 देखते थे ठीक उसी प्रकार अगर anti-lock देखना हुआ anti-lock 0.46 तो anti-lock table में 0.46 का 0 देखना होता था 321 तो आप log के table में 32 का 1 देखते थे ठीक उसी प्रकार anti-lock के table में अगर आपको 0.321 देखना हुआ तो anti-lock table में 0.32 का 1 देखेंगे तो यह देखने का तरीका सेम होता है तो 0.36 था 0.36 था तो 0.36 कैसे देखेंगे 0.36 का 0 अब देखो बैटा 0.36 का 0 कितना है मैं भी देख लेता हूँ 0.36 यह देखो 0.36 का 0 0.36 का 0 2291 2291 लिख्खा है 2291 लिख्खा है ठीक है तो यहाँ पर लिख लो क्या बिट्टा 2291 2291 into 10 to the power 2 लिजे answer आ गया answer आ गया A not by A निकालना था न A not by A निकालना था answer आ गया बस एक छोटा चीज दो ध्यान दे रहे हैं आपको जब भी anti-log देखते हैं उस समय जो भी answer आता है उसके first figure के बाद point लगा देंगे first figure बाद point लगा देंगे याने कि इसमें log जैसे नहीं करते 0.1, 1.1 0.1, 2.1 ऐसा नहीं करेंगे इसमें सीधा जो answer आएगा उसी के पहले figure के बाद point लगा देंगे इस प्रकार anti-log देखा जाता है screenshot लो इसका और example बताऊंगो बैटा screenshot लो फिर और example बताऊंगो बैटा इसका मैं और example बताऊंगा अगर सिर्फ 0.36 होगा तो विकास जी बताता हूं बैटा विकास जी पूछ रहे हैं कि अगर ये नहीं होता ये नहीं होता तो बैटा point की उपर में कुछ नहीं होता और क्या अबे क्या थे यहाँ पर अगर यहाँ पर कुछ नहीं होता ना तो 10 के पाउर में भी कुछ नहीं रहेगा और क्या ठीक है विकास ठीक चलिए आपको अगला उधारन दिखाता हूँ के is fap au a sura energy, पूछ रही हैं कि 0.36 कहा से आया है, अरे बेटा मैंने बोला था कल्पना करो एक उधारन लेके बता रहा हूं यहाँ पर इसको हल करने पर मान लोग कि ऐसा कुछ वैल्ली वाय है यह मैं कल्पना कर रहा हूं उधारन लेके बता रहा हूं ठीक है राम कृष्णा जी कह रहीं सिधन न्युमेरिकल पर चलिए रुख जब बटा एक एक एक्जामपल और बतायता हूँ सारे बचे तुम्हारे जितना होश्यारनी होते न तो थोड़ा एक दो एक्जामपल और बतायता हूँ ठीक है अब चलो एक उधारन और देखते हैं बेटा यहां देखो माल लो माल लो प्रस्ट में आया कि अंश निकालो अब कुछ देर के लिए तुम ऐसा माल लो एक उधारन और देखो देखना ही पड़ेगा आपको माल लो कि तुमने के और टी को हल करके इस पूरे हिस्से को ह ँदेशों माल करने से माल लो 20 पॉइंटौ Champ程 करने वाले हुआ अब आप क्या करने वाले हो एंटी लोग बन जाएगा यह 24.3 हो जाएगा अब कैसे करेंगे कैसे चले हैंगे अब यह देखो ऐन आट बाई एंटी लॉग 24.3 और मैंने क्या कहा है एंटी लोग देखते समय जो भी point से पहले होगा वो power में चला जाएगा और point से पहले कुछ नहीं होगा तो power में कुछ नहीं आएगा अभी इत्ता बता दो anti-lock table में क्या देखने वाला हो मैं तो बेटा anti-lock table में point 3 दो होता नहीं है तो point 3 0 का 0 देखूँँगा जल्दी देखते है है 0.30 कितना है पॉंट 30 00 है बटा one nine nine five one nine nine five correct तो ठीक है फिर तो फिर ठीक है आंसर है वण nine nine five-ton to the power 24 और जब भी आंसर देखेंगे तो मैं क्या बोला था बैटा फिर्स्ट फिर पाइस पॉइंट लगा देंगे फर्स्ट डिजिट पॉइंट लगा देंगे इस पी शॉट लो एक जांपल और बताऊंगा उसके बाद ही आगे बढ़ूंगा मैं कि अच्छा मैंने 0.0 थी देख लिया क्या एक मिनट रुको तो अरे नहीं ठीक तो देखा था भ्रमित करते तो यार तुम लोग ठीक है चलो एक उधारन और बताऊंगा बेटा यहां पर मैं एक उधारन और दिखाता हूं मैं आपको ठीक है आगे बढ़ते हैं अब माल लो यहीं पर एक बस एक इग्जांपल और थोड़ा सा योग करेंगे को आप्लेट करेंगे बेटा मैं सबको लेकर चल रहा हूं हां अब माल लो इतने हिस्से को हल करने के बाद ऐसा कुछ आ गय एंटि लाग 2.361 अच्छा जी यह लिजे लिजे क्या करेंगे एंटि लॉग 2.361 जल्दी बिता आप मैं क्या लिखने वाला हूं बेटा एंटी लॉग बताओ अगर जिनके पस एंटी लॉक टेबल है देखे बताओ 0.36 कितना है मैं भी देख रहा हूँ आप लोग भी देखो 36 का वन पॉइंट 36 का वन लीजिए मेरा अंसर तो ऐसा कुछ आ रहा है और यहां पर पॉइंट लगा देंगे कंफर्म करो ऐसे कुछ किये हो एसे कुछ किये हो ठिक करेक्ट तो चलिए अब मेरे ख्याल से अब एंटी लॉक देखने में आपको परिशानी नहीं होगी एंटी लॉक देखने में आपको परिशानी नहीं होगी नहीं पिटा सब में खुसबूजी सब में टेंट दू पावर टू नहीं लेना है पॉइंट से पहले जीतना रहेगा वो टैन के पावर में जाएगा ठीक है तो चलिए अब मैं समझ गया कि आप एंटी लॉक देख सकते हैं याद रखना याद रखना एंटी लॉक देखते वक्त यह सारी चीज़ों आपको दिमाग में रखना है तो चलिए फिर सीधे अच्छा मनों कर रहे हैं सुनना ध्यान से बोल रहा है कि सुख्रोज को जब पानी में घोलते हैं तो ग्लुकोज और फ्रुक्टोस बन जाता है उस अभिक्रिया का अर्ध आयुकाल है तीन घंटा अर्ध आयुकाल है थ्री आवर और पूछ रहा है कि आट घंटे के बाद बताईए कितना अंश बचेगा, कितना अंश बचेगा, तो बेटा अंश पूछा है, तो सूत्र क्या है मेरे पास, ए नौट बाई ए, ए नौट बाई ए, लॉग ए नौट बाई ए, के टी 2.303 है ना, आगे बढ़ते हैं बेटा, ए नौट बाई ए हमको निकालना है, अब बताईए, कितने समय बोला, आठ घंटे के लिए बोला है बेटा, तो आठ घंटे में, 9 घंटे में कितना अंश बचे का बोला है पर बटा, मेरे पास K नहीं है मेरे पास्ट में कहीं पर K नहीं है तो K के से निकालूंगा तो Earth, I.O. के निकल जाएगा तो K के से निकालूंगा 0.693 बटe Earth, I.O.काल यही तो सूत रहोता है आपको पता हैं न तो 0.693 आर्द आयूकाल किता दिया है तीन घंटा दिया है बस यहां से के का मान निकाल लेंगे उस के के मान को यहां रख देंगे यहां रखते ही इस पूरे हिस्से को हल करेंगे इस पूरे हिस्से को हल करेंगे लॉग को राइट सैड ले जाएंगे और फिर एंटी लॉग देखते ही आंसर आपको मिल जाएगा क्या मैं ठीक बोह रहा हूं बन जाएगा सबसे यह कि सब लोग बना लेंगे कि चलो फटाक से स्क्रीन शॉट ले लो बन जाएगा ना विकास जी वेरे गूड सुने ना क्या हुआ बेटा एंटी लॉग टेबल नहीं है आपके पास कोई भी पुस्तक आप देखेंगे तो आपको मिल जाएगा बेटा असानी से फ्रेक्शन का कोई यूनिट नहीं होता सुधानसू जी फ्रेक्शन का यूनिट कभी नहीं होता बेटा ठीक है चलो मैं हल कर दूँ चलो एक इसको भागित करो मैं भी थोड़ा निकालता हूँ तो टाइम बच जाएगा इससे फटाफ़ इसको भागित दो तो कितना आया जीरो पॉइंट शिक्स नैन थ्री डिवाइड वै थ्री यह आ रहा बेटा जीरो पॉइंट टू थ्री वन इसको हल करोगे तो जीरो पॉइंट टू थ्री वन आया ठीक है तो इसका मतलब यहां पर आया जीरो पॉइंट टू थ्री वन आया चलो हल करते हैं चलो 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 अब इसको इसको पूरा हल करते हैं गितार है मैं भी हल करता हूँ आप भी इसको हल कीजिए 8 divided by 2.303 तो यह आ रहा है बेटा इसको हल करने पर आया इसको हल करने पर आया इस पूरे हिस्से को हल करने पर यहां पर दिखा रहा है मेरे मुबाइल में 0.802 ओ माफ कीजिए आया है बेटा एंटी लोग हमने अबंट्रेum एकरें वीक पता हो जरौा के in तयर्या रही आनिक यानिकी रेटर को इंटील मैथर हम ने यह दो हमने यह जो मैंठर पढ़ा थे बेटा, rate integral method मैं आपको बता चुका हूँ कि यह जो method है, यह प्योर formula बेश्ट है, और आपको, आपने इतने सारा numerical बनाया है, मुझे पूरे है कि आपको सारे formula याद होंगे, इसके हम लोग ने कुछ formula तयार किया थे, बेटा है, एक था यह 2.303 t log क्या था, a not by a, और एक और formula ह है, बेटा, 2.303 t log a upon a minus x, एक यह formula हमने पढ़ा था, इसके लब एक formula मैंने आपको और बताया था, बेटा, 2.303 t log p not 2 into p not minus p t, तो आप अब तक, अब तक हम लोग ने already, अब तक हम लोग ने already, इतने formula देख लिये हैं, तो आपको याद है ना, इसके हमने धेर सारा निमेर क बनाया थे, मैंने आपको 8 pattern बताया था, 8 pattern मैंने आपको बताया था, अब चलिए, अब इसी में कुछ चीजे में आपको और बताना चाहता हूं, याद है बेटा, जिब कि इस topic मैं आपको numerical करवार था, first pattern, यहाद है न, first pattern, उसमें मैंने आपके एक चीज़ बताया था, कि ज जब भी अलग-अलग temperature पे, माफ कीज़े, अलग-अलग time पे, जब भी अलग-अलग time पे, केक आमान सेम आता है, तो वो प्रथम कोटी अभिक्रिया होता है, और अगर आपने ध्यान दिया होगा, तो आपने इन सभी formula के जितने भी numerical बनाये हैं, मुझे नहीं पता आपने न आप ध्यान देना, सभी प्रष्ण में लगभग सभी प्रष्ण में एक चीज लिखा रहता था, प्रथम कोटी अभिक्रिया, प्रथम कोटी अभिक्रिया, आपने नोटिस किया है, आपने जितने numerical बनाये हैं, लगभग सभी numerical में प्रथम कोटी अभिक्रिया लिखा रहता शायद मैं अभी वो स्लाइड में डिलीट कर दिया है वह आपको दिखाता आप दुबारा चेक कीजेगा तो इसका ये मतलब हुआ कि अब तक आप लोगों ने इस विधी में जितने भी निमेरिकल बनाए हैं बेटा वो सब ना प्रथम कोटी के अभिकरिया वाले निमेरिकल दियाने की आप यू समझ लो यह तीनो फॉर्मूला यू शोता है शोता एंब मैं अप लोगों को देडी ए बी काओ पर ने आप लोगों को भी फॉर्मूला बताता हूं पोटी का जो फॉर्मूला है वो बताने जा रहा हूं जीरो ओडर रियक्षन के लिए क्या फॉर्मूला होगा तो इसका जो फॉर्मूला होता है बहुत इजी है यहां देखना क्या करना है आप लोगों को इसका सूत्र है बेटा के अपान टी बड़ा ही सिंपल सा सुंदर सा फॉर्मूला इसमें तो लॉग भी नहीं लगता है इसमें लॉग भी नहीं लगता है और और अर्धा आयूकाल का सूत्र है अर्धा आयूकाल का 0.693 बटा के तो अब मैं आज एक लास में कुछ उदारन जीरो ओर्डर के भी बताऊंगा आप चिंटा ना करें जब भी परिक्षा में प्रष्ण आएगा तो प्रष्ण में साफ साफ लिखा हुआ आएगा प्रथम कोटी अभी क्रिया कर निमेरिकल बनाओ या शुन्य कोटी अभी क्रिया कर निमेरिकल बनाओ तो बेटा निमेरिकल बनाने का तरीका एकड़म सेम है निमेरिकल बनाने का तरीका प्रथम कोटी का और शुन्य कोटी का एकड़म सेमें एक ही जैसा प्रष्ण होगा ए आपको दिखाता हूं पहले से screenshot लो बहुत आसान है यह बहुत आसान है पसे screenshot लीजे इसका पहले बोर्ड इक्जाम में इसके numerical तीन नमबर के आते हैं बेटा तीन नमबर के आता है इसके numerical हाँ तो चलो अब मैं आप लोगों को इन दोनों formula में अंतर क्या है और समानता क्या है दोनों एक साथ आपको बताता हूं जैसे यहाँ देखना अगर मालो पर इक्जाम में कोशन आ गया मालो इक्जाम में कोशन आ गया कि एक अभिकारक है एक अभिकारक है जो दस ग्राम से घट करके 3 ग्याम रह गया 5 मीनट के बाद तो चलो क का मान ग्यात कीजिए क का मान ग्यात काना है ऐसा प्रस्ट अब कई पर मना अचुकी हो बैटा तो अगर प्रस्ट में अगर प्रस्ट में लिखा है अगर प्रस्ट में लिखा है for first order तो फॉरमूला दूस्वांदाइज करेंगे और अगर प्रश्ट में लिखा है फॉर माफ किई यइए फॉर जीरो ओर फिर फॉरमूला दूसरा ऊदम है तरीका एक्दम सेम् के ए नौट बाई ए बटा टी लीजे बस सूतरा लग है पर जो डेटा दिया रहेगा जो वैल्यूस दिया रहेंगे बग्दम सेम रहेंगे अब चलो फॉर्मूला में वैल्यू पूट अप करें बेटा चलो बताओ तो यहां के कमांड क्यात करना है यहां पर एपलाई करेंगे तो किसे करेंगे यह देखो के एनौट कमांड प्रारामभिक सांधरता दस एक निश्चित समय पर दिया गया सांधरता तीन बटा टाइम क्या दिया है पांच लिजिए एक जैसा निमेरिकल है तो आपने पैटरन वन से लेके पैटरन एड तक लगभग जितने कोर्शन मनाए हैं हर प्रश्ण में लगभग प्रथम कोटी अभिक्रिया लिखा हुआ आया था तो याद रखना आपको जब नेटा दिया रहेगा न डेटा तो उस डेटा से पता नहीं चाहां नए का अपना ना होगा चलो एक प्रश्ड मैं आपको जता हूं एक कालपनीक प्रश्ड है यह मैं आपको अपने तरफ पसे बना कर देता हूं आप पुझे वुर करके दिखाएगा रखेंश हाइग इसमें लॉक भीक आपको एपकर निकरना की टना इग्जाम्पल देता हूं मैं माल लीजे एक प्रस्ण है कि एक अभी कारक है जिसकी सांधरता 10.4 मोल पर लिटर से घट करके 6.8 मोल पर लिटर हो गया और ऐसा होने में समय लगा 10 मिनट तो चलिए तो चलिए के का मान ग्याद कीजिये और अर्ध आय उकाव गयाद कीजिये यदी if if reaction is zero order यदी reaction यदी रियक्शन जीरो ओडर होगा तो चलो एक बार इसको ट्राई करो एक बार ट्राई करेंगे बटाई यह मुझे बना के बताओ लीद यह यहां पर 0.36 है अब अर्थ आयो काल भी निकालो कि तारा बेटा हाँ पूरा आंसा निकालो ना पूरा केलिप्रेट करो बस क्या करना है आपको डिवाइड बैट टू के रहेगा एं नौट डिवाइड बैट टू के एक बच्चे ने आसा लिखा है 13.8 और कोई अंकी जी आसा लिख रहे है 13.8 और किसी ने आसा ट्राई किया किया अरे, हाल करो 0.66 विकाज रोबर 13.8 ठीक से हाल कीजे बेटा कितना आएगा केक अमान निकाल लिये हो न ठीक कितना आएगा राम कृष्णा, करियर फॉर इस्टडी और मुकेश इन्होंने सही आंसर दिया है बेटा इन्होंने सही आंसर दिया है 14.4 के आसपास आंसर आएगा इसका जो आंसर होगा वो 14.4 के आसपास होगा 14.4 के आसपास होगा हाँ प्रमोजी चलेगा आपका आंसर भी ओम शंकर पुस्पांजली पुस्पांजली ओम संकर पुस्पांजली हाँ बैटा तो इसका अंसर होगा इसका अंसर होगा अर्ध आयू काल का 14.4 कि आस पास इसका अंसर होगा 14.4 कंफर्म करेंगे बटे यह आरास का अंसर ठीक है ठीक है तो एक तो तो यहाँ पर गवड सुनेगा यह जो था यह छूड गया था यह मैंने आपको करवा दिया तो जड़ा कंफर्म करेंगे अभी आपने यहाँ पर क्या देखा बेटा कि परश्ण एक जैसा आएगा परश्ण जो है वो एक जैसा आएगा अब आपको तैग करना है कि कौन सा formula यूज करना बहुत आसान है अगर परश्ण में परथम कोटी लिखा रहेगा तब यह सूतर यूज करेंगे अगर परश्ण में 0 कोटी लिखा रहेगा तो यह method यूज करेंगे चलिए तो अब ये एक method था अब आगे बढ़ते हैं कहाली को आगे बढ़ाते हैं, अब अभिक्रिया का अदर, अब अभिक्रिया का जो कोटी है, उसे ग्याद करने के लिए, अगला method हम सामने रखने रखें हैं, आलेखी विधी, graphical method, यह जो आप देख पा रहे हैं, यह है, graphical method, यह याद करने वाला method है, ये याद करने वाला इसका जब भी परिच्छा में प्रस्न आता है तो आहम तोर पर एक नंबर का आता है तो देखते हैं आलेखी विधी क्या है ग्राफिकल मेथड क्या है जड़ो समझ्झे कुशिस करते हैं तो अब अगला जो मैथड में आपके सामने रख रही है वे है आलेखी विधी कुछ-कुछ बातों को समझेंगे ये विधी तब प्रयोग में आता है जब रियक्षन में एक ही रियक्टेंट भाग लेगा पहली बात ये reaction तब प्रयोग में आता है जब इस reaction में एक ही reaction भाग लेगा अब क्योंकि ये graphical method है क्योंकि ये graphical method है तो सुन के ही आप समझ यह होंगे कि इसमें हमको graph बनाना होगा इसमें हमको graph बनाना होगा और graph से पता चलता है कि कोई भी reaction कौन से order का है फर्स्ट ओडर के है, जिरो ओडर के है, थर्ड ओडर के है, एड सक्टरा, तो जब ग्राफ बनाना होगा, तो ग्राफ को किस तरह से डील करेंगे, चलिए उसके बारे हम बात करते हैं, तो आप पहले ये समझिए, कि आपको ग्राफ किसके किसके बीच बनाना होगा, आपको ज देख पाने है बटा इस विधी में हम rate और सांधरता ए के सांधरता के बीच में graph plot करेंगे सुनना अगर exam में question आया कि आले की विधी को समझाईए तो तुम कहना इस विधी में हम rate और सांधरता के बीच में graph plot करेंगे याने की दर और अभिकारा के सांधरता के बीच में हम लोग ग्राफ प्लोट करेंगे जैसे ग्राफ प्लोट करेंगे तो उस ग्राफ को देख करके आप और्डर पता कर सकते हैं पहली बात आपको इतना तो पता होना चीए बेटा कि ग्राफ हम कब बनाते हैं ग्राफ कब बनाते हैं, जब हमारे पास किसी experiment द्वारा पहले से data उपलब्द हो, जब हमारे पास किसी experiment द्वारा किये गए, data हमारे पास उपलब्द हो, तभी graph बनता है, इतनी तो common sense होगा बैठाब के पास, कि जब हमारे ग्राफ बनाना होता है, तो graph में x-axis और y-axis में हम च माल लो कि तुमने कुछ experiment किया गौर से सुना बेटा माल लो तुमने कुछ experiment किया और उस experiment में आपने बहुत सारे दर के मान निकाल लिये और बहुत सारे सांधरता के मान निकाल लिये तो आप इस बात को समझेगा graph वाला method तब हम use कर सकते हैं graph तो तब बनता है ना जब हमारे पास कुछ data कुछ values available हो तो माल लो कि आपने कोई experiment किया और उस experiment के दोरान आपको धेर सारे दर के मान जो है मिले और सांधरता के मान मिले अब आप क्या करेंगे इनके बिच graph plot करेंगे सांधरता और दर के बिच graph plot करेंगे तो लिजिये मैं यहाँ पर एक graph बना रहा हूँ एक तरफ मैं ले लूँँगा एक के सांधरता को और एक तरफ मैं rate का value लूँगा एक तरफ मैं rate याणी ki दर का value लूँगा अब ज़आग गौर से सुना मैंने क्या किया मेरे पास धेर सारे मेरे पास धेर सारे सांधरता के value आए और धेर सारे दर के value आए अब उनको मैंने graph में रखा अब मैंने क्या देखा कि जब मैं उनको graph में रखता हूँ यह देखो अलग-अलग गौर सुनेंगे बेटा अलग-अलग सांधरता के मान को और अलग-अलग दर के मान को मैंने graph में plot किया तो मुझे मालूम चला कि मुझे ना इस तरह के values मिले याने कि मुझे मुझे एक सीधी रेखा बंती हुई नजर आ रही है तो गौर्ज सुनना जब भी आप सांधरता और दर के बीच में graph plot करेंगे दिये हुए values को data को जब graph में plot करेंगे और जब आप दर और सांधरता की बीच में graph plot करेंगे और आपको सीधा line मिलेगा अगर आपको हाँ पर सीधा line मिला तो कह देना बेटा कि ये प्रथम कोटी का ये प्रथम कोटी का आने की first order reaction है मैं आपको पहचानना सिखा रहा हूँ मैं आपको पहचानना सिखा रहा हूँ order कैसे पता करते हैं लेकिन मान लो कि तुम ने एक graph बनाया गौर से सुनिये ग्राफ में plot किया तुम क्या देखते हो कि इसके values यहाँ वहाँ बिखर हुए थे इसके values यहाँ वहाँ बिखर हुए थे कोई निस्चित रेखा नहीं बन रहा था कोई निस्चित लाइन नहीं बन रहा था अब मैं परेशान हो गया अरे भई मैंने बहुत सारे सांधरता के मा का स्कॉायर कर देते हैं तो जैसी मेरे पास जितने भी सांधरता के मान थे उनका मैंने स्कॉायर किया तो बैटा स्कॉायर करते ही सारे के सारे वैल्यू एक ही लाइन में एलाइन हो गया याने के मुझे मिल गया एक स्ट्रेट लाइन तो बैटा जब सांधरता का स्कॉायर करन पर इस ट्रेट लाइन मीले, तो कह देना सर, यह second order reaction है, तो ऐसे graph के मतल से पता करते हैं, चलिए, एक graph और बनाते हैं बेटा, एक graph और बनाते हैं, फिर से मैंने graph बनाया, इसित में एक बिड़े itself, और के बीच में, वर सांधिरता की बीच में, फिर उसको मैंने graph में plot किया जब मैंने graph में plot किया तो फिर से देखता हूँ कि सारे value यहाँ वहाँ बिखर हुए है एकदम random है तो अब मैं समझ गया कुछ बदलाव तो करना पड़ेगा एक सीधी रेखा कही पर भी मुझे नहीं मिल रही है तो मैंने बदलाव करने के बारे मैं सोचा तो अब मैंने यहाँ पर square किया जब मैंने square किया तब भी value systematic नहीं हो पा रहा था लेकिन जब मैंने cube किया सान्धरता का जब मैंने cube किया तो cube करते ही सारे जो values थे सारे जो data थे बिटा वो एक ही line में align हो गया याने कि जैसे ही मैंने सान्धरता का cube किया तो मुझे straight line मिले तो तुम कहना कि सार जब भी हम डर और सान्धरता की बीच में graph plot करते हैं और सान्धरता का cube करते हैं उस समझा भी straight line मिले तो बेटा यह कहलाता है third order reaction तो इस परकार से आपको परिच्छ में इसको explain करना है यह बस मैं explain करने को आएगा इससे कोई numerical नहीं है बस आपको यह explain करने को आएगा और और एक graph और है एक graph और है ज़रा ध्यान से सुनना बेटा इस बाद फिर से मैंने सान्धरता और दर की बीच में एक graph plot किया जैसे मैंने सान्धरता और दर की बीच में graph plot की है तो मैं क्या देखता हूँ कि मुझे सारे values इस तरह से मिल रहे थे याने की एक सीधी रेखा मिल रही थी तो आपको याद है जब क्रिया का दर सान्धरता पर निर्भर ना करे तो इस टाइप के reaction को क्या बोलते हैं भई जीरो order reaction तो बस आपको परिच्छा में इसको explain करना है कैसे explain करोगे तो तुम कहना कि जब बहुत सारे experiment द्वारा हमने कई सान्धरता के और कई दर के data collect किये हमने उसका जमा किया उसके बाद हमने graph में plot किया बीना किसी परेशानी के अगर सीधी रेखा हमें मिल जाए तो प्रथम कोटी अभी करिया है लेकिन सान्धरता का स्क्वार करने के बाद अगर सीधी रेखा मिले तो second order है और cube करने पर मिले third order और अगर सान्धरता को बढ़ाने पर दर का मान ना बढ़े तो यह शुने कोटी का रियक्षन होता है बस आपको ऐसे इसको explain करना होगा बेटा प्रीजट स्क्रिन्शौट ले लेङे हाँ बहए लाग और एं्टी Wuhan कवान परिश्या में दिया रहे हैं आप चिंता ना करें लाग और एंटी लाग का जो मान रहता है ना वह परिच्शह में दिया रहता है वह परिच्शह में दिया रहता है आप लॉक्ट ringing या कर सकते नहीं मैंने पिछले क्लास में इसके बार में डिसक्स किया था लॉक टेबल इसकोल में देते नहीं है और आप उतना सारा वैल्यू याद नहीं कर सकते हैं तो लॉक का वैल्यू और एंट्री लॉक का वैल्यू परश्ट में दिया हुआ आएगा आप चिद्धा ना करे है वो 60 km दूर है 60-65 km दूर तो वहां से मैं आता हूं रोज सुबह आपके लिए लाइब क्लास लेने के लिए तो कभी-कभी कुछ परिशानी हो जाती है इसलिए क्लास मैं एक दो क्लास डिश्टर्ब हुआ है बीच में ठीक है तो उसी वजह से है तो थोड़ा सा सहयोग कीज मैंने आपसे वादा किया है कि दिसंबर तक आपका सिलिबस हो जाएगा तो वो हो जाएगा बिल्कुल निश्चित रहे उसके लिए ठीक है वो क्लास डिश्टर्ब होता है कभी-कभी वह उसी वजह से बहुत दूरी से आना पड़ता है जिसके कारण जो है कभी-कभी कई का और कि प्राब्लम हो या कोई और प्राब्लम हो तो यह कुछ कारण होते हैं पर में n Tu से इसको क्या करना है से ही निकाला जाता है तो आपको एक्सपरिमेंट करके डेटा कभी निकालने का मौका मी ले तो यह ग्राफ बनाने का मौका मिलेगा तो चिंता gefेक्ष़् एक्सपरिमेंट के द्वारा जो डाटा दिया जाएगा अगर एक प्रस्ण है मैंने देखा एंसी आटी में एक प्रस्ण है उस प्रस्ण कैसे दिया है देखना बिटा आपको ने एक उधारन बताता हूं केंसी अ कि प्रेष़् concept मेंThis pre मैं मैं चाल पनिकसा का अधार्ण बता रहा हो कि यह निस्चित पBUर नहीं है टो आप चौ अब सरे टो आपके पुस्तात क्रें पुस्ता में आपको जो भी available रहेगा और dar command जैसे जैसे आपको दिया जाएगा तो माल यहाँ पर मैं कुछ values दूँगा बेटा यहाँ पर मैं आपको कुछ values दूँगा तो बस क्या करना है आपको जो भी value दिया रहेगा ना उसो graph में plot कर देना एक तरफ सांधरता का मान ले लेना ठीक है और एक तरफ दर का मान ले लेना अब इतना तो आपको पता है ने बेटा इतना तो आपको पता है ना कि सांधरता का मान बढ़ाने से दर का मान बढ़ता है सबको पता है ने बात सांधरता का मान बढ़ेंगे तो दर का मान बढ़ेगा बस पिर क्या करेंगे यहां अलग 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 दर का जो मान है और सांधरता का मान है इसको यहां प्लोट करना यहां जो वैलू दिया रहेगा ना ग्राफ तो बनाने आता है ना वी दस्वी से पढ़ रहे हम लोग ग्राफ बनाने हर बच्चे को आता है तो ऐसा ग्राफ का टेबल बने रहता है यह बहुत असान है हाला कि इसके प्रश्ट बहुत कमाते हैं तो बेटा आपको अलग अलग सांधरता का मान और दर कमान दिया रहेगा बस उसको ग्राफ में प्लॉट कर देना अगर बिना किसी परेशानी के आपको एक इस्ट्रेट ल रहने के लिए ऐसा प्रश्ट आपके पुस्तक में मिल जाएगा पर मैं क्लियर कर दूँ यह प्रश्ट बोर्ड इग्जाम में मतलब नहीं आता उसका कारण है कि फिर वही बात फिर बात ग्राफ कर टेबल ग्राफ ग्राफ इसकूल में नहीं देंगे अगर आप गड़ित क प्रश्ट बनाने वाले को भी यह पता है कि अगर यह प्रश्ट देंगे तो बच्चे फस जाएंगे इसलिए यह ग्राफ बनाने वाला प्रश्ट नहीं आता हाँ पर क्या प्रश्ट नहीं आएगा कि अले खी विधी को समझाईए इसको एक्सप्लेंट कीझे यहूद बस इसे को एकस्प्लेंट करना है आपको ठीक है आगे बढ़ते हैं यहां एक बच्चा लिख की भेज रहा है यह सर 4.22 नंबर का कोशन है अब बैटा आप कौन से राज्य से हैं आप कौन से स्टेट बॉर्ड में हैं मुझे नहीं पता ठीक है पर एक बच्चा जो है लिख की भेज रहा है कि सर मेरे पुस्तक में 4.22 परस्न जो है गराफ वारा ह ठीक है ट्राइ कीजिएगा अची बात है आगे बढ़े बेड़ा ठीक है आगे बढ़ते हैं तो अब अब यह एक विधी था तो अभी भूलेंगे नहीं बैटा अभी मैं आपको अभी क्रिया की कोटी ज्याद करने का अलगरा तरीका बता रहा हूं तो अब तक हम लोग ने प्रारंबिक दर्विधी पढ़ लिया बटा समाकलंदर्विधी पढ़ लिया अब यह बहूं देख लिया औरव इभी हम लोगों ने अब बात करते हैं दरिस्थरांग इकाई विधी यह इसके परस्ण भी आते है पर क्लियर कर दो बैटा इसका भी परस्ण परिच्छह में आता है तो एक नंबर कहीं आता है एक नंबर का जबकि ये जो तीन टापिक पढ़े थे ये तीन नंबर में आता है तीन नंबर में और कभी कभी तो ये पांच नंबर में भी देखा गया है ये जो तीन टापिक पढ़े हैं ये परिच्छा में कभी तीन नंबर कहीं पांच न कि इस बिदी क्या होता है इसमें कैसे हम किसी अभी कुटी जात कर सकते हैं इससे किए और जुच्टेंटजी आखरी में 5 मिनट थोड़ा सा हमनों discuss कर लेंगे कि यह तो physical का यह पीजिकल का आखरी चेप्ट RIGHT ही तौन कौन सा चेप्टर जो है कई बच्चे लगतार कमेंट कर रहे थे सब यह चप्टर पढ़ाई यह चप्टर पढ़ाईया तो थोड़ा सा है क्लास अभी खतम करने के बाद बस दो मिनट में आपके साथ डिसकस करूँगा उसको फॉलो करने कोशिस करेंगे ठीक है चलो अब इस विधी में हम लोग आते हैं बहुत सिंपल सा विधी है इसमें जो दर इस्थरांग होता है दर इस्थरांग बटा मतब के के आपको दर इस् समझ लेते हैं कि दर इस्थरांग की कैसे किया घार की आती है आखिर दर इस्थरांग जो होता है उसका की क्या क्या होता है यहां पहले उसके लिखो दर्नियम कैसे लिखते हैं बैटा रेट इक्वल टू के एप ऐसा अब एक काम करो यहां से केक वळक कर दो केक वळक कर दो उपर क्या चला जाएगा रेट और नीचे क्या जाएगा बैटा अच्छा मुझे बताओ बैटा रेट रेट का यूनिट क्या होता है रेट का इकाई होता है मोल मोल पर लिटर इसका इकाई होता है मोल पर लिटर पर सेकेंड और नीचे क्या है नीचे देखो ये ब्रैकेट बना हुआ है नीचे में ब्रैकेट बना हुआ है ब्रैकेट का मतलब होता है सांधरता सांधरता और सांधरता का इकाई क्या होता है मोलपर लींटर तो उस हिसाब से ऊस हिसाब से यहाँ पर मोल कड़ गया लीटर कड़ गया अब बताएए के का मान क्या हो गया बेटा तो के कमान बज गया पर सेकेंड तो जब भी किसी प्रश्ण में जब भी किसी प्रश्ण में के कमान पर सेकेंड दिया रहेगा तो समझ जाना बेटा आपका जो रियक्षन है वो फर्स्ट ऑडर है याने कि इस रियक्षन में केवल एक ही रियक्टेंट भाग ले रहा है आप देखे होंगे इसके पहले जितने भी चैप्टर को शुरू से पढ़ेंगे तो कई चीज़ें ऐसे रहती है जो शुरू से शुरू में बताया गया होता है और बाद में उसका प्रयोग होता है तो ऐसी दर इस्थरांग जो है यह शुरू में यूज झालने स्थे वह संधरता पर निर्भर करता है और जब आप इस समयरूपाथी के चिन को हटायोंगे पर स्थरांक लगता है गार्एश theory और है जब आटिन बहुछ प्रथम कोटी अभिक्रिया है लेकिन अगर मालो किसी अभिक्रिया में दो दो रियक्टेंट पार्टिसीपेट कर रहे हैं दो दो रियक्टेंट पार्टिसीपेट कर रहे हैं तो चलो दर कंडियम कैसे लिखूंगा मैं तो दर कंडियम लिखूंगा रेट के यहां ए ले लिया यहां पर B ले लिया यहां से केक वाला कर दो बैटा उपर क्या चला गया rate नीचे क्या आ गया A और B आ गया अब जल्दी से बता आओ rate का क्या ही क्या होता है rate का rate का rate का क्या ही क्या होता है यह हमेशा होता है mole per liter per second और बैटा यह bracket है आप देख पा रहे हैं यहां bracket बना है तो bracket मतब सांधरता और सांधरता का इकाई क्या है mol per liter एक और ब्रेकेट बना है तो फिर से लिखूंगा mol per liter तो उस हिसाब से यहाँ पर mol, mol, liter, liter कट गया तो के का मान क्या बचे का बेटा तो अब यहाँ पर के का मान होगा क्या बचा मोल उपर जाएगा तो मोल इनवर्स लीटर उपर जाएगा तो लीटर बन जाएगा और उपर में क्या बचा पर सेकेंड तो लीजिए जब भी किसी प्रश्ण में जब भी किसी प्रश्ण में के का के का मान पर मोल लीटर पर सेकेंड में दिया रहेगा मोल इनवर्स लीटर सेकेंड इनवर्स में दिया रहेगा तो कह देने बटा यह जो रियेक्शन है यह सेकेंड और है यह सेकेंड और हैं बहुत आसान था है यह तो बहुत आसान है यह तो चल La come करो अब मुझे ना अगर मालो हम तीन रियक्टेंट ले लेते हैं तीन रियक्टेंट तो अब इस बार के का क्या इकाई बनेगा मुझे चलो बताओ खुछ से निकाल के बताओ चलो जैसे मैं यहाँ पर किया ना से वसी करना है बेटा उसे कॉपी कीजिए और तीसरा वाला मुझे बना के बताओ ठीक है हाँ मयूर जी टाइम जो है उसको हम सेकेंड में लेके चलते हैं ठीक है हाला कि टाइब करने में थोड़ा दिक्का जा सकता है लो डॉलर जी ने आंसर दे दिया बेटा आप अपना अच्छा सा नाम रख लो और ना आईडी बना लो क्या ऐसे आंसर आप मैंने देखा है आप आंसर जल्दी दे देते हो पर आपके आईडी में क्या लिखा है डॉलर अब मैं क्या समझू अब कौन है तो थोड़ा सा नाम अच्छा से रख लीजी अपना और आईडी बना लीजी बेटा कि अगर आप आप आंसर दे रहो इसलिए बोल रहो इसकां सवरोह बाटा इसकां सवरोगवा पर लीज़ senate लिटर सकौईर पर से मैं है को ऑम् शंकर ने भी बताया राम्क्रिश्नी ले नुक – आरिया करियर फॉर इस्टडी ठीक बटा अब अब अगर माल लो अगर माल लो किसी अभी क्रिया में गौर से सुने गाँ अब अगर किसी अभी क्रिया में किसी ने यह कह दिया कि किरिया का जो दर है कि किरिया का रहता पर नीरभरी नहीं कर रहा है अगर कुरिया का जो दर रहें डर वो किसी अभिकारक के सांदरत पर निर भर ही नहीं में अगर उसमें नीर्बर नी करेगा अगर मानलोध का मान अगर मान L丘 का मान पर लिटर पर सकन्ड Subscribe test अब किसी क्रॉष्ट में के कामान ऐसा त्या हो कह देना बेटा यह zero order है और वैसे भी zero order क्यों हुआ क्योंकि अभी क्रिया का दर सांधरता पर निर्भर नहीं कर रहा है तो आपको तो पता है जब ऐसा नहीं होता तो वह zero order होता है और zero order के लिए के का ये मान होगा प्लीज कॉपी कर लेंगे इसको ठीक है तो ये एक विधी होता है ये विधी होता है बेटा क्रिया का दर पता करने का ये बहुत सीम्पल है अब इसके प्रश्ण कैसे आते मैं आपको दिखाता हूँ इसके प्रश्ण कैसे आते हैं ये मैं आपको दिखाता हूँ ठीक है इसमें किस तरह के प्रश्ण आते हैं चले मैं आपको उदारण दिखाता हूँ ठीक है यहाँ देखना जैसे मान लो आपको मैं एक प्रश्ण दे रहा हूँ आपको कुछ दर इस्थरांग का मान दूँगा दर इस्थरांग के मान आपको मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ जैसे की के इकवल टू 2.39 इंटू 10 दूपार मानस 2 पर सेकेंड 0.1 इंटू 10 दूपार मानस 3 पर मोल लिटर पर सेकेंड के कमान दिया है बेटा 4.6 पर सेकेंड के कमान दिया है बेटा 9.1 इंटू 10 पर मानस 3 मोल पर लिटर पर सेकेंड के कमान दिया है बेटा 6.1 इंटू 10 पर मानस 1 पर मोल स्कार लिटर स्कार पर सेकेंड अब आपको प्रस्ट में सिर्फ इतना पूछेगा कि चलो यह जो अलग अलग दर स्थरांग के मान दिये हैं इनको देख के बताना है कि यह कौन कौन से कोटी की अभिक्रिया है बस ऐसी प्रस्ट आएगा तो इसमें आपको जो वैल्यू दिया हुआ इन वैल्यू से कोई मतलम आपको सिर्फ दर के इकाई ओपर दिया हुए इस पर आपको ध्यान देना है तो चलिए इसके आफर मुझे बताएंगे बेटा समझें न कैसे प्रस्ट ना आएगा आपको नहीं सब्सक्राइगा यह एक नमबर में आता है यह मैंने देखा यह आता है पर इच्छा में इसक बेटा ठीक है राम कृष्ण जी ने असर दिया कीरती गुपता अंकीत नेलीमा अखिलेश पुस्पांजली ओम शंकर नीरज कुमार साबास बेटा सीधा सीधा आपको यह बताने वारा हूँ सीधा सीधा मैं आपको यह बताने वारा हूँ कि रियक्षन का जो स्पीड होता है जो दर होता है वो कैसे ताप मान की उपर निर्भर करता है अब यह तो आपको पता है यह बटा ताप मान बढ़ाऊंगा तो क्रिया का दर बढ़ सब्सक्राइब तो कितना किया का दर बढ़ाऊंगा तो कितना किया का दर बढ़ जाएगा यह सब हम इस चैप्टर में सीखने को मिलेगा अच्छा जी ठीक है अब यह तो मैं जान गया कि एक प्रकू अफ जाता है और हम पढ़ने जा रहे बेटा आरहीनियस का सिध्धाद आरहीनियस का थेश्वरी इस TOPIC को समझने से पहले कुछ शब्दावली है जो आपको पहले से पता होना चाहिछ यह जो टॉपिक है बेटा इस टॉपिक को समझने के लिए आपको कुछ शब्दावली कुछ कुछ टर्मिलोजी पहले से पता हो जैसे कि जैसे कि यहाँ पर मैं आपके सामने कुछ टॉम्स यूज करूंगे बेटा यह देखो यहाँ कुछ टॉम्स हो रहे हैं क्या टक्कर होता ही यह देखेंगे तो यहाँ पर कुछ टॉपिक है जो आपको एक-एक करके समझना पड़ेगा तब जाके आप आरहनियस के सिध्धान को समझ पाएंगे यहाँ पर कुछ टॉपिक है यह करके मैं आपको समझाओंगा पहले इसका स्क्रीन शॉट ले लिजिए फिर एक जो सारे टॉपिक आप देख पा रहे हैं तॉपिक देख पा रहे हैं प्याँ टक्कर आवृति प्रभावी टक्कर उर्जा अवरोध और सक्रीन शॉट इनको इंग्लिश में क्या मोलता है इक बार मैं लिख देता हूं आपके सामने इस जो आप देख पा रहे हैं यह टकर आवृति यानिए कि सो बोते है collision, collision frequency, इसे बोलते हैं प्रभावी टक्र को effective collision इसे बोलते हैं, effective collision इसे उर्जा अवरोत को बोलते है इसे बोलते हैं एक्टिवेशन एनरजी और चलिए इनसा भी topic को एक एक करके मैं समझता हुँ है ठीक है सब निसका इसकी शॉट ले लिए होगा जब बर और इसके ले लिए इस अब लिखा हुआ है उसके साथ में आपके उपर निभर कैसे करेगा इस टॉपिक में आपको एक बास समझनी है कि जब निमेरिकल बनाएंगे तो बेटा हम लोग दर को दर को दर इस थरांग के रूप में देखेंगे सिंपल सी कहानी है अगर दर इस थरांग का मान बढ़ेगा तो दर का मान बढ़ेगा दोनों आमने सामने है डारेकली प्रपोस्टनल है और अगर दर इस थरांग का मान कम होगा तो फिर दर का मान भी कम होगा तो आरहेनियस नाम के साइंटिस्ट ने ताप मान का असर दर इस इस चीज को आसान करने के लिए numerical easy करने के लिए ये कहा कि क्योंकि क्योंकि जो दर होता है जो दर होता है वो दर इस थरांग के बिल्कुल सामने पाया जाता है यानिकि directly proportional होता है तो तो सिपल सी कहानी है कि भई अगर के का मान बढ़ेगा तो दर का मान बढ़ेगा तो हम इस topic में आरहनियस के सिधान्त के अंदर हम ये सीखेंगे कि ताप मान किस तरीके से के को प्रभावित करता है क्योंकि बेटा के जिस तरह से प्रभावित होगा दर भी वैसी प्रभावित होगा अगर ताप मान बढ़ाने से के का मान बढ़ेगा तो दर का मान भी बढ़ तामान कैसे दर को प्रहवित करता है पर दीडे द bought आगे बढ़ते जाएंगे तो आप ये समझेंगे कि ठेउरी कुछ और है वो कहता है कि ताप मान भ़ रहाने से दर का इस्थरांग बढ़ताएं दर इस्थरांग का मानड़ता है और फिर हमको पता है कि दर इस्थरांख सुभविक सी बात है वो दर पे निर्भर करता है तो फिर वो भी बढ़ेगा तो याद रखना अगर परिच्छा में प्रस्ण आएगा कि आरहनियस के सिधान को एक्स्प्लेन कीजिए समझाईए तो अब शुरू में ऐसा कह सकते हैं कि कि आरहनियस नाम के साइंटिस्ट ने हमें ये बताया कि किसी भी क्रिया का जो दर होता है वो तापमान पर कैसे निर्भर करता है और आरहनियस नाम के साइंटिस्ट ने बताया कि जब जब हम तापमान को बढ़ाते हैं तो क्रिया का दर बढ़ता है ये सिंपल लॉजिक था उसके पेराग्राप चेंज करके लिखना कि जब हम तापमान को बढ़ाते हैं तो असल में दर इस्थरांग का मान बढ़ता है जब तापमान बढ़ाते हैं तो दर इस्थरांग का मान बढ़ता है और दर इस्थरांग का मान बढ़ेगा तो फिर सोभविक सी बात है दर का मान भी बढ़ जाएगा तो यह सब आपको धीरे से एक्स्प्लेंट करें नोट में आपको लिखाव मिल जाएका चिंता ना करें तो बस एक बात क्लियर कर दूं कि हम लोग ऊपरी तौर पर यह कहते हैं कि तापमान बढ़ाने से दर बढ़ेगा लेकिन अंदुरूनी तौर पर ज यहां लिखा हुआ हैं इस स्टेंट में लिखा है कि आरहेनियस बता रहे हैं कि कैसे दर इसथरस्थरांक में यह लिखा हुआ है कि जब जब मैं ताप मान को जब जब मैं ताप मान को दस डिगरी सेलसियस बढ़ाता हूं जब जब वो लगबाग दूगना हो जाता है यह आपको परिच्छा में लिखना है अगर आएगा अरहनियास का थेयोरी क्या होता है तो इतना कम से कम आपको लिखना पड़ेगा अब आपने ये तो कह दिया यहां भाई ताप मान बढ़ाने से दर इस्थरांग बढ़ेगा यानि कि दर औरहनियास ने एक सूत्र दिया बेटा औरहनियास ने इसका एक सूत्र दिया और वह सूत्र कुछ इस प्रकार का है यह सूत्र कुछ इस प्रकार का है यह मैं थोड़ा छोटा कर देता हूं यह देखो औरहनियास नाम के सांटिस ने एक सूत्र दिया यह देखो बेटा k1 log k2 by k1 ea 2.303 r t2 minus t1 t1 t2 लीजिए ये है वो सूत्र ये है वो सूत्र जिसके मदद से आप ये पता लगा सकते हैं कि ताप मान बढ़ाऊंगा तो दर कित्ता बढ़ेगा अब इस सूत्र में अब इस सूत्र में क्लियर कर दूं कि बेटा k1 दर इस थरांख है दर इस थरांख है t1 ताप मान का और के टू जो है के टू जो है ये दर इस थरांख है टीटू ताप मान का और यह E A क्या है बेटा E A जो है न यह activation energy है यहां लिखा था न मैं यहां पर लिखा था न यह देखो सक्रियन उर्जा सक्रियन उर्जा को सक्रियन उर्जा को E A से दर्शाथे अभी बताऊंगा मैं यह सब क्या क्या होता है यह सब बताया जाएगा चिंता ना करें तो E A मतलब सक्रियन उर्जा होता है तो वापस चलते हैं अब E A का मान प्रश्ण में दिया रहेगा चिंता मत करो अच्छा R क्या है? R gas constant है R gas constant होता है किता हो तो बेटास के value? 8.314 Joule per Kelvin Joule per Kelvin अब मैं आपको दिखाता हूँ कि परिच्छे में प्रश्ण कैसे आएगा परिच्छे में प्रश्ण कैसे आएगा मैं आपको दिखाता हूँ अब यह बताओ हम यहाँ पर यह तो समझ गए कि ताप मान बढ़ाऊँगा अगर मैं ताप मान बढ़ाऊंगा तो दर इस्थरांग बढ़ेगा और दर इस्थरांग बढ़ेगा तो दर बढ़ेगा सिंपल सी बात है तो मालो किसी प्रश्ण में पूछ दिया कि बताओ अगर 200 केल्विन पे दर इस्थरांग का मान 2.4 इंटू 10 पावर मैनस 2 हो गया है तो ताप मान को बढ़ा के अगर 600 केल्विन कर देंगे तो दर इस्थरांग का मान कित्त हो जाएगा ऐसा प्रश्ण आएगा आपको तो यही जानना है ना कि ताप मान बढ़ाने से दर बढ़ता है पर कितना ताप मान बढ़ाऊंगा तो दर कितना बढ़ेगा यही तो आपको सीखना है बेटा क्यों देखिए तो मैं आपको अभी बता चुका हूं कि छोटा वाला ताप मान T1 रहता है बेटा याद तो बड़े वाले बड़े वाले ताप मान को टीटू बोलते हैं और बड़े वाले ताप मान के सामने जो के का मान होगा वो के टू होगा तो प्रश्ण में क्या पूछा है बेटा प्रश्ण में ये पूछा है कि जब ताप मान कम था प्रश्ण क्या पूछ रहा सुनना आप मान बढ़ा देंगे तो इस पिट बढ़ जाएगा तो इस पिट बढ़ के कितना हो जाएगा यह आपको ग्याब करना है तो सूत्र क्या है आपके सामने बटा इस सूत्र में अगर मैं इसको एप्लाई करूंगा तो कैसे बन जाएगा देखते हैं log k2 by k1 ea का मान प्रश्ण में दिया रहेगा ea का मान प्रश्ण में दिया रहेगा 2.303 r का मान कितना होता बता चुका हो मैं अब ती 1 t2 कितना है तो t2 है 600 minus 200 बटे 200 multiply by 600 थोड़ा गुड़ा भाग करने में तकलीफ जरूर होगा यह आसानी से calculate नहीं होता याद रखना इस topic के numerical बहुत कठीन है calculation के point of view से समझने में दिक्कत नहीं आएगा पर calculation करने में हालत खराब हो जाएगा आपका तो अब देखो बैटा अब आपको k1 कमान दिया है k1 कमान दिया है ea कमान दिया है ताप मान दिया है और आपको क्या ग्याद करना है तो इस प्रश्ण में आपको बोल रहा है कि k2 कमान ग्याद कीजिए तो बस सूत्र बहुत easy है calculation करने में थोड़ा सा हालत खराब जरूर होगा पर practice करते करते वह भी आ जाएगा तो आप सुनों जहां से इस पूरे topic से हमें क्या समझ में आया ताप मान बढ़ाने से speed बढ़ जाता है पर कितना ताप मान से speed कितना बढ़ेगा इस सूत्र से अब ज्याद कर सकते हैं तो अभी है काल्पनिक उदारन लिया है इसका वास्तविक उदारन भी हमनों بعد में करेंगे पहले इसका screenshot ले नेंगे ठीक है तो अब चलिए पीछे कुछ शब्दावली मैंने दिखाए थे यहाँ इन निमेरिकल मनाने के लिए आरहिनियस के सिधान को अच्छे समझने के लिए पहले आपको उन शब्दावलियों को समझना पड़ेगा यहाँ पर कुछ टक्करावरित्ती लिखा है इफेक्टिव कोलिजन लिखा है थ्रस्षोर एनरजी और एक्टिवेशन नरजी चलो इन सबको एक एक करके समझते हैं बेटा ठीक है चलो कहानी को आगे बढ़ाते है अब सुनना होता क्या है मालो मैंने एक कंटेनर ले लिया इसको ध्यान समझना एक बरतन ले लिया इसके अंदर दो परकार के गैस है इसके अंदर दो परकार के गैस है मालो यह एक को मैंने पीले रंग से दर्शाया है और माल लेते हैं एक को मैं नीले रंग से दर्शाया रहा हूं दो परकार के गै उसे जब इनके बीच में को गाँ चाहशं होगा तो यहां से यहां से यहां से है मैं बनके यह बाहर निकल जाएंगे जब इनकी बीच में होगा और ने प्रोड़क्ट थो अभिकारफ आप सुना होता क्या है यह गास के अडु है यह ऻूए लीडाफ Neil के अभा वहां भागते रहते हैं और आपस में टकराएंगे गैस के अड़ू यहां वहां भागते रहते हैं और आपस में टकराएंगे तो अब देखना क्या होता है यह जो गैस के अड़ू है वह लगातार आपको यह जो गैस के अड़ू है वह आपको लगातार यहां वहां भागते ह लगातार गती कर रहे हैं वह यहां वहां भागता वह दिखा रहा हूं यह मैं इनको भागता वह दिखा रहा हूं तो यह देखिए यहां वहां भाग रहे हैं और एक दूसरे से टकराएंगे अभी यहां भाग रहे हैं और एक दूसरे से टकराएंगे देखिए यहां पर क्या तक रागए यह दून टक रागए आप देख सकते हैं यह पर यह दून टक रागए। अब वेटा जले के लिएक्शन होने के चांस्पते हैं जब की यह अपस में टक राएंगे तो इनके बीच में reaction होगा पर अब सुनना क्या होता है logic बहुत simple सा है जब gas के अड़ू आपस में टकराते हैं तो उनके बीच में reaction होता है अभी क्रिया होता है आरहेनियास का सिध्धान क्या कह रहा है सुनो आरहेनियास का सिध्धान कहता है कि जब गैस के अड़ू आपस में टकराते हैं तो उनके बीच में रियक्शन होता है पर ये ज़रूरी नहीं है कि गैस के अड़ू टकराएंगे तो रियक्शन हो ही जाएगा ये ज़रूरी नहीं है मैंने कहा ध्या सुनना मैंने कहा गैस के अड़ू जब टकराते हैं तो reaction होता है पर ये ज़रूरी नहीं है कि वो टकराएंगे तो reaction हो ही जाएगा तो इसे कहानी के मतलब यह है बेटा कि सिर्फ नॉर्मल तरीके से टकराने से बात नहीं बनेगी टकराते वक्त उनके अंदर enough energy होना चाहिए परियाप्त उर्जा होनी चाहिए और उनको जो टकराव है वो टकराव जो है वो इतना भयानाक होना चाहिए कि उनकी बीच में reaction हो जाए तो बेटा सिर्फ टकराव से बात नहीं बनेगी परभावी टकर होना जरूरी है परभावी टकर के मतलब होता है वो टकर जिससे reaction हो जाए तो यहाँ आप देख सकते हो कि बहुत सारे अडू आपस में टकरात हो रहे हैं पर यह जरूरी नहीं है कि इनके बीच में reaction हो जाए अब यह यहाँ वहाँ घूम रहे हैं और आपस में टकरा रहे हैं पर reaction अभी नहीं हो रहा है याद रखना अभी मान लो बेटा इनके बीच reaction नहीं हो रहा है तो अब मैं क्या करूँगा अब मैंने सोचा कि यह टकरात हो रहे हैं पर सायद इतने ताकत से नहीं टकरा रहे हैं कि reaction कर सके तो अब मुझे इनके अंदर के ताकत को बढ़ाना पड़ेगा सिंपल से कहानी है मुझे इनके अंदर के ताकत को बढ़ाना पड़ेगा और कैसे बढ़ाऊ ताप मान बढ़ाके ताप मान बढ़ा के तो अब मैं क्या करूँगा बेटा इस बरतन को गर्म करूँगा मैं इस बरतन को गर्म करूँगा है ना तो मैं यहां से इस बरतन को गर्म करूँगा यानि कि ताप मान को बढ़ाऊंगा मैंने कहा कि मैं यहां पर ताप मान को बढ़ाऊंगा तो जैसे ये बरतन गर्म होगा तो अचानक से मैं क्या देखता हूँ इनका स्पीड बढ़ गया इनका वेलोसिटी बढ़ गई और अब ज़्यादा तेजी से टकरा रहे हैं अचानक मैंने क्या देखा कि इन दोनों अड़वों के बीच में भयानक टकर हुआ इन दोनों की बीच में ढह Persily से टकर हुआ तो इनके मतलब बीच में reaction हो जाएगा और यह जो टकराव है अभी इस के गिच्ट में reaction नहीं हुआ है तो आइसाँ नहीं होता कि परमन बढ़होगे कुछ लोग अभी भी नॉर्मल तरह से एकदम नॉर्मल तरीके से टकर कर रहे हैं रियक्षन नहीं हो रहा है पर क्योंकि मैंने ताप मन बढ़ाया तो ताप मन बढ़ाने से मैं क्या देखता हूँ बिटा कुछ अड़ों के बीच में प्रभावी टकर हो रहा है तो आप इसो कैसे क्लासिफाई करेंगे आप कहेंगे कि सर ये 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 इस सिर्फ कहलाएगा सामानिय टकर टकर और इसे आप कहेंगे प्रभावी टकर प्रभावी टक्कर यानि कि यह सिर्फ कॉलिजन कहलाएगा और इसे बोलेंगे बैटा इफेक्टिव कॉलिजन तो यहाँ पर आरहेनियस नाम के सैंटिश ने क्या बोला कि गैस के अडू यहां वहाँ भागते हैं और भागते वक्त टकराते हैं और टकराने से रियक्षन होता है पर यह जरूरी नहीं है कि अडू टकराएंगे तो रियक्षन हो ही जाएगा अडू के बीच में प्रभावी टकर होना जरूरी है तो आप पहले कहाँ देखे थे बैटा अडू यहाँ वहाँ घूम रहे थे और टकरा रहे थे ताप मान बढ़ा तो रियक्षन फास्ट हुआ तो आरहेनियस का सिध्धान का अगला पॉइंट यह है कि ताप मान बढ़ाने से प्रभावी टकर बढ़ता है और जब प्रभावी टकर बढ़ता है तो रियक्षन का स्पीड बढ़ता है तब जाके reaction के speed बढ़ता है तो देखिए आरहेनियस के सिध्धान में कई बाते आपको परीच्छ में लिखनी होंगी पहला यहां पर कि कैसे आरहेनियस के सिध्धान कहता है कि कि किसी भी क्रिया का जो दर है वो ताप मान पर निर्भर करता है और आप देख सकते हैं कैसे निर किया यह वही है बेटा चलो इसको एक बार ध्यान से पढ़ो कोई लाइन जो मुझे दुबारा एक्स्प्रेंट करना चेक करो तो यह वही चीज है बेटा करेट कोई परशानी इसमें तो यहां पर यही बता है जारा कि गैस के अडू जो बापस में टकराते हैं तो यहां पर दो और टर्मिनलाजी यूज हो रहा है जाया है बेटा और च्वा अबरोध और दूसरा सक्रीयाण ऊर्जाए अब इसका क्या मतल्ब होते होता है अब यह जो मैंने एक्जामपल आपको बताया था इसी पर आधारित होता है तो अब होता है बेटा हर अडू में ग सिर्फ टकरा रहे थे पहले यह अडुन सिर्फ टक्रार रहे थे परभावी टकर नहीं तो अब उर्जा को बढ़ाने के लिए प्रभावी तक्कर होने के लिए या करवाने के लिए मैंने तापमान बढ़ाया अब तापमान बढ़ाओं तो उर्जा बढ़ेगा तो अब मुझे किसी ने बता दिया कि इस पीले रंग के अडू और इस नीले रंग के अडू के बीच में प्रभावी टक्कर करवाने के लिए जो उर्जा चाहिए मान लो बेटा 20 जूल है यह है प्रभावी टक्कर करने के लिए उर्जा किसी ने मुझे बताया कि इस पीले रंग के अडू और इस नीले रंग के अडू की बीच में प्रभावी टक्कर करवाने के लिए 20 जूल उर्जा की आवाशकता है और शुरू में जब मैंने ताप मान दिया तो शुरू शुरू में ये अडू सिर्फ टक्रा रहे थे लेकिन ये साथ 20 जूल उर्जा के साथ नहीं टक्रा रहे थे मतलब हो सकता है यहां पर आपस में टकरा हुआ पर इनमें उर्जा 20 जूल से कम है इनकी जो उर्जा है वो कम है कम है किस से 20 जूल से तो 20 जूल से उर्जा इनमें कम है मैंने क्या देखा कि मुझे किसी ने बता दिया मुझे किसी ने बता दिया कि इस पीले रंके और निले रंके अड़ों के बीच में प्रभावी टक्कर करवाने के लिए कम से कम 20 जूर होना चाहिए तो शुरू मैंने क्या देखा कि यह अड़ों टकरा तो रहे हैं पर रियक्षन नहीं हो रहा है अगर रियक्षन नहीं हो रहा है तो उसके यहीं अर्थ निकलता है ना कि वो टकरा तो रहे हैं पर इनको एक न्यूनतम जो उर्जा चाहिए टकराओ के लिए वो इनमें नहीं है तो इनमें effective collision करने के लिए यानि कि प्रभावी टकर करने के लिए जो उर्जा चाहिए था वो 20 जूल था मुझे किसी ने बता दिया कि इनमें प्रभावी टकर करवाने के लिए 20 जूल उर्जा चाहिए और शुरू में जब reaction मैंने चालू किया तो मैं क्या देखता हूँ कि अड़ो टकरा तो रहे हैं पर reaction नहीं हो रहा है तो उसके यही मतलम निकलता है कि शायद इन अड़ों में 20 जूल जितना उर्जा नहीं है मतलब प्रभावी टकर कर पाए उतनी उर्जा नहीं है टकर हो रहा है पर सायद reaction नहीं होने के पिछे ये कारण है कि इनके अंदर 20 जूल उर्जा नहीं है तो अब मुझे तो मालूम चली चुका है कि इनके अंदर कितनी उर्जा होनी चाहिए बैटा 20 जूल और अभी वह न तो मैं उर्जा दूंगा तो अब मैं अब मैं ताप मान बढ़ाओंगा और ताप मान बढ़ा के इनके अंदर के उर्जा को बढ़ाओंगा तो बेटा अब मैं ताप मान के मदद से अब मैं ताप मान के मदद से अब मैं ताप मान के मदद से उर्जा को बढ़ा रहा हूं यहा प्रभावी टक्र करवाने के लिए दी जाती है इस उर्जा को बोलते हैं बेटा activation energy activation energy फिर बिट करता हूँ वो उर्जा जो अड़वों के बीच में प्रभावी टक्कर करवाने के लिए दी जाती है उसको बोलते हैं बेटा activation energy और वो उर्जा वो उर्जा जो new rhythm वो उर्जा जो minimum प्रभावी टक्कर के लिए आवशकता है उसको बोलते हैं बेटा thrush old energy thrush old energy तो गौड सोरा दोनों फरक क्लियर रखना न कई बच्चे बहुत confuse होते हैं thrush old energy उस energy कहते हैं जो प्रभावी टक्कर के लिए new rhythm चाहिए और activation energy उस energy कहते हैं जो हम देते हैं अड़वो को प्रभावी टक्कर करवाने के लिए activation energy वो energy है जो हम देते हैं अड़वो के बीच में इस barrier को पार करने के लिए बहुत चोटी चोटी बाते हैं एकदम clear रहेगा तभी चाहिए कहानी को बढ़ा पाऊंगा मैं चलो पहले इसके screenshot लो फिर बताता हूं बेटा मैं तो एक है थ्रशोड energy एक है activation energy screenshot लीजे इसका तो अब यहाँ पर जो परिभाशाएं लिखी वी थी ना यह देखो यह क्या है बेटा यह उर्जा अवरोध है इसे को बहुत है थ्रशोड energy और यह सक्रियन उर्जा यानि एक्टिवेशन अब इसको एक बार रीड करो जो मैंने आपको बताया यह वही है बेटा अब इस मैंने बताया यह वही है थ्रश्शव energy क्सको बोलते हैं वह न्यूंतम energy जो प्रभावी तक्कर के लिए आवशक है और सक्रियन उर्जा की सफ बोलते हैं यह वह energy है जो हम डेते हैं औलो वह को प्रभावी तक्कर करने के लिए इसक्रिंशॉट लीजे इसका और एक बर दुबारा पढ़ो अभी जो मैंने बता है यह वही है यह बहुत बारीक बारीक चीज़े होती ही बैटा एकदम क्लियर दिवांग में रखोगे तभी इसको अब समझ पाओगे अल भी यह बारीक है एक पर दोब डोनो कर पर हो ठीक है हां तो अभी जो बता लाई पर यह वही चीज़ है अब अब यह जो मैंने बनाया तो ritual है इसी बार को अब मैं आपको एक graph के मदद से समझानेकोorns करता हूं इसी डागराम को अब मैं ग्राफ के मदस से संजाने कोशी करता हूं यह दिखिए मैं इसकोशिस और इस डागराम के थू इस णद्फ इस स्वें चीजियों को क्लियर सबबाख को फिस्टोर्विह से रिपीट कर दोडंगा समय मैं गोप इस टकर आ रहे हैं यहांं भी टकर बन रहे हैं जब तख़र कमने की इन अड़व का यारे मुझे यहां कि वह तकड जिससे रिक्स होता है वह करने के लिए जूल कम से कम चाहिए पर इन में टकरा हो रहा पर रियक्शन नहीं हो रहा तो स्याद इनकी उर्जा 20 जूल से कम है तो मैं समझ गया कि मुझे उर्जा देना पड़ेगा अब जो मैं उर्जा दूंगा उसको बोलेंगे एक्टिवेशन अरजी अब इसी चीज को एक ग्राफ के मदस्ते समझते हैं ठीक है आप जब पुस्ता खोलोगे ने बेटा तो पुस्ता खोलने के बाद इस चेप्टर में ऐसे घ्राफ धेर सारे आपको मिलेंगे तो इस घ्राफ को क्लियरली समझना होगा इस तरफ मैं लिख लेता हूँ रियक्षन, रियक्षन, को अडियनेशन को मत्लब होता है रियक्षन चल रहा है और इस तरफ और जा का मान लियंगा उर्जा ठेक है इस तरफफ िमिनट इस तरफ मैंने è उर्जा का मान ले लिया इस तराफ रियेक्षन चल रहा है बोलेंगे और इस तराफ उर्जा का मान है मैं कुछ वैलिउ ले लेता हूँ एक कुछ कालपनी के वैल्यू सिहां पर ले लेता हूं मालो बीटा ये 5 जूल है यह 10 जूल है यह 15 जूल है यह 20 जूल है यह 25 जूल है यह 30 जूल है तो यहाँ पर मैंने कुछ उर्जा के मान लिख लिए यह मैंने उर्जा के मान लिख लिए अब मैं रियक्टेंट लेने जा रहा हूं अब मैं यह देखो एक पीले रंग का मॉलिक्यूल है और एक नीले र रग्ण का मॉलेक्यूल है यह अलग अलग है मतलब उन्हें रियक्ष्ण नहीं हुआ च्पाई इस पीले और इस निले रंग के अडू को प्रभाविड टख कर हो कि ते हैं बैठ बैस को इनरजी प्रश्घि report यहार नहीं तो इनरजी याने की धहली उर्जा दैनल हम रिट कौने तो सुपना हर तो अब मुझे तो पहले से पता है ना कि इन दोनों अड़वों की बीच में प्रभावी टक्कर करवाने के लिए देहली उर्जा नियुनुतम कितना हो रहे हैं पर रियक्शन नहीं हो रहा है मैं क्या समझूंगा इनके बीच साथ उतनी उर्जा नहीं है कि वो रियक्शन कर पाए तो अब मैं क् देखेंगे कि इनके जब मैं इनको और जर बढ़ेगा यहां पहुंचेगा तो इनके बीच में प्रभावी टक्कट शुरू हो बीच में रियक्शन हो गया है तो याद रखना इनके इनको आपस में प्रभावी टक्कर करने के लिए जो नियूनतम उर्जा चाहिए थी वह 20 जूल थी पर इनके पास नहीं था तो मैंने उर्जा दिया तो जो मैं उर्जा दूंगा गौर से सुनना जब मैं उर्जा दूंग उर्जा उस उर्जा को कहते हैं जो हम किसी रियक्शन को होने के लिए देते हैं या प्रभावी टक्कर करने के लिए देते हैं ठीक है और एक बात क्लियर कर दूंग यह जो उर्जा है इसका मान आप थरशोल से ज़्यादा भी दे सकते हो उससे फरखनी पड़ता मैंने कहा क कि किसी ने बोला कि इन अड़ूओं को प्रभावी टेकर करने के लिए 20 जूल चाहिए तो आप एक ही बार में 50 जूल दे दो कोई फरक नहीं परता बस इस से ज्यादा होना चाहिए थ्रशोड से ज्यादा तो हमेशा आद रखना थ्रशोड एनरजी यानि कि देहली उर्जा व होना चाहिए यह सब मल्टीपाल चॉइस में कोशन आता है एम से की में पूछता है तो समझना आप जो आप जो एक्टिवेशन एनरजी दोगे आप जो यहां सक्रियन उर्जा दोगे उसका मान मिनिमम थ्रशोल के बराबर होना चाहिए या उससे ज्यादा भी हो सकता है कम नहीं होगा तो ऐसे ग्राफ आपको कई बात पूस्तक में देखने को मिलेगा तो चलिए इसका स्क्रिंशॉट लेंगे बेटा यह बहुत इंपोर्टेंट है ठीक है आगे बढ़ते हैं अब इसी ग्राफ को थोड़ा से और एक्स्प्रेंड करता हूं बेटा मैं चलिए एक बचे ने पूछा है कि है पहले हमने इनर्जी बढ़़ाया तो यह उर्जा बढ़ा ने बैटा यहां पर यह उर्जा को बढ़ा रहे हैं तो समझ में आ रहे कि हाँ जह बढ़़ रहा है तो अब यह अचाना ग्राफ नीचे कैसे आया तो असल में होता क्या है बेटा कि जब दो अडू आपस में क्रिया कर लेते हैं क्रिया कर लेते हैं तो वह इस्थाई हो जाते हैं और इस्थाई होती ही वह अपने आप उनका जो उर्जा है वो कम होने लगता है आपको यह नियम पता है कि जो चीज आई स्थाई होता है उसकी उर्जा जादा होती है और जो इस्थाई होता है उसका उर्जा कम और यहाँ पर यह प्रोड़क्ट है यहाँ पर यह प्रोड़क्ट है तो एक प्रोड़क्ट जो होता हो हमें सा इस्थाई रहता है इस्थाई मतलब कम उर्जा वाला त तब तक उर्जा बढ़ेगा तब तक इनका इनर्जी बढ़ाएंगे आप अब बिल्कुल ऐसा है कि पहले इनके इनर्जी जो आपको कम हो जाएगी तो यह उसकी व्यक्तिगत उर्जां जो आपको कम होती भी दिखाई देनी इसका इसका भी स्क्रीन शॉट लेलों फिर आगे बढ़ते हैं कि अब यह जो graph है कि इस graph के बारे में और कुछ चीजें मैं आपको बताना चाहता हूं जैसे कि ये graph दो प्रकार कर बनता चाहता हूं इस तरफ मैंने इसमीं ही मुझेंसार है लिखते हैं इंगलीजु का इंगलीशनियु में इसके मतलब होता है सिंपल फासद प्रिंद aí बिया को ठीक ए इचलों सrement के हुआ है उसको इंग्लीश बुलते हैं रीक्षन को या oldest इ Lluby अप सुरूना पाधा जाओ ट् है यह देहली उर्जा है अब किसी ने मुझे बताया कि इन दोनों को क्रिया करने के लिए इतना नियूनतम उर्जा चाहिए तो अब ग्राफ दो टाइप का बनता है यह देखो ऐसा यहां पर आखे रूख जाएगा ग्राफ ए और भी आपस में जुड़ गये और दूसरा यह ओड़ाफ एसा बनेगा ऐसा यह ग्रॉफ नीचे उतर रहा है कि अईसा तो अब दोनु फराख्या जर समझना को यहां पर जो ऊर्जा देते हैं क्या कहलाता है न हुट्धिवेशन ओड़ा यहां हम जो उर्जा देते हैं उससे क्या बहुत एपना हां थीवेशन फड़ तो उसका उर्जा कम नहीं हुआ मतलब अभी इसमें उर्जा भरा हुआ है इसमें उर्जा भरा हुआ है और यहां पर ए और बी कि में उर्जा जितना था उसके मुकाबले यह जो प्रोडक्ट है वो उसकी उर्जा और कम है तो बेटा यहां से यहां से यहां तक आने के लिए यहां से यहां तकाने के लिए धेर सारा उर्जा निकालना पड़ेगा धेर सारा उर्जा धाने ना यहां उर्जा दिया हो तो उपर चड़ रहा है यहां आपने उर्जा दिया है तो उपर चड़ रहा है और जब निचे आता है तो निचे आता है तो उर्जा निकालता है पर हैं लहांग,पर यह जो उत्पा देट यह कुछ जादा सद्रम्य निकालत को यह एक्जोथर्मिक रियक्शन है याने की याने की ऊस्मा छेपी और बैटा यह आप देख पा रहे हैं यह उस्मा शोशी है याने कि एंडो ठर्रेक्शन पर हैं तो एंडो थर्मिकTime रियक्षन में एंडो थर्मिक रियक्षम में हमेशा जो प्रोड़क्ट होता है इसका उर्जा रियक्त deten्ट से ज्यादा होता है सब इस अब मल्टी फलग चॉल्स भार्त पूच्छते हैं अपकर परिच्छत में हैं बोड में निया गा पर मुल्टीपल चॉइस में सब पूछते हैं और जब प्रोड़क्ट का उर्जा रियक्टेंट से कम हो जाए तो यह एक्जोथर्मी तो बस एक्जाम में कोश्चन आएगा इन ग्राफ को एक्स्प्लेंड कीजिए तो बेटा इतना आपको पता होना चीए कि जब उर्जा देते ह है तो यह उपर चड़ रहा है और जब नीचे आता है तो एल्जा निकालता है को जूड़का सांब धैर सारा उर्जा निकालता निकालता मिया निकालता यहां- और उड़नी कालने कालता में यह वीकर बढ़ाते हैं अब यह जो ग्राफ आप देख पा रहे हैं अब इसी ग्राफ को मैं अब इसी ग्राफ को मैं उत्प्रेरक उत्प्रेरक को ले करके बनाकर दिखाऊंगा अक्सर हमने यह बात सुना है कि जो उत्प्रेरक होते हैं जो कैटलिस्ट होते हैं वो reaction की speed को बढ़ा देते हैं समय पढ़ा है अक्सर सभी cases में नहीं होता पर 90% cases में जो उत्प्रेरक होता है जो catalyst होता है बेटा, catalyst उस पदार्थ को कहते हैं, जो reaction को आसान कर देता है, catalyst यानिकि उत्प्रेरक उस पदार्थ को बोलते हैं, जो reaction को आसान कर देता है, अब उत्प्रेरक क्या ऐसा करता है, कि कोई भी reaction आसान हो जाता है, उत्प्रेरक ऐसे क्या करता है, कि कोई भी reaction fast हो जाता है, चलो, अब आपको समझाता हूं बेटा जरब गौर से सुनेगा माल लो मैंने यहां पर एक ग्राफ बना लिया एकदम ध्यां से सुनना बेटा तो क्या होगा इस तरफ एनर्जी है इस तरफ reaction coordination है reaction coordination है ठीक है अब यहां पर मैंने दो reactant ले लिया A और B और मैं चाहता हूं कि दोनों मिल के A B बन जाएं पर समस्या यह है कि A और B को A B बनाने के लिए मुझे इस देहली उर्जा को पार करना पड़ेगा याने कि मुझे अच्छा खासा उर्जा देना पड़ेगा इस E A और B को इस A और B का और का और जा झायँ गिघ कम है इनको और इनको मुझे अच्छा खासा और जाह देना पड़ेगा तब जाके वह इस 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 बेरियर कुवाग कर पाएंगे उसको पार करने के tracking के बाद वह उत्पात बनेगा यानि कि इस A और B को A B बनाने के लिए मुझे तक्रीबन इतना उर्जा देना पड़ रहा है इतना उर्जा तो बैटा धेर सारा उर्जा देता हूं मैं तब जाके A और B A B में बदल रहा है तो यह जो ग्राफ है यह ग्राफ है बैटा विदाउट click है यानि के उत्परषक के बीना यह जो ग्राफ है यह ग्राफ बीना उत्परषक के बना है इसमें उत्परषक का प्रयोग नहीं हुआ है अब देखते है उत्प्रषक लेंगे तो क्या होगा तो अब विद विद कैटलिस्ट कैटलिस्ट बैटा अब कैटलिस्ट का क्या काम है सुनो कैटलिस्ट का काम होता है सुनेंगे यहाँ पर आप क्या करना चाहते हो यहाँ पर आप A और B को आपस में क्रिया कराके A भी बनाना चाहते हो पर यहाँ उत्प्रेराग का प्रयोग नहीं हुआ है पर जब किसी अभिक्रिया में उत्प्रेराग का प्रयोग होता है तो मालते हैं बैटा, कैटलिस्ट को कैटलिस्ट को मैं C से दर्साओंगा C से टो जब आप किसी अभिक्रिया में catalyst याने के उत्प्रेरक का प्रयोक करते हो तो वेटाई यह जो catalyst होते हैं न उत्प्रेरक यह लोग क्या करते हैं पता है यह catalyst होता है यह A और B को अपने साथ जोड़ लेता है और एक बहुत अधिक उर्जा वाला इंटरमीडिडीर बनाता है, मतलव हाइली छ काइनर्जेटिक इंप्लेक्स बनाता है पहले सुन ना धहार से उठ प्रेरग क्या करता है रियक्टेंट और अभीकारक को अपने साथ जोड़ के एक मध्यांतर बनाएगा एक इंटरमीडियत काइनर्क बनाता है जिसमें बहुत ज़ादा ऊर्जा होता है बहुत ज़ादा ऊर्जा होता है एक समय के बाद फ्Star होगा कि उत्प्ररण जो है वह बाहर निकल जाएगा फेटा और आपका A और B आपस जुड़ चुके होंगे ध्यान सुनना, मैं आपको उथ प्रेरक कैसे काम करता है वो सिखा रहा हूं यह मैं आगे चलके सतहरासाण भी पढ़ाओंगा चिंता ना करें तो अभी आपको यह सिखा रहा हूं कि उत्प्रेरक एक्चुरी में क्या करता है उत्प्रेरक जो होता है वह आपके अभी कारक को अपने साथ जोड़ के बहुत अजीब सदिक रहा है इसको बहुत बहुत पेचीदा दिखने वाला सरचना एक बच्चा बोर रहा है ओ दिखाई नहीं दे रहा है एक मिनट बेटा यह लो इसको आसे कर देता हूं ठीक है हाँ तो अब अब मैंने कहा यह जो उत्प्रेरक होता है ना इसका काम क्या होत बेटा यह क्या करता है अभी कारक को अपने साथ जोड़ता है और बीच में एक बहुत ज्यादा उर्जा वाला संकूल यानकी कॉंप्लेक्स बनाता है फिर बाद में फिर बाद में उत्प्रेरक जो हो बाहर निकल जाता है और आपका मुत पाद बन चुका होता है लेकिना इसी को ग्राफ में बनांकर दिखा हूं अब इसी चीज को अगर मैं ग्राफ में बनांकर दिखा हूं तो चीजिए एकदम क्लियर हो जाएंगी बेटा इस तरफ मैंने क्या लिख्या membrane reaction coordination and और इस तरफ क्या थे बीचा अब ज़रभ गोर से देखना मैं क्या करने वारा हूं उर्जा तो इस बार देखो देहली उर्जा तो उत नहीं है जितना पहले था गौर सुनना बेटा A और B का A और B का जो देहली उर्जा है तो अभी बूत नहीं है न वो चेंज नहीं होता देहली उर्जा कभी भी चेंज नहीं होता पर इस बार फरक क्या आया इस बार क्योंकि मैंने उत्प्रिरक लिया है और बटा उत्प्रिरक ने क्या किया है इन दोनों के जैसी मैंने उत्प्रिरक लिया तो उत्प्रिरक ने इन दोनों को आपके साथ जोड़ा और जोड़ के जादा उर्जा वाला जादा उर्जा वाला कॉंपलेक्स बना दिया ये देखो एक जादा उर्जा वाला कॉंप्लेक्स बन गया है ये बहुत जादा उर्जा वाला है और आपको यहां से यहां तक पहुंचना था बेटा आपको यहां पर यहां से यहां तक पहुंचना था तो अब तु मुझे बताओ यहां पर कहानी यह है कि पहले A और B का उर्जा बहुत कम था तो यहां तक पहुंचाने के लिए मुझे धेर सारा अपने तरफ से उर्जा देना पड़ा पर यहां पर पहले से उर्जा बढ़ा हुआ है उत प्रेरक ने इनके उर्जा को यहां से यहां ले लिए तो बैटा अब मुझे बस थोड़ा सा उर्जा देना पड़ेगा, बस थोड़ा सा उर्जा दूँगा तो यह उत्पात बनके तैयार हो जाएगा, तो आप समझे, बीना उत्प्रेरख के किसी रियक्शन करवाना क्यों कठीन होता है, क्योंकि बैटा देहली उर्जा तक पहु तो अब मुझे अपने तरफ से जादा उर्जा देना नहीं पड़ेगा, यहाँ धेर सारा उर्जा देना पड़ रहा था, यहाँ थोड़ा सा, तो क्या स्वाज़ें बेटा, जिस अभिक्रिया में उत्प्रेरक उपस्थित होता है, ऐसे अभिक्रियाओं को कराना असान होता ह मतब थोड़ा सा एनर्जी दोगे, तो रियक्शन हो जाएगा, थोड़ा सा एनर्जी दोगे, तो रियक्शन हो जाएगा, क्यों? क्योंकि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पहले से इनका उर्जा बढ़ चुका है, तो यहाँ तक पहुचाना मुश्किल नहीं था, थोड़ अगर आपको नहीं पढ़ाता अगर आपको मैं यह वाला लॉजिक अगर मैं आपको यह वाला कहां चला गया भर भई से स्फिंद्र हूं हाँ सुन्धर êm ढूंडर एं। तो अगर में मैं यह सब आपको नहीं समझाता तो फिर यह सब ग्राफ एक्स्प्लेंड कर पाना पॉसिबल नहीं है तो आपके पूस्तक में यह सब ग्राफ मिलेगा पर यह सब ग्राफ को समझना इतना आसान नहीं होता अगर आप उत्तेजन उर्जा क्या होता है देहली उर्जा क्या होता है यह सब नहीं पता होता है सब ग्राफ होता है वह सीधे सीधे ताप मान पर डिपेंड करता है और टाप मारव डिपेंड करता हाला की Hang Si Arrhani Öz कहते हैं आरहvändयस कहते हैं जब अम अइन भाते हैं तो दर इस धरांग का मान बढ़ेगा तो दर का मान भी तो बढ़े गई दर मतब रेट तो ये सारी बाते हम पिछले क्लास में पढ़ चुके हैं ये सारी बाते हम पिछले क्लास में पढ़ चुके हैं तो अरहनियम्uana immersion जो चीजे थी जो मैंने आपको पिछले क्लास से बताई थी एक बार फिट से आपके सामने थोड़ा सा रिपीट कर देता हूँ यहाँ पर क्या लिखा हुआ थे बेटा यहाँ मैंने बताया था कि आरहनियस नाम के साइंटिस्ट ने एक चीज नोटिस किया कि जब भी किसी रियक्षन का ताप मान 10 डिगरी सेल्सेस बढ़ाते हैं तो उस रियक्षन का जो स्पीड है जो दर है वो दो गुना हो जाता है तो अरहनियस ने अपने थियोरी में यह जिक्र किया था कि ज़्यादा तर जो अभिक्रियाएं हैं उनमें इन्हों ने एक चीज नोटिस किया कि जब जब वो किसी रियक्षन का ताप मान को 10 डिगरी सेल्सेस बढ़ाते थे तो लगभग रियक्षन का जो दर है जो स्पीड है वो दो गुना हो जाया करता था हाला कि थोड़ा बहुत उपर नीचे हो सकता है पर तकरीबन दो गुना के बराबर वो हो जाता था तो ये सब हम लोग पिछले क्लास से पढ़ चुके हैं आज के क्लास में हम जो आरहेनियस का समी करण है उसके बारे हम बात करेंगे और उसके निमेरिकल कैसे बनते हैं उसके बारे हम बात करेंगे तो बैटा आज के क्लास में हम आरहेनियस का जो थेयरी है ये सब मैं आपको बता चुका हूँ नो ये सब मैं आपको पिछले क्लास में already बता चुका हूँ ये क्या है ब्यटा ये है collision frequency ये क्या होता बता चुका हूँ आपको मैं इसके अलावा effective effective इसके अलावा थरा शोल्ड एनरजी, देहली उर्जा, इसका क्या मतलब होता है, ये भी हम अलरडी पढ़ चुके हैं, इसके अलावा, इसके अलावा, एक्टिवेशन एनरजी, यहने सक्रियन उर्जा, ये क्या होता है, इन सब के बार मैं पिछले क्लास में पूरा-पूरा डिटेल में बता के चल रहोगी, हर एक बच्चे ने पिछला क्लास अटेंड किया है, क्योंकि आज जो हम निमेरिकल बनाएंगे, वो पिछले क्लास पर ही आधारित होगा, ठीक है, तो, तो निमेरिकल बनाने से पहले, एक बार थोड़ा समय, पिछले क्लास में पढ़ाया गया थेओरी, या तकराते हैं, तो उनकी बीच में रियेक्शन होता है, आप देख सकते हैं, कि यहाँ पर ये गैस के अडू, यहाँ वहाँ भागते हैं, मैंने पिछले क्लास में आपको अल्रेडी ये बता दिया है, कि गैस के जो अडू है, वो यहाँ वहाँ भागते हुए पाय जाते हैं, और जब वो यहाँ वहाँ भागते हैं तो वो आपस में टकराते भी हैं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर यहाँ पर यह जो अडू है बेटा यह जो अडू है वो आपको इसके साथ टकराता वह दिख रहा है तो पिछले क्लास में हमने ये सिखा था कि गैस के अडू जब आपस में टकराते हैं तो उनके बीच में reaction होता है लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि अडू आपस में टकराएंगे तो reaction हो ही जाएगा है ना हमने पिछले क्लास में ये पढ़ा था कि गैस के अडू जब आपस में टकराते है तो reaction होता है पर ये जरूरी नहीं है कि वो टकराएंगे तो reaction हो ही जाएगा तो टकराओ अच्छा खासा होना चीए जिसको बोलते हैं प्रभावी टकर याद आप लोग को इसको हम बोलते हैं प्रभावी टकर याने कि इसी को बोलते हैं हम लोग इफेक्टिव कोलीजन तो पिछले क्लास में अरहेनियस के सिधान के अनुसार हमने ये पढ़ा था ये पढ़ा था कि गैस के अडू जब प्रभावी तरीके से टकराएंगे तभी उनकी बीच में reaction होगा अब कहानी ये था कहानी का सार ये था कि बेटा कोई भी कोई भी गै का अडू प्रभावी टक्क कर तभी करेंगेक जब उनके अंदर पर्यापत उरजा होगा पर्यापत ताप मान होगा तो चलिए आज है क्लास में अरहेनियस के थेयॉरी के अंतरगत आरहेनियस का हम एक्वेशन पढ़ेंगे तो बटा आरहेनियस ने एक एक्वेशन दिया और वो एक्वेशन कुछ इस प्रकार का था लॉग के लॉग A माइनस E A 2.303RT ये आरहेनियस का एक समिकरण है एक सिध्धान्त है इस सिध्धान्त के अनुसार उन्होंने एक समिकरण तयार किया और इस समिकरण के माध्यम से आप ये पता लगा सकते हैं सुना बेटा आप ये पता लगा सकते हैं की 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 कितने तापमान पर गौर से सुनिएगा आप इस समीकरण को बिल्कुल भी नजरन्दाज मत करना यह बहुत इंपोर्टेंट इक्वेशन है बेटा यह इक्वेशन आपको क्या-क्या बताने वाला है सुनो आप पिछले क्लास म यह पढ़ चुके हो कि जब गैस के अड़वों की बीच में प्रभावी टक्कर होता है इफेक्टिव कोलिजन होता है तभी इनकी बीच में रियक्शन होता है तो अब सुनना यह इक्वेशन हमें क्या बताएगा यह इक्वेशन हमें यह बताता है कि कितने तापमान पर कित कितनी ओरजा दी गई है इनको परभावी टक्कर करवाने के लिए इनको मतलब क्या है टी दर मान के चल रहे हैं तो बेटा यहाँ पर यहाँ पर हमको यह भी तो पता करना है कि आखिर आखिर कितने ताप मान पर क्रिया का दर कितना होगा यह समीकरण बहुत इंपोर्टेंट है आप देख सकते हैं एक साथ आपको क्या क्या चीज बताया जा रहा है आप इस समीकरण के माध्यम से कई बाते पता कर सकते हो पहली बात कितने ताप मान पर प्रभावी टक्कर होगा दूसरा कितने उर्जा पर प्रभावी टक्कर होगा तीसरा जब प्रभ प्रभावी टकर कर रहे हैं। इस एक का मतलब होता है कि इतने सारे अड़ों में से कितने सारे अडवु प्रभावी टकर कर पा रहे है। तो अब देखिए इस समी करन के मालगsome से आप एक साथ कितनी सारी चीजें पता कर सकते हो। यह बार फिर सी रिपीट कर दू। अरहेनय बहुत सारी बात थी मैंने कह दिया अरहेमियस ने बोला था कि अड़ों के बीच जब परभावी टक्कर होगा तभी रियक्शन होगा पर हमारे दिमाग में बहुत सारी बात थी पहला कि इतने सारे अड़ों में से कितने सारे अड़ों परभावी टक्कर कर रहे होंगे कितने तापमान पर ये परभावी टख करेंगे कितने ऊरजा पर ये परभावी टख करेंगे और जब वो परभाही टक करेंगे तो उनका speed क्या होगा, दर क्या होगा तो हम सारी बात हों के इस formula से समझेंगे, तो अब फिस repeat करता हूँ इस formula में T का मतलब क्या है बेटा कितने तापमान पर परभावी टक्कर होगा E मतलब क्या है कितने उर्जा पर परभावी टक्कर होगा K का मतलब क्या है जब परभावी टक्कर होगा तो क्रिया का दर कितना होगा और A मतलब क्या है बेटा A का मतलब होता है number of molecules having effective collision number of molecules having effective collision यानि कि कितने सारे molecules प्रभावी टेकर कर रहे हैं उसके संख्या को हम एस दर साते हैं तो चलिए एक बार मैं इन सब चीजों को लिख देता हूं बेटा किस सूत्र में किस चीज को हम क्या बोल रहे हैं इस सूत्र में किस चीज को क्या बोला जा रहा है एक बार मैं अप कि क्या है ताप मान ताप मान ये केल्वीन में रहेगा क्या है बेटा दर इस थरांग दर इस थरांग इसको अब सिर्थ दर भी कह सकते हैं और एक का मतलब क्या है एक रैक्ष्वली बोलते हैं बेटा फ्रिक्वेंसी फेक्टर या फिर इसी को अरहेनियस कारक भी कहते हैं अरहेनियस कारक इसी को टक्राओ कारक भी कहते हैं याने की याने की कोलिजन फेक्टर इसी को ये भी कहते हैं कि प्रभावी टक्कर करने वाले अर्वो की संख्या इसको और क्या बोलते हैं मेटा प्रभावी टक्कर करने वाले अर्वो की संख्या तो देख लो इस सूत्र से आप हर चीज़ ज्याब कर सकते हो इस से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अरहेनियस का सिध्धान और उसका समीकर और कितना इंपोर्टेंट है हमने सुरू में ही यह जान लिया था कि जब परमाडवों के बीच में या अडवों के बीच में परभावी टक्कर होता है तब ही रियक्शन होता है पर हमको यह भी तो जानना था कितने तापमान पर परभावी टक्कर होगा कितने उर्जा पर परभावी टक्कर होगा जब परभावी टक्कर होगा तो दर कितना होगा और कितने सारे अडव परभावी टक्कर करेंगे तो ये देखिए इस सूत्र से कई प्रकार के numerical आपके syllabus में दिया हुआ है numerical कैसे बनता है बताऊंगा पहले इसका screenshot ले लिजे प्लीज Pinky, कुमारी जी अगर आप ने student हो तो पहले इस chapter को सुरू से आप वीडियो देखिएगा आज इस chapter का आखरी class है आज इस chapter का आखरी class है तो सुभाविक सी बात है कि अगर आप सुरू से ये chapter नहीं पढ़े होगे तो समझ पाने में आपको तकलीफ होगी निक्खिल चौधरी जी पूछ रहे हैं क्या हाल चाल है आपके ठीक है बेटा बस थोड़ी सी सरदी हो रखी है गला बेटा हुआ है बागी सब ठीक है रामकृष्णा जी अभी आवाज में थोड़ी समस्या है थोड़ी धीमी आवाज आ रही होगी थोड़ी सायोग करेंगे गले में दो दिन से थोड़ा प्राब्लम चल रहा है ठीक है तो अब इसके कैसे निमेरिकल बनते हैं बताऊंगा भी ठीक है इसके निमेरिकल कैसे बनेंगे मैं बताऊंगा पहले और कुछ बाते मैं आपको बताना चाहता हूँ इस सूतर के बारे में और कुछ बाते मैं आपको निमेरिकल बनाना है बेटा और numerical बनाने के लिए किसी भी सूतर के बारे में हर चीज पता हो तो अच्छा किसी भी सूतर के बारे में आपको हर चीज पता हो तभी आप numerical बना पाएंगे तो चलो, मैं आपको इस सूतर का और कुछ अनुप्रियोग बताता हूँ कि कैसे इस formula का आपको use करना है ठीक है तो राकेश जी आपका पहला class है बेटा चैप्टर सुरू से पढ़िए तभी मज़ा आएगा हाँ हाँ तो इस formula में क्या लिखा थे बेटा मैंने log k log a ea 2.303 r और t कुछ बातों को समझना है बेटा इस सूत्र में r क्या है r है gas इस्थरांग gas constant इसका मान सबको पता होगा बेटा 8.314 joule per kelvin per mole अब मैं आपको थोड़ा सा मदद कर दूँ बेटा आप देखो यहाँ पर 2.303 लिखा है उसके साब आप r का गुडा करोगे तो आप 2.303 into r इन दोनों का गुडान होता है उसको रहा जबानी याद रखो यह होता है बेटा 19.14 joule per kelvin तो calculation करने में आपका समय बढ़ जाएगा तो आप लोग ना 2.303 into r कस्तिधा मान क्या रखेंगे 19.14 या 19 भी लेके बनाओगे तो आउसर लगभग आ जाता है 19 लेके बनाओगे तब भी आपका आउसर लगभग आ जाएगा पर फिर भी actual value है 19.14 शर्ते है कुछ शर्ते ये है कि ताप मान का value आपको kelvin में ही लेना है और के दर इस्थरांग यह क्या है बेटा दर इस्थरांग यह क्या है दर इस्थरांग इसका value पर second में भी हो सकता है पर second में भी हो सकता है पर minute में भी हो सकता है बेटा और और पर hour में भी हो सकता है इसे कोई फराख नहीं परता तो के का मान कैसा भी हो सकता है के का मान कैसा भी हो सकता है लेकिन ए क्या है एक का मतलब होता है कितने सारे अड़ू प्रभावी टकर करेंगे तो इसका मतलब होता है बेटा इसका मतलब होता है एक सेकेंड में प्रभावी टकर करने वाले अड़ू की संख्या है ना तो यह देखो numerical बनाते समय और बहुत सारे छोटी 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 चीज़े रहती हैं जो आपको पता हो अच्छी है यहापर main है यह वाला part सबसे main है यह वाला part की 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 2.303 और r का जो multiple होगा वो 19.14 होगा बाकि numerical कैसे बनेगा अभी तो हम करेंगे ही चलिए इसका screenshot ल आगे बर दे अब इसी में मैंने एक और सूत्र बताया था देखो यह सूत्र यह सूत्र हमें यह बताता है कि कितने ताप मान पर क्रिया का दर कितना होगा किसी विशिष्ट किसी विशिष्ट ताप मान पर क्रिया का दर कितना होगा वो ग्याद करने के लिए आमतर पर हम इस सूतर का प्रयोग करते हैं लेकिन बेटा हमको ये भी तो पता करना है कि अगर ताप मान इतना है तो मान लो दर का मान इतना है तो ताप मान को बढ़ा के अगर मैं इतना कर दूँगा तो फिर दर इस्थरां का मान कितना हो जाएगा सबको पता है ताप मान बढ़ाते ही ताप मान बढ़ाते ही दर का मान बढ़ जाएगा दर इस्थरांकमान बढ़ जाएगा पर तापमान बढ़ाने से दर इस्थरांकमान कितना बढ़ेगा ये भी तो पता करना है न तो अब यहाँ देखो हमारे पास एक सूत्र और है क्या बेटा लॉक के टू बाई के वन ई ए टू पॉइंट 303 आर T2 माइनस T1 T1 T2 ये देखो ये एक सूत्र और है इस सूत्र में आप देख सकते हैं एक मिनट थोड़ा साफ साफ लिग दूँ T2 माइनस T1 T1 T2 हाँ तो इस सूत्र में किस किस चीज को क्या बोलते हैं एक बाद पता है तो हम बेटा K1 K1 T1 ताप मान पर पर लिया गया लिया गया दर इस्थरांख है और K2 T2 ताप मान पर लिया गया दर इस्थरांख है और इस बात का हमेशे आद रखना कि बेटा T1 का मान T2 से हमें साख कम होगा तो ऐसे में फिर K1 का मान K2 से हमें साख कम होगा हमेशा याद रखना जब भी परिच्छा में प्रस्ण आएगा जब भी परिच्छा में प्रस्ण आएगा और दो ताप मान दिया रहेगा दो ताप मान तो छोटा वाला ताप मान को T1 लेंगे और बड़े वाले ताप मान को T2 और जब भी प्रस्ण में दो K का मान दिया रहे फिर मैं आपको निमेरिकल कराऊंगे बेटा कैसे करना है इसकी चॉट लो इसका सोमेज जी पूछ रहे सर एम से क्यू कब कराऊगे बेटा चैप्टर खतम होने के बाद आखरी में एम से क्यू मैं बोर्ड इग्जाम के लिए करवाता ही हूँ और आज ये चैप्टर खतम हो जाएगा तो अगले क्लास में एनकी कल के क्लास में इसका एम से क्यू हम करेंगे सोमेज जी आप चिंताना करें बिटा आज आखरी लेक्चर है मिश्टर पंकत जी इस चैप्टर का आज आखरी लेक्चर है कल इसका हम लोग मल्टीपल चॉइस करेंगे निमेरिकल तो करवाई चुका हूँ चैप्टर की बीच बीच में पढ़ाते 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 मैं धेर सारे निमेरिकल करवा दिया है चलो तो अब स्टार्ट करते हैं निमेरिकल देखो बेटा कोशन को समझने में परेशानी नहीं होगी आप चिंता ना करो एक एक कोशन को आप समझ होगे कोशन देखते ही आप फटाक से फॉर्मूला चुन लोगे और वैल्यू भी पूट अप कर लोगे तो आप चिंता मत करो निमेरिकल समझ में आपको जरूर आएगा हमेशा से आ रहा है आज आप चौथा चेप्टर पढ़ रहे हैं हर चेप्टर में आपको निमेरिकल करवाया है और निमेरिकल समझने में आपको दिकत नहीं हुई है मुझे मालूम है परेशानी कहा पर आ रही है अभी भी कई बच् करते हैं वो दिखाना है तो इसके जो निमेरिकल है ना इस टापिक के ये बोर्ड एक्जाम में बहुत ज्यादा नहीं आता मैं क्लियर कर दो आज जो मैं निमेरिकल करवाने वाला हूँ इसका निमेरिकल बोर्ड एक्जाम में बहुत ज्यादा नहीं आता उसका कारण है कि इस इसके जो numerical है, इसका गुड़ा भाग है, जो calculation बहुत tough है, बहुत time लेता है, तो आज हम क्या करेंगे, मैं जितने भी प्रस्ट नहीं यहाँ पर करवाऊंगा, सभी प्रस्ट को बनाएंगे कैसे, वो समझेंगे, और गुड़ा भाग वाला जो part है, calculation वाला part है, वो आपके लि numerical को करना है, तो मैं गुड़ा भाग वाला part आपके लिए छोड़ूँगा, आपके लिए घर में कर लेना, अभी हम formula चुनेंगे और value put up करेंगे, ठीक है बेटा, चले तो numerical स्टार्ट करते है, लीजिए आरहनियस थेवरी का numerical आपके सामने आ रहा है, पहला प्रस्ट यह दे यह दो क्या बोल रहा है, 600 Kelvin में दर स्थरांग इतना दिया है और 700 Kelvin में दर स्थरांगать इतना दिया है, तो अभी कीरिया के लिए सक्रियन और ज़्या जग्याद करो, तो बेटा, चोटा टाप मान T1 होता है और बडा ताप मान T2 होता है, चोटा ताप मान किता दिया है, 600 Kelvin बड़े ताप मान के लिए दिया गया K कमान K2 होता है तो छोटा वाला K कमान कितना है बटा आपके पास यहाँ देख सकते हैं 1.60 into 10 power minus 5 और दूसरा वाला कितना है बटा 6.63 into 10 power minus 3 और आपको सक्रियन उर्जा कमान क्या आप करना है बहुत आसाल है हमको तो सूत्र मालूम ही है बेटा लॉग k2 by k1 ea 2.303 r t2 minus t1 t1 t2 चलिए सारे value put up करते हैं तो बेटा यहाँ पर k2 का k2 कमान किता दिया है 6.63 10 to the power minus 3 k1 कमान किता दिया है बेटा 1.60 10 to the power minus 5 यह कमान ग्याद करना है 2.303 into r कमान कितना बताया था मने 19.14 joule per kelvin होता है बेटा यहाँ यह t2 कितना है t2 है 700 kelvin यह किता है बेटा यह है 600 kelvin है ना नीचे आ जाएंगे अब यहाँ पर 600 गुड़ा 700 अब देखिए आप देखके समज गया होंगे कि कैल्कुलेशन करने में बहुत समय लगेगा यह आसानी से नहीं होगा समय लगेगा समय लगेगा तो इसको आप घर में कीजिएगा मैं बस सूत्र तो इसका जो calculation है वह आप घर में कर लीजेगा मैं सूत्र में values कैसे put up करेंगे वो सिखा दूँगा बताइए बटा यहां तक समझने में किसो दिख्कात हुआ क्या यहां तक समझने में को दिख्कात हुआ क्या बटा समझ में आगे सबको ठीक तो आज हम क्या करेंगे सिर्फ प्रश्ण को पढ़ेंगे सूत्र में apply करेंगे बगी calculation अब बेटा देखो लॉग कैसे देखते मैं सिखा चुका हूं ना जाने कितने सारे questions हम लोग के कर चुके हैं तो मैं मान के चल रहा हूं कि लॉग वाला पाड़ आपसे अच्छे से बन जाता है और इधर बस simple गुड़ा भाग करना ठीक है आगे बढ़ते हैं चलिए तो इसको आप calculation कर देखते हैं प्रश्ण क्या बोला है इस प्रश्ण में ये बोला है अचा इस प्रश्ण को समझाने से पहले इस प्रश्ण को समझाने से पहले मैं आपको एक logic बताता हूं मैं आपको एक logic बताता हूं सुनना अगर किसी प्रश्ण में ऐसा लिखा वा रहेगा कि ताप मान को T1 से मैंने T2 किया तो तो दर इस थरांग का मान तो दर का मान या दर इस थरांग का मान दूगना हो गया दूगना हो गया ऐसा लिखा हुआ आया अगर किसी प्रस्ट में ऐसा लिखा हुआ आया तो समझ जाना बेटा आपको बस क्या करना है log k2 by k1 की स्थान पर log 2 लिख देना है बस log 2 लिख मैं आपको short cut बता रहा हूँ आसानी से आप इसको बना सकते है ठीक है अगर किसी प्रस्ट में लिखा है कि ताप 1 को T1 से T2 किया गया तो दर का मान या दर इस थरांग का मान चार गुना हो गया चार गुना हो गया तो बस आपको क्या करना है बेटा तो बस आपको क्या करना है यहाँ आपको करना यह है कि log k2 by k1 की स्थान पर बस log 4 लिख देना है अगर कोई लिख बोलेगा कि ताप मान को T1 से माफ किजिए ताप मान को अगर भी बोलता है कि कि ताप मान को T1 से T2 किया गया तो दर का मान या दर स्थरां का मान 10 गुना हो गया 10 गुना हो गया तो बस आपको क्या करना है बेटा जहां पर ना लोग K2 भाई K1 लिख रहा है उसकी स्थान पर बस लोग 10 लिख देंगे तो यह मैं आपको एक तरीका बता रहा हूँ कि ऐसे परस्टनों को कैसे हल करते हैं चलो इसके स्क्रीन शॉट लीजिए फिर मैं आपको अभी जो परस्टन दिखा रहा था उसको बना कर दिखाऊंगे बेटा ठीक है इसके स्क्रीन शॉट लीजिए प्लीज ठीक है तो चलो अब मैं आपको दिखाता हूँ अभी जो प्रश्ण बता रहा था इस प्रश्ण में क्या लिखा है बेटा इसमें लिखा है कि ताप मान को ताप मान को 293 केल्विन से बढ़ा करके जब 313 केल्विन किया गया तो अभिक्रिया का दर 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 बोलो या दर इस थरांक बोलो क्या बोल रहा है बेटा चार गुना हो गया चार गुना हो गया तो चलिए सक्रियन उर्जा ग्याद कीजिए सक्रियन उर्जा ग्याद कीजिए बहुत आसान है मुझे क्या करना है यह देखे बेटा मैंने अभी अभी आप क्या बताया था जब भी बोलेगा दर इस्थरांग चार गुना हो गया बस डायरेक्ट लिख देना यहाँ पर लॉक चार लॉक चार इये 2.303 एतो जब रहती नहीं है सीथा 19.14 लिख देते हैं ताप मान कहा जा रहा है 293 से 313 तो 313 मानस 293 तो यहाँ बस मल्टिप्लाई कर देंगे 293 313 लिजे बस इसको हल करना है बेटा यहाँ पर लॉक यहाँ लॉक चार कमान देख लेना और क्या निकालना है आ जालकुलेशन करना बाकी है बोल यह कर लेंगे बैटा इसको बोल यह कर लेंगे इसको बन जायेगा ना बेरे गुड़ बेटा साबास तो बस अभी ना मैं सूतर में वैली लगा के छोड़ते रहूं प्रीज इतना सारा नुमेरिकल कर चुकी यह आखरी चेप्तर है यह तब कर सकते हैं ठीक है चलो अगला प्रस्न चलो ने बैटा एक बार खुच से ट्राइ करो क्या एक बार खुच से ट्राइ करो अच्छे थोड़ा बड़ा प्रस्न है हाँ इधर सुरो यह जो प्रस्न है यह थोड़ा बड़ा है यह मैं कर देता हूं इसके आगे आप लो करन ठीक है इस प्रश्ण में कुछ चीजे दी हुई है 500 केलविन और 700 केलविन में दर इस्थरांकमान इतना और इतना दिया है अब प्रश्ण कह रहा है कि ये कमान भी ज्याद करो और एक कमान भी ज्याद करो एक तो कैसे करोंगे बैटा मैं आपको बताता हूं बहुत आसाल है T2-T1, T1, T2 चलिए पहले value put up कर देते हैं जल्दी बतावा K2 किसको लूँगा बैटा K2 किसको लेते हैं बड़े वाले value को बड़े वाले को लेते हैं तो बड़ा वाला course है ये 0.07 और ये चोटा वाला लेंगे 0.02 ये का मान ग्याद करना है ये किता लेते हैं 19.14 तापान क difference कितना है बेटा 700 minus 500 upon ये लीजे बस इसको हल करना है हल करते ही ये का मान निकल जाएगा लीजे हमने पहला part कर लिया हमने पहला part complete कर लिया अब दूसरे part में चलते हैं दूसरे part में जाके हमें क्या निकाना पड़े ए निकाना है तो अ निकाना है आपको ए निकाना है तो log a अलग कर दूँ यहां से तो log a अलग करते ही यहां देखो बेटा log a अलग करते ही क्या हो जाएगा log k plus ea 2.303 बस आपको क्या करना है बेटा जराग गोर से सुनेगा यहां जो ea का मान आएगा उसी को यहां पर रखना है उसी को आपको यहां पर रखना है ठीक है उसी को आपको यहां पर रखना है और यह देखो log k आपके पास आपके पास दो दो k का मान है आप कोई भी k का मान ले सकते हो चलेगा यहाँ पर आप कोई भी केक मान ले सकते हो अब आप यहाँ पर जो भी ताप मान लोगे जो भी ताप मान लोगे उसी के लिए के लेना है बेटा बस इतने आद रखना जो भी ताप मान लोगे उसी के लिए के लेना है यहां देखते हैं 19.14 ताप मान हम लोग ना 500 Kelvin ले लेते हैं तो 500 Kelvin लोगा तो यहां K का मान भी 500 Kelvin के लिए दिया गया K का मान होगा यानि कि यह वाला तो 0.0 डुबस इसको हल करना है बेटा हल करके कैसे करोगे कैसे करोगे याद दिलाओं याद दिलाओं आप पहले इतने हिस्से को हल कर लेना फिर लॉग A का मान निकल जाएगा फिर A कैसे निकालोगे बेटा लॉग राइट साइड आएगा क्या बन जाएगा एंटी लॉग और आपको anti-lock कैसे देखते हैं मैं सब सिखा चुका हूँ आपको log कैसे देखते हैं anti-lock कैसे देखते हैं सब मैं आपको सिखा चुका हूँ लिजे इसका screen shot ले लेंगे please अगला chapter inorganic कर रहा है गाट मैं पिछले class में discuss कर चुका हूँ ठीक है हाँ बेटा चलो अब अगले प्रस्टने के तरफ चलते हैं यहां सुनो यहां सुनो यहां लिखा है बेटा घातां की गुड़ा आंख निकालना है ए को ही बोलते हैं यहां पर न यह जो यह जो ए हैं न ए स्ब्रिक्वेंशि फेक्टर औरी एस यहां इसी गातन की कार दश्ट भी कहते हैं बेटा तो इस प्रश्टन में इस प्रश्टन में क्या निकालने गातं की गुडाँग निकाल ले बोला है तो गातं की गुडाँग निकालने बोल रहा है बहुत इजी है क्या करें के चलिए पहले फॉर्मूला लिख लेते है बेटा तो लॉग A log k ea 2.303 rt बस सूतर में value put up कर तो बेटा तो आपको a कमान ग्याद करना है k कमान किता दिया है बेटा k कमान दिया है दिखरा वहाँ पर 2 into 10 to the power minus 2 आगे बढ़ते है ea यानि कि सक्रियन उर्जा कमान किता दिया है 179.9 kilo jule अच्छा जी अब ताप मान किता दिया है वह देखो दिया है कितना 546 और हम लोग 2.303 into r कमान क्या लिखते है 19.14 jule per kelvin अब problem क्या है बेटा नीचे में jule लिखा है और उपर में kilo jule लिखा है उपर में kilo jule लिखा है तो कैसे करोगे कोई दिक्कत नहीं है आप इसको ना 1000 से भाग दे देना तो ये भी kilo jule बन जाए बस इसको हल करना है A कमान निकालना है कैसे करोगे बेटा फिर भी तरीका है इस पूरे हिस्से को हल कर लेना हल करने के बाद log A कमान निकल जाएगा फिर लॉक को राइट से शिफ्ट करेंगे और अंटी लॉक निकल जाएगा चलिए स्क्रीन शॉट लेलो बेटा इसका भी स्क्रीन शॉट लेलेंगे हाँ कोई पूछ रहा है विकास जी पूछ रहे है कि kilo jule के jule करते तो चले गा क्या वैसे भी सकते ओ कीटो जूल को इसको आप हजार से गूडा करोगे क्टो की बशुट करो है पर वैसे थिना कीटो ज्यूल जादा अच्छ में था कि रोजूल में बहुत बड़ा असर आता है ठीक है आगे बढ़ते हैं चलो एक आप लोग ट्राई कर दो प्लीज एक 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 बस फॉर्मूला में ना वैल्यू पुट अप कर देना करके दिखा चारो मेरे को यह सुमित मौरिय जी पूछ रहे कि सर नीद की त्यारी करवाते हैं क्या बैट नीट के एसके कही बच्चे से पूछ से एकदम अच्छे से एक एक चीज उस चैप्टर को पता होना चीए हो गया तयारी आपका नीट का कई बच्चे एकदम भरमी तरहते हैं उनको लगता है multiple choice करवाओ तो हम नीट तयारी कर रहे हैं कई बच्चे को ऐसा लगता है कि MCQ करवाते हैं जो teacher वही नीट तयारी करवाते हैं ऐसा कुछ नहीं है बटा multiple choice में भी करवाओंगा अगले class में हम भी करेंगे MCQ पर MCQ से जादा important है आप chapter को बेहतर तरीके से समझे हाँ बिल्कुल मैं chapter को आपको एकदाम अच्छेस करवाओंगा पर YouTube में हर चीज संभवनी है बेटा तो हमारा जो target है न पता है न आपको मैं यहाँ पर किस लिए आपके सामने हूँ मैं आपके सामने यहाँ पर किस लिए हूँ इसके लिए ये 12th के board में 95 plus आपको लाना है तो इसके लिए मैं यहाँ पर आया हूँ आपके पास कि मैं कुछ भी करके आपको यहां तक पहुचा सकूं और यहां तक पहुचने के लिए भी आपको बहर चीज पढ़ना पड़ेगा तो जब आप 95 प्लस ला सकते हो तो नीट भी आप निकाल सकते हो इतना तो आपको पता होना चीए है ना तो इस भरम में बिल्कु कर लिए गए बेटा कर लिए मैं भी भी ना फॉर्मुला में वैल्यू पूट अपकरता हूं आप अपने साथ तूलना कर लेना ठीक है क्या निकालना बोला कि किस तापमान पर बोला है यानि तापमान निकालना है A कमान A कमान A के उत्पाद में विगिटन के लिए K कमान दिया है हाँ सक्रियन और जदी हुई है K कमान दिया हुआ है और ताप मानं बोला है बटा 10 डिगरी Celsius 10 डिगरी Celsius याने कि अब यहाँ देखो क्या बोला है गोर्फ सुनना प्रश्णम बोला है बेटा 10 डिगरी सेल्सियस में 10 इस थरांकमान दिया है 4.5 इंटू 10 पावर 3 पर सेकेंड तो बोल रहा है कितने ताप मान पर कितने ताप पावर पर दर इस थरांकमान 1.5 इंटू 10 पावर 4 हो जाएगा तो बेटा आप देख सकते हैं साफ साफ देख सकते हैं ये बड़ा वैल्यू है यानि ये के टू है के टू है ये के टू है ये बड़ा वैल्यू है ये के टू है तो फिर आपको टी टू निकालने बोल रहा है और छोटा वाला के के वन होता है उसके लिए दिया गया ताप मान T1 होता है, तो आपको T1 दिया, T2 आपको निकालना है, चल ये, बना लेते हैं बेटा, कैसे करेंगे, तो यहाँ देखेंगे, log 1.5 into 10 to the power 4, 4.5 into 10 to the power 3, EA का मान, सक्रियन उड़ दिया है क्या, हाज ही बिलकुल दिया है, 60 किलो जूल, 60 किलो जूल, तो नीचे भी हम लिखेंगे बेटा, 19.14 भागित हजार, ताकि ये भी आजाए किलो जूल में, है न, अब आपको क्या करना है, इस सूत्र में, इस सूत्र म में, आपको T2-T1, T1, T2, आपको क्या करना है, बेटा, आपको इस में, इस प्रस्ण में, आपको T2 का मान ज्याद करना है, और T1 का मान दिया है, आपको ध्यान देना है, T2 का मान ज्याद करना है, तो चलिए, स्क्रीन शॉट ने लिए, कैलकुलोशन करके, आप इसको बना मिनट में यह क्लास शुरू होता है चले आगे बरते हैं बेटा अगले प्रश्ट बनागे दिखाईए यह वाला चलो यह वाला ट्राइ करेंगे प्लीज तो अब मैं कुछ प्रशन जे रहा हूँ आप लोग को इसका screenshot लेते जाओ और यह आप घर में बनाएगे भीटा अब आगे प्रश्ट बनाएंगे अगला प्रश्ण यिसको भी स्क्रेंर लिजिए आपके बना रहा है इतना प्रश्ण होने के बाद यह अराम से बन जाएगा चिंता ना करें चिंता ना करें बन जाए गए चलो ये प्रस्ण ये प्रस्ण कभी स्क्रीन शॉट ले लीजे ये भी घर में बनाना है आप लोग को तो चलिए अब बहुत बहुत बढ़ाईएं आपको मैंने ये चैप्टर पूरा-पूरा कम्प्रीट करवा दिया है आपके लिए अबसक्त कर दो नुटरा कम्प्रीट करते हैं तो चलिए ये भी लिए लिए करेंगा आपके लिएक्प्रीन शॉटरा करेंगा है